नमस्कार दोस्तों स्वागत है अपने यूटूब चैनल टॉप ट्रेंडिंग जीके में हैं दोस्तों यह वीडियो ससी के किसी भी कम्पिटिटिव एक्जाम के लिए बहुत ही जदा इंपोटेंट सा भी तोने वाला है क्योंकि इस वीडियो में मैं लेकर आ गया हूँ ससी के फिजिक्स पलस आपके कंप्यूटर के 3650 क्योशन है प्रिविएस येर के ओनलाइन एक्जाम के और यहां पर आपके SSE CGL, CHSL, CPO, MTS और SSE JE के सारे प्रिविएस येर GK को कवर किया गया है जो कि आपके आने वाले SSE के किसी भी एक्जाम में एक वर्दान से कम साबित नहीं होंगे अभी जो आपके SSE GD का एक्जाम होने वाला है तो यहां से बहुत से क्योशन रिपीट होंगे क्योंकि आपको पता है अभी जितने भी एक्जाम हो रहे हैं और ज्यादा तर एक्जाम TCS कंपनी के दोरा करवाय जा रहे हैं तो बहुत से क्योशन ये रिपीट होते ह जिसमें आपके railway group D.E.K. all 135 पारियों के आपको question paper मिल जाएंगे, यहाँ पर आप देख सकते हो, 13,500 questions हैं, जिसमें आपके gk, reasoning और math के सब भी official questions हमेरी थे हैं, यह 1000 page की PDF है, पलस यहाँ पर बात करें, आपके rpf के official paper की तो भी आपको मिल जाएंगे, सब भी की link आपको description box में दे दी गई है, मातर आप 30 रुपे का payment करके, परते एक PDF file को download कर सकते हो, जैसे ही आपका payment हो जाएगा, तो आपको download का विकल्प मिल जाएगा, और पलस आपके gmail ID पर भी एक download की link है, वो send कर दी जाएगे, और कोई भी issue है, तो आप मेरे को नीचे comment करके बता सकते हो, और मैं वीडियो होने वाला है, और बाकी बच्चे हुए जो भी question रहेंगे, वो अगले पार्ट में अपन कवर कर देंगे, तो चैनल को subscribe करके, पास के bell icon को click कर देना, ताकि जैसे ही आगला पार्ट आए, आप तक उसका notification मिल सके, तो वीडियो के end तक जरूर बन रहेंगे, क्योंक नाइट्रो टोलूइन का परियोग कहा किया जाता है, और इसको short में बोला जाता है, TNT आपने ये देखा हुगा सब्द, इसकी full form बोले तो ट्राइनाइट्रो टोलूइन हो जाएगी, इसका परियोग किया जाता है, विस फोटक के रूपे, आपको question और answer दोनों ही हिंदी और इंगलीज भासाओं में मिल जाएंगे, और ये question आपके पूछा गया है, SSE CGL टाइर पर्थम के, जो आपके 2 सितंबर को एक्जाम हुआ था, 10 बजे का, next question है कि निमली कितमे से कौन सी गैस को हाशे गैस बोला जाता है, तो वह कौन सी गैस है, जो लौफिंग गैस करला आती है, तो हाशे गैस है, नाइटर्स ओक्साइड, इसका सूतर होता है, N2, ओ, ये आपके SSE CGL का क्योशन है, 10 सितंबर 2016 को पूछा हुआ है, अगला कि उसने कौन सी धातू अपनी तरली अवस्ता में अपरूपता परदर्शित करती है, तो धातू है दोस्तों, आपके से अपनी लिक्वीड फॉर्म में अपरूपता परदर्शित करती है, ओप्सन आपका, सल्फर याँपे क्रेक्ट हो जाएगा, अगला कि उसने नाइटरोजन जो N2 है, तो N2 अनू में कितने एकल इलेक्ट्रोन मौजुद है, तो लॉन पेर उप इलेक्ट्रोन याँपे N2 मे पूछा हुआ ये, लेड संचाइक बैटरी में कौन सा अमल प्रयोग किया जाता है, तो आपका लेड संचाइक बैटरी में सल्फियूरिक अमल जिसका सूतर होता है, H2SO4 इसका प्रयोग किया जाता है, अमोनिया का रासानिक सूतर क्या है, SAC 10 प्लस 2 का क्योशन है, तो इस की खोज की है रदरफोर्ड ने अगला कि उसने कौण सी परकरिया तो परकरिया की स्रंखला जिसके दोरा नाइट्रोजन और उषके योगी कप्रियावरण में रहने वाले पोदों में अदला बदली करते हैं वह आपके नाइट्रोजन चकर हो जाएगा नाइट्रोजन cycle अगला कि उसने ammonia का राशानिक सूतर NH3 है यह आ गया है आपके next है कि ammonium dye chromate का राशानिक सूतर क्या है तो ammonium dye chromate का राशानिक सूतर है आपके NH4 और आपके NH4 का यहाँ पे hall twice CR2 और O7 यह हैं आपके ammonium dye chromate का formula और यह आपके 10 प्लस 2 में पूछा हुआ कि उसने अगला कि उसने sodium tetra borate decahydrate का साधार नाम क्या है तो sodium tetra borate decahydrate इसका जो आपके साधार नाम है common name है borax SSE 10 प्लस 2 में आपके आया था 22 जनवरी 2017 के evening shift का कि उसने sulfur का साधार नाम क्या है तो sulfur का आपको साधार नाम पूछा है तो common name of sulfur हो जाएगा brim stone क्या हो जाएगा brim stone हो जाएगा next question है निमलिक्त में से कौन सी gas यदि वातावन में हो तो अपनी गंद के कान पैचानी जाती है तो sulfur dioxide है इसको वातावन में उसकी गंद के कान आप पैचान सकते हो SSE CPO का क्योशन है टायर पर्थम 2016 में पूछा हुआ है next question है ammonia उत्पादन के लिए हैबर प्रक्रम में शुक्षम विभाजित जो ये आपके लोवा होता है शुक्षम विभाजित लोवा का उप्योग उत्प्रेरक के रूप में किया जाता है हैबर प्रक्रम में SSE J में आया था ये क्योशन next question है okay तो जैनियो द्वरा अपने पवीत्र ग्रंथों के लिए श्रामुही क्रूप शेख के सबद का परियोग किया जाता है तो जैनियो दोरा अपने पवित्र ग्रंथों के लिए सामहुई कुरूप से जो सवित का प्रियोग किया जाता है उसका नाम है अंगाजग्या है अंग है आपके सीजील का क्योशन है ये क्यावलिये कौन से ध्रम से सम्मंदित है तो क्यावलिये हैं दोस्तो जैन ध्रम से सम् एक नए नारों के नैतर्तों में हुआ था जो किसके भगत थे तो नए अनार्ज है या आपके सिव के भगत थे नैश्ट के उसने कि रनकपूर में इस्तित परशिद मंदिर एक मंदिर है तो रनकपूर में जो मंदिर है वो जैन ध्रम का परशिद मंदिर है और त्रीपिटिक है बहुत इंपोटेंट क्योशन है आपके बहुत से एक्जाम में ये पूचा हुआ है त्रीपिटिक ध्रम गंद जो ग्रंथ है इसका संबन्ध है बोध ध्रम से आगला क्योशन भांगळ नागल परियूजना कौन से नदी पर है तो सतलुज नदी पर है भांगळ नागल परियूजना नैश्ट क्योसन निमलिक्त में से कौन सा फर्रका बैराज के निर्मान का उद्धिश्य नहीं था तो अग इसका एंसर हो जाएगा आपके बांगला देश को बहे कर जाने वाली पानी को रोकना ये फर्रका बैराज का उद्धिश्य नहीं था और अगला क्योशन है कि भागी रती नदी पर ये क्योशन रिपीट हो गया फिर तो टीहीरी बांद बना हुआ है भारत के किस राज्ये में सर्वादिक वर्षा होती है में घले में होती है सबसे अधीक वर्षा नेश्ट के उसने दक्षिन पच्छी मानसुन से भारत के पूर्वी तट की अपेक्षा पच्छी मी तट पर ज्यादा वर्षा क्यों होती है तो पच्छी मी घाट हवा को रोकती है जिसके काण वहाँ पर ज्यादा बारिश होती है नेस्ट क्योसने भारत में लाल मिट्टी शामने तक कौन से छेतर में पाई जाती है तो दक्षिनी पठार के पूर्वी और दक्षिनी भाग में भारत में लाल मिट्टी पाई जाती है नैश्ट क्योसने काली मिट्टी और किस नाम से जानी जाती है तो रेगुर मिट्टी रेगुर सोयल है यह काली मिट्टी का अन्य नाम है S.A.C.C.G.L. में आया था यह क्योसन आपके और अगला क्योसने तो इसका एंसर हो जाएगा किर्शी शूखा किर्شिशूखा इसे भूमी आदर्ता शूखा भी का आ जाता है और ये मिट्टी में आदर्ता की कम्मी के कान फशले यहाँ पे मुर्जा जाती है किर्शिशूखा में और अगला क्योसने की भारत के पूर्वी और पच्छीमी तटों में पाई जाने वाली मिट्टी हैं, तो ये हो जाएगे आपके कच्छार मिट्टी हैं, जो की भारत के पूर्वी और पच्छीमी तटों में पाई जाती हैं, अगला क्योसने की भारत का कौन सा चैतर ओष्ण क कटी बंदिये सधाबारवन से ढखा हुआ है ससी सी जिल में आया था आपके 10 सितंबर को और आद्र भूमी कर्शी के लिए कौन सी फशल उप्युक्त है तो चावल आद्र भूमी कर्शी के लिए जो उप्युक्त फशल है वो आपके चावल है राइस नेश्ट क्यों सने किस राज्य में मैंगरोवन का सबसे अधीक छेतर है तो पच्चिम बंगाल में है कौन से राज्य में मैंगरोवन का सबसे अधीक छेतर है तो वो आपके वेस्ट बेंगल में है भारत के किस राज्य में सरवादिक वन है तो सबसे जैदा वन एमपी में है बहुत से एकजा में ये क्योसें रिपीट हो रहा है। अगला क्योसेंने कौन ओश्ण क्टिबंधिये पदजड़ी पोदा है, जो दखन के पथार की विशेष्टा है, तो चंदन का पोदा हो जाएगा आपके। अगला क्योंसने माउंट आबू इस्तित मशूहुर दिलाड जो दिलवाडा के जैन मंदिर है तो ये पूचा गया कि कौन से पवितर तेर्ट इस्तल के हैं तो जैन मंदिर है वहाँ पे माउंट आबू राजिस्तान में है जो की तो पर्शित जो आपके दिलवाडा के मंदिर हैं दिलवाड़ा टेंपल वो जेंद्रम से संबंदित थे और महान अशोक जिसका सासनकाल 233 से 232 इस्षा पूरू रहें ये किस वंज के शाषक थे तो मोर्य डाइनस्टी के एंपाइर थे तो आपका यहां पर सांची में इस्तित बहुत इसमारकों का निर्मान किस ने किया था तो शांची में आपके जो बहुत इसमारक हैं इनका दिर्मान किया था मोर्य राजवन्स ने मोर्य डाइनस्टी अगला क्योशने चंद्रगुप्त मोर्य पार्टली पुत्र में पैदा हुआ था ज जाना जाता है तो जाने के एको कोटीली नाम से भी जाना जाता है, औप्सन यहाँ पर आपका कोटीली होगा, next question क्योशन एक कलिंग यूद के पच्छा आज समराठ अशोक ने किस धर्म को श्विकार किया था? तो कलिंग यूद के बाद समराट अशोक ने बहुत धर्म को श्विकार किया था नेक्ष्ट क्योशन अशोक के सिलालेक पर किस लिपी का परियोग किया गया है ब्राहमी लिपी का परियोग किया गया है अशोक के सिलालेक पर कौन सी लिपी है ब्राहमी लिपी चानकी किसके प्रमोक शलाकर थे, तो चानकी थे चंदरगुप्त मोरिय के प्रमोक एड़वाइजर से, तो चीप एड़वाइजर आप चंदरगुप्त मोरिया कौन थे चानकी Next Question है, कौन सा शाशक है? वो कोशाण वन्स से थे तो यहाँ पर Question को दोस्तो उन्होंने हुबुह क्योसन को लिख दिया है तो कौन सा साशक कोशान वन से था तो वो हो जाएगे आपके पुश्य मित्र कोशान वन से समदिशाशक है पुश्य मित्र नाश्ट क्योसन है कनिश्क के राजवेद थे तो कनिश़्क है इनगी राजवेद कौन थे चरक थे तो क्योंसे न आजाएं चरक किसके स्रमकालिण थे तो कनिश़्के स्रमकालिण थे जो कि उनकी राजवेद थे चरक next question एक के सामराज्य को हिंदुतो का स्वर्ण युग माना जाता है काफी important question एक कौन से सामराज्य को हिंदुतो का स्वर्ण युग माना जाता है तो ये हो जाएगा आपके गुप्त गुप्त एंपाइर नैस्ट क्योशन है असो को आरंबिक भारत का सर्व परशित शाषक माना जा सकता है जिनोंने कलिंग वर्तमान के तट्य उडिशा पर विजे प्राप्त की थी अभी ये कलिंग है आपके उडिशा में है और नैस्ट क्योशन है कि आरे भट और कालिदास के गुप्त शाषक के दर्बार में थे तो चंदर गुप्त शेकेंड आरे भट और कालिदास है ये चंदर गुप्त दुत्य के सास जो दर्बार है उनके थे आरे भट और कालिदास दोनों गुपत सा सकोने चंदर गुपत शेकेंड के दरबार में थी और अगला क्योसन है कि भारत के इतियास में केश के शाशनकाल को भारत का शाणुनिम यूक कहा जाता है फिर रिपीट हुआ है क्योसन तो गुपत एमपाइर हो जाएगा इंपोर्टेंड क्योसन है अगला है कि प घटोत कच किस सामराजी का राजा था तो घटोत कच ये थे आपके गुप्त सामराजी की राजा था जिसने 290 से 305 इस्वी में राज किया था अगला कि उसने कि पर्थुराज चोहान की पिता का नाम क्या है तो ये हो जाएगा आपके शोमेश्वर चोहान है पर्थुराज च इससे विवा किया था वह उसके सत्रु जय चंद गढ़वाल की बेटी थी तो शन्युकता है जो कि उनके सत्रु जय चंद गढ़वाल की बेटी थी तो पर्थिवराज चोहान ने शन्युकता से विवा किया था अगला क्योसन है संगम शाहिते के सरक्षक कौन थे तो शंगम साहिते के सरक्षक थे पांडे कौन थे पांडे थे ससी सी जीलग में पूछा हुआ क्योसन है अगले कि उसने उस कवी का नाम बताई है जिसने पिर्थी राज राशो नामक एक कवीता लिखी थी जिसमें पिर्थी राज चोहान के जीवन का वर्णन्द है तो उन कवी का नाम है चंद्र वर्दाई ऑप्सन या पे चंद्र वर्दाई है next क्योंसने की महाबली पुरम में इसमारकों के शमु को किस ने बनवाया था तो पल्लव राजाओं ने महाबली पुरम में जो इसमारकों के गुरूप है group of monuments है इनको बनवाया है पल्लव राजाओं के दोरा अगला है चोलो के समय का व्रधेश्वर मंदीर कहां पर है है नेस्ट क्योशन कौन सी पल्लव राजा ने चालू की राजा पुल के सिंद सेकेंड को प्राजित करके और उनका वद करके वाटा पिकोडा का खिताब हाशिल किया है करेक्ट एंसर हो जाएगा महेंदर वर्मन पर्थम ने अगला क्योशन है पर्थम हून आकर्मन कब हुआ था तो पर्थम जो हून आकर्मन हुआ है आपके 458 जो एडी में हुआ था एना डोमीनी नाश्ट क्योशन है तराइन का युद पिठिराज जोहान और किन के मद्धे लड़ा गया था तो ये मुहमत गोरी के मद्धे लड़ा गया था तराइन का पर्थम युद तराइन का ये युद है पिठिराज जोहान और मुहमत गोरी के मद्धे लड़ा गया था अगला क्य है al harjana तो यहां प rivals भीज़ाब हो जाएगा रथ है या पकी मग-वाली-पुरोंभ्ण महालि-पुरो में महाल वलीपुरोंभ जो आपके काश्मिए शैल मंधिर है मौनोलितिक राक शलिंज तो इनका प्रशिद क्या है तो इनका नाम या जो की महालि-पुरोंभ इस्तित है अगला क्योशन ने लगभग 712 में किसने सिंद पर विजय प्राप्त की थी तो 612 इश्वी में जो सिंद पर विजय प्राप्त की थी वो अर्बों ने की थी अर्बो ने सिंद पर विजे प्राप्त की थी अगला क्योशन दिलवाडा के जो चालू की मंदीर है जैन मंदीर है ये कहां पर इस्तित है तो दिलवाडा के जैन मंदीर है राजिस्थान में है राजिस्थान के माउंट आबू में इस्तित है next question है कि क्या agenda गुफाओं के संबन में श्री नहीं है, तो यह option के according question था, तो इसमें correct answer था, उसमें उनमें फूल पत्यों के चितर नहीं है, जो की agenda गुफाओं के संबन में श्री नहीं है, क्योंकि उनमें फूल पतियों के चितर है अगला है कि अजन्ता की गुपाईं कहां पर है तो अजन्ता की गुपाईं आपकी औरंगा बाद जिला है महाराष्टर का तो महाराष्टर राज्य में इस्तित है नैस्ट के उसने की कोतुब मिनार की पास इस्तित महारेली पिलर प्राहत्मिक रोपशे किस कारण परशीद है तो कोतुब मिनार के पास में जो आपकी इस्तित है महारेली पिलर ये उसकी उतकरष्ट गुणोता की इसपात की कारण एक्सिलेंट क्वालिटी ओप इस्टिल की उतकर्ष्ट गुणुता के कारण एक परशीद है ये आपका महारिली पीलर Next question है महाराष्टर में इस्तित जो अजन्ता की गुफाएं हैं चटाने हैं उनको काट कर बनाएगे गुफा इसमारक किस धरम के हैं तो महाराष्टर में इस्तित अजन्ता की चटानों को काट कर बनाएगे गुफा इसमारक है ये आपके बुद धरम से है Next question शिव गुपा कहां पर इस्तित हैं तो शिवा कैव इस लोकेटेड इन एलिफेंटा कैवज इस एलिफेंटा की गुफाओं में हैं आपके शिव गुफा नैश्ट क्योशन निमलिक्त वैसे किसका सई मेल नहीं है तो ये देखें आपे जैन मंदिर है खजुराओ तो ये आपका सई मेल नहीं था ऑप्सन के एकोर्डिंग आपको क्योशन नaken पर करेक्ट करना था और क्योंकि यहां पर दोस्तो खजुराओ में जैन धर्म के मंदिर नहीं होकर हिंदु धर्म के है सांची के बुद्ध इस्मारक है ये कहां पर है तो सांची का जो बुद्ध इस्मारक है बुद्धिष्ट मॉनुमेंट्स एट सांची इज इन ये आपके मद्धिपरदेश राज्ये में हो जाएगा एक मठवानी और शेख सिक संस्ता के पुरा तात्रिक आउशेश सामिल है तो ये आपके नालंदा में शामिल है सूरी मंदिर कौन सी राजे में है तो सूरी मंदिर ओडिशा राजी में है किस के लिए को golden ford की नाम से भी जाना जाता है तो जेसलमीर का किला है जो की राजिस्थान राजी में है अगला कि उसने 24 पहियों के साथ सूरी देवता के रत की रूप में कौन सा मंदिर बनाया गया है तो कौनाग का सूरी मंदिर है अगला क्योशन है कि ओडिशा का विश्व परशिद कौनाक शूर्य मंदिर किसके द्वारा बनवाया गया था तो ओडिशा का विश्व परशिद कौनाक शूर्य मंदिर है ये नर्शिही देव के द्वारा बनवाया गया था नालंदा महावियार साइट कहां इस्तित है तो नालंदा महावियार साइट है आपके बिहार में है अगला है कि परशिद ब्रदेश्वर मंदिर है ये कहां पर इस्तित है फिर रिपीट हुआ है कि बहुत ही जदा इंपोर्टेंट है ग्रूप D में भी आ चुका है तो तंजा राज्य में है group of monument at patadakal is in करनाटक राज्य state ओकी rock shelters of bhimbetka तो bhimbetka का पाशान आसरी किश्मे है तो bhimbetka का जो पाशान आसरे है वो आपके मधिपरदेश राज्य में है अगला कि उसने कि चटानों को काट कर बनाई गई सबसे पुरानी वास्तुकला कौन से राज्य में इस्थित है तो ये आपके बिहार राज्य में इस्थित है जो कि चटानों को काट कर बनाई गई एक सबसे पुरानी वास्तुकला है नेक्ट कि उसने कि अगला कि उसने कि monument at patadakal जो पटाद खल में इस्तित इसमारक है ये किसने बनवाये है तो ये चालुकी राजाओं के दौरा बनवाये गए है अगला है कि ऐलोरा की गुफाए कहां पर है तो माहराश्टर राजी में है ऐलोरा और अजिनता की गुफाए खजुराओ का इसमारक शमुकिस राजवन्स से सम्मंदित हैं चंदेल राजवन्स से सम्मंदित हैं इंपोर्टेंट क्योसन है दोस्तों ये भी अगला है कि चंदरग्री का किला ग्यारवी सताबदी में बनाया गया एक एतियाशिक किला है जो की मध्य प्रदेश राजवे में इस्तित हैं चंदरग्री का किला भीम बेटका के रौक सेल्टर्ष किस की तलहटी में इस्तित हैं तो ये आपके विंध्य रेंज की तलहटी में इस्तित हैं भीम बेटका के रौक सेल्टर्ष नाइश्ट के उसने के एलिफेंटा की गुफाएं कहां पर है तो यह आपके महाराष्टर राज्ये में है एलिफेंटा की गुफाएं दर्वीड पदती के मंदिर की वास्तु निदी का परती निदितों किसके दौरा होता है तो जो दर्वीड पदती के मंदिरों की वास्तु शिलफ का परती निदितों है यह किसके दौरा होता है तो विमान के दौरा होता है इसका रिपर्जेंटेशन अगला क्योसने की कौन सी गुफाएं मुंबोई हार्बर में इस्तित शिल्फ गुफाओं का एक नेट्वक है तो मुंबोई हार्बर में एलिफेंटा गुफाओं है यह आपके शिल्फ गुफाओं का एक नेट्वक है और एलिफेंटा की गुफाओं के सेर में है तो वाप भानु गुप्त का एरन शिलालेक तो भानु गुप्त के एरन शिलालेक में आपके सती पर्था का प्राचिंतम आपको वहां पे संध्रब मिल जाएगा एलिफेंटा की गुफाएं किस देवता को समर्पित हैं तो यह आपकी गुफाएं हैं सिव जी को समर्पित हैं अकबर द ने कमबोडिया में इस्थित अंग कोर वाट का सू परशिद विष्णु मंदिर किस ने बनवाया था तो ये बनवाया था सूरी वर्मन सेकेंड ने कमबोडिया में इस्थित अंग कोर वाट का सू परशिद विष्णु मंदिर सूरी वर्मन सेकेंड ने बनवाया था किस मंदीर परिश्र का आकार भवी रत के शमान है जिसमें पत्थर के नकासी दार पईये इस्तम और देवारे हैं तो ये मंदीर है आपका कोरना का सूर्य मंदीर नेक्ष्ट के उसने कोटेली दौरा रचित परशीद पुस्तक कौन सी है तो कोटेली अन्य नाम इनका चानकी है जो कि चंदरगुप्त मोरे के महामंत्री हुआ करते थे इनके दौरा लिखी थे जो आपकी इंपोर्टेंट बोक्स है उसका नाम है अर्थशास्तर है नेक्ष्ट के उसने कि अर्थशास्तर पुस्तक के लिखा कौन है शैमी रिपीट वा कि उसने तो चानकी है चानकी या फिर आपको टेली बोल सकते हो पंच तंतर को किस ने लिखा है ये भी important कि उसने विश्णु सार्मा ने ये जो पंच तंतर है इसकी रचना की है अगला कि उसने चसनामा में कौन सी विज़े का इतियश का record है तो चसनामा में अरब की विज़े की इस्तियाश का record है next कि उसने की oil paint was first used for Buddhist painting by Indian and Chinese painters का नाम यहाँ पिर भारती और आपकी चीन के चत्रकारों दोरा जो पर्थम ओइल पेंट है यह कहाँ पर इसका इस्तेमाल हुआ था तेली रंगों का जो तेली रंगों की पेंटिंग है इसका इस्तेमाल हुआ है पच्चीमी अफगानिस्तान में अगला क्यों सने कि रज्य नामा, सोरी रज्म नामा, तो रज्म नामा का एक फार्शी अनुवाद है महाभारत, रज्म नामा है ये महाभारत का फार्शी अनुवाद है, तो महाभारत का फार्शी अनुवाद है दोस्तो रज्म नामा, महाबली पुरम दोरा इस्तापित किया गया था तो नर्शिंग वर्मन महाबली पुरम है, यह नर्शिंग वर्मन दोरा हिस्तेपित किया गया था पर पर ने काफी इंपोटेंड यह इसनने दोस्तों नैश्ट है कि नटरा आजे एक ब्रहमी नर्तक के रूप में हिंदू भगवान सिव का जितरन है और जो तांडवम नामक ओने वाली दिवी नर्ते का परदर्शन करते हैं नटराज यह आपकी तांडवम का जो दिवी नर्ते हैं उनका परदर्शन करते हैं नटराज एक ब्रामानी नर्तक के रूप में हिंदू भगवान सिव का चितरन है भारत के कि छेतर में काम रूप एक प्राचिन नाम है तो काम रूप is an ancient name of which region of India तो काम रूप है ये अस्व के छेतर का एक प्राचिन नाम है अगला है कि पिर्थवी दोरा सूर्य की परिकर्मा के लिए लगने वाले समय की गणना करने वाले पर्थम भारती खगोल शास्त्री कौन थी तो भासकराज चारिया आपका करेक्ट हो जाएगा और शिकंदर ने हैद जो आपकी हाई डैसपीज का युद हुआ था कौन सा खेल बहुत लोग प्रिय था तो यह आपकी सत्रन था चेस गेम था जो की एंशेंट इंडिया में बहुत ही जड़ा पोपूलर था तो चेस करेक्ट हो जाएगा नाश्ट के उसने पाल समराज्य के इस संस्तापक कौन थे तो पाल समराज्य का पर्थम शाषक गोपाल था नाम से इस परष्ट है और ग्यानेश्वर तेहर्वी शतापदी के एक मराठी संत थी जिनोंने ग्यानेश्वरी लिखी थी जो भगवत गीता पर एक कमेंटरी है तो ग्यानेश्वर है इनोंने क्या स्टेटमेंट दे रखे हैं तो कौन से कतनिया पे सही है तो स्टेटमेंट नमबर एक और दो पहला है कि लखनव कानपूर और बरेली जैसे सहरों में शहुकार और अमीर भी विद्रोईयों के गुष्चे का सिकार बनने लगे तो ये दोनों ही आपके करेक्ष है अगला क्योसने कि दक्षिन भारत के कुछ भागों में भगवान विष्णु को कौन से भगवान के रूप में जाना जाता है तो भगवान वेंके टेस्वर के रूप में जाना जाता है भगवान विष्णु को कहां पर शाउत इंडिया के कुछ पार्ष के अंदर नेश्ट किसने कि तेहर्वी सतापदी में भारत आने वाला यात्री मारको पोलो किस देश से था तो मारको पोलो जो कि तेहर्वी सतापदी में भारत आये थे ये इटली के थे कहां के थे इटली के और नेक्स्ट के उजबेकिस्तान से अल बरुनी के किस सतापदी में भारत आया था तो उजबेकिस्तान से जो अल बरुनी भारत आये थे वो आपके आये थे 11 सतापदी में और मैग इस्थनीज चंदरगुप्त मोरी के दरबार में यूनान का राजदूत था तो मैग इस्थनीज वाजे यूनान अमबेश्टर टूदा कोर्ट आप चंदरगुप्त मोरी के दरबार के थे और निश्ट किसने की बाहर्वी सतापदी में कर्ना तक में एक नवीन आंधोलन का उद्भव हुआ जिसका नेतर्तो तो नेतर्तो किया हैं बश्वाना ने बश्वाना नामक एक ब्राह्मण ने किया जो प्रारम में जैन मत को मानने वाले थे और चालू की राजा के दर्बार मंत्री थे तो ये जो नेतर्टू किया था बश्वाना ने ये चालू की दर्बार के मंत्री थे SSJ में पूछा गया है नेश्ट किसने चांदी का सिक्का टक्का किसने चलाया था तो टंका है ये जो आपके चांदी का सिक्का है ये इलतुत मेशने चलाया था किताब उल हिंद के लेखक अल बिरुनी तो अल बिरुनी जो कि किताब उल हिंद के लेखक है वो किस सासक द्वारा बंदी बनाए गए थे तो अल बिरुनी मेहमूद गजनी के द्वारा बंदी बनाए गए थे भारती इतियास में पर्थम महीला कौन थी रजिया सुल्तान पर्थम महीला राजा भारती इस्तियास में और नैश्ट यो सने पोलो या चोगान खेलते समय निमलिकत मैं से किस सुल्तान की मरत्य हुई है ये आपके D group में भी आया था RPA PSI और Constable में भी पूछा हुआ है तो जोगान खेलते समय जो मरत्य हुई थी वो कुतुब दिन एबक्की हुई थी और किस समराथ ने अपनी राजधानी दिल्ली से दोलताबाद के लिए इस्तानांतरित की थी तो मुहुमत बिन तुगलक ने अपनी राजधानी दिल्ली से दोलताबाद के लिए इस्तानांतरित की थी और कौन से तुगलकी राजवन्स के सुरी तुगलकी राजवन्स के कि सुल्तान ने चांदी के सिकों के इस्तान पर तामे के सिके चलाए थे तो मुहुमत बिन तुगलक ने चांदी के सिकों के इस्तान पे तामे के सिके चलाए थे जो कि तुगलक की राजवन से थे अगला क्योशन ने दिवान एक कोही के रूप में विख्यात कर्शी विभाग किसके दौरा बनाया गया था तो मुहुमत बिन तुगलक के दौरा नैश्ट क्योशन मुहुमत बिन तुगलक ने अपनी राजधानी कहां बदली थी तो दिल्ली से देवगरी अपनी राजधानी बदली थी मुहुमत बिन तुगलक ने खिजर खां कौन से राजवन्स का प्रारम किया है तो खिजर खां है इन्होंने शेयद राजवन्स की इस्तापना की है खिजर खां दोरा तो शेयद डाइनस्टी वाज इस्टाटेड बाई खिजर खां अगला क्योसन है किस भारति शाषक ने एबन बतुता की काजी या दिल्ली का नियाधिस न्युक्त किया है तो काजी या फिर दिल्ली की नियाधिस जो न्युक्त किये हैं तो ये मुहमद बिन तुगलक किस भारती शाशक ने इबन बतुता को काजी का नियाधिस नियुक्त किया था नायश्ट क्यों सने अलाई दरवाजा किस विश्व विराशत में है तो कुतुब मिनार तो कौन सी हैरिटेज साइट में आपके अलाई दरवाजा है तो ये कुतुब मिनार में है और खाश मेल एयर शिश मेल का नियुक्त किस विश्व धरवर श्मार्क में किया गया था तो ये दोस्तों आपके खाश Meil है एवribamशISH Meil इनका निरमान हुआ था आपके आगरा के किले में नैस्ट के सने ताली कोटा के यूद के शमे विजे नगर सामराजे में कौन से राजवंस का राज था तो तुलुवा कौन से राजवंस का राज था तुलुवा राजवंस का राज था कब था ताली कोटा के युदकेश में विजे नगर सामराजे में जोधपुर के किले का निर्मान किस ने किया था तो राओ जोधाजी ने किया था जोधपुर के किले का निर्मान राओ जोधाजी ने कौन से युदर्शे विजे नगर सामराजे का पतन हुआ है तो Battle of Talikota के युदर्शे विजे नगर सामराजे का पतन हुआ था विजे नगर शहर और किस नाम से जाना जाता है तो the city of विजे नगर is also known as Humpy विजे नगर का अन्य नाम Humpy है हमपी में इस्तित इस्मारकों का शमू करनाटक में है हमपी में इस्तित जो इस्मारक है इनका जो शमू है वो आपकी करनाटक राज्ये में है और नैश्ट क्योसन है हमपी में इस्तित इस्मारकों का शमू एक महत्वपुन केंदर है तो ये हिंदू ध्रम का एक महत्वण केंदर है हमपी के जो इसमारक है वो हिंदू ध्रम के है नैश्ट क्योसन वर्ष 1526 में पानिपत का युद बाबर और इबराहिम लोदी के बीच में लड़ा गया था और अगला क्योसन पनरवी शताबदी में विजे नगर शहर के सबसे महत्वण विवरणों में से एक जिक्र अब्दुल रजाक समरकंदी से प्राप्त होता है तो विजे नगर शहर के सबसे महत्वण विवरणों में से एक जिक्र है वो अब्दुल रजाक समरकंदी से प्राप्त होता है पनरवी शताबदी में काफी ये कॉम्पलेक्स था नेक्स्ट के उसने की मध्यकालिन भारत में निमलिक्त में से किसने पहली बार युद में तोपों का इस्तिमाल किया है तो बाबर ने पहली बार युद में तोपों का इस्तिमाल किया था मध्यकालिन भारत में पानिपत की लड़ाई किस वर्ष में लड़ी गई थी 1526 आपका करेक्ट हो जाएगा और शन 1526 में पानिपत की पहली लड़ाई जो पर्थम युद्धुआ था पानिपत का बैटल ओफ पानिपत फर्स्ट बैटल ओफ पानिपत ये आपकी लोधी सामराजी और किन के बीच मे लड़ी गई थी तो बाबर और आपके इब्राहिम लोधी के मद्य ये युद्ध लड़ा गया था नेक्स्ट के उसने 1526 इश्वी से पूरो बाबर ने भारत पर कितनी बार आकर्मन किया था तो यहाँ पर 1526 इश्वी से पूरो बाबर ने भारत पर टोटल च्यार बार आक ये मुगल डाइनस्टी के यहां पे रूलर थे नाइक्ष्ट के उसने कि किस मुगल बाहर्शा ने 1526 में पानीपत की लड़ाई लड़ी थी वो ही शेयम के उसने बाबर हो गया और बाबर का जनम वर्ष है आपके 1483 क्या है दोस्तों बाबर का जनम वर्ष है जो आपके यह आपके है 1483 और नेश्ट के उसने बाबर का पुत्र कौन था तो बाबर की पुत्र थे हुमाईयू और हुमाईयू किस वन्स का साशक था ये भी S.S.E. में पूछा हुआ है तो मुगल का दिलकुली जी के उसने हुमाईयू का जनम वर्ष आपको पूछा है ये S.S.E. का है तो 1508 है हुमाईयू का जनम वर्ष और संद 1540 में कनोज की लड़ाई सेर शा और किन के मद्धी हुई थी तो सेर शा सुरी और हुमाईयू के मद्धी कनोज की लड़ाई हुई थी 1540 में नेक्स्ट एक और इंपोर्टेंट के उसने हुमाईयू की जीवनी को किसके दौरा लिखा गया था तो गुल बदन बेगम के दौरा जो हुमाईयू की बायोग्रापी है वो गुल बदन बेगम ने लिखी है अकबर का मकबरा किस इस्तान पर इस्तित है तो शिकंद्रा में कन्नोज की लड़ाई किस वर्ष में लड़ी गई थी तो 1540 में लड़ी गई थी कन्नोज की लड़ाई नेक्ट क्यों सने अकबर का जिनम वर्ष तो यह आपकी 1542 में हुआ था अकबर का जनम वर्ष है 1542 में हुआ था और अकबर जो शाशनकाल रहा है 1556 से 1605 इश्वी तक तो यह भी मुगलवन्स के हैं तो SSC 10-2 में यह क्यों संता एजी था चन 1556 में अकबर ने पानीपत की दूसरी लड़ाई में किसे प्राजित किया था तो 1556 में जो शेकेंड वार हुआ था पानीपत का 1526 में पर्थम और शेकेंड 1556 में तो इसमें जो अकबर का लड़ाई हुई थी हेमू के साथ हेमू विक्रमा दित्य को प्राजित किया था और नैश्ट के उसने जो आपके मानसबदारी प्रता हैं यह किसने शुरू की थी तो भारत में जो मानसबदारी प्रता हैं यह अकबर ने शुरू की थी किसने की थी अकबर ने दिल्ली के लिए लड़ाई किस वर्ष में लड़ा गया था तो 1526 दिल्ली के लिए लड़ाई हुई थी पानी पत की वो 1526 में हुई थी और next किसने इबादत खाण जो एकबेटक थी और ये किस मुगल समराद दौरा निर्मित किया गया था तो मिटिंग जो ये इबाबत खाँ जो मिटिंग थी ये अकबर के दौरा निर्मित किया गया था और अगला क्योसन है कि चन पंदरा सो चेहतर की जो हल्दी घाटी के लड़ाई हुई थी आपके 18 जौन 1506 में इसमें अकबर को अकबर और किनकी बीच में ये ये युद लड़ा गया था तो महाना प्रताप और अकबर की मद्दी हुआ था हल्दी घाटी का युद कब हुआ था तो 18 या फिर 21 जौन 1506 को हुआ था और नैश्टे की बीरबल किसकी अदालत में एक शलहकार था तो बीरबल वाज एन एडवाईजर इंदा को टॉप अकबर अकबर की अदालत में बीरबल एक शलहकार था अकबर के शाशनकाल के दोरान मुगल सामराजे का वित मंतरी कौन था तो मुगल सामराजी की वितमंत्री थे राजा टोडरमल कौन थे टोडरमल थे जोधा बाई का किसके साथ विवा हुआ है तो जोधा बाई वाज मेरिड टू अकबर अकबर ने अपने दरबारी शंगित्यग के रूप में किसे न्युक्त किया है तो दरबारी शंगित्यगे हैं मुजिशियन है वो थे मिया तानसेन थे अकबर के दरबार में मोगल समराट अकबर का विश्वसनिय सेनापती कौन था तो Trusted General of the Mughal Empire अकबर जो सेना है मोगल अकबर की जो सेना थी उसमें जो विश्वसनी सेनापती थे वो थे मान सींग प्रथम अकबर के शाषनकाल में सेनापती थे मीर बक्षी थे अकबर के शाषनकाल में मीर बक्षी भी सेनापती थे जो आप्सन में था जहांगीर किस वंस का शाशक था तो ये भी मुगल वंस का इनका सासन काल रहा है 1605 से 1626 Next question ने अकबर ने मिया का सीर्षक किसे दिया है तो अकबर ने मिया का जो टाइटल दिया है वो तानसेन को दिया है और नूर्जा किस मुगल समराट की पत्नी थी नूर्जा है ये जहांगीर की पत्नी थी नूर्जा जहांगीर का जनम वर्ष आपको पूचा है तो आपके जहांगीर का जनम वर्ष हुआ था 1579 में जहांगीर का जनम हुआ था जहांगीर के शासनकाल के निमलिक्त मैसे किस चित्रकार को नादिर उल असर की उपादी दी गई है तो जहांगीर के सासंकाल में मनसूर को नादिर उल असर की उपादी दी गई है किसे दी गई है मनसूर को जहांगीर किसका पुतर था तो जहांगीर ये अकबर की पुतर थी मयूर शिहासन एक परशिद रत्न जडित शिहासन था जिस पर भारत की किन सम्राटों की हुकूमत थी तो मुगल की वापे हुकूमत थी जो की पर्शिद रत्तन जडित श्रीहासन था और भारत में 1617 में British East India Company की व्यपार करने की अनुमती दी गई थी वो किसके द्वारा दी गई थी British East India Company को 1617 में व्यपार करने की पर्मिशन जहां गिर ने दी थी सहाजा मुगल शाशक था पांचवाँ सहाजा थे ये फिप्थ फिप्थ रूलर थे मुगल और अगला क्योशन है सहाजा का आपको पूछा है वन्स तो मुगल वन्स है इनका सासन का 1627 से 1627 वी तक राहे नेक्स क्योशन ओरंग जेब जो एक मुगल शमराठ थे इनका निदन के सन में हुआ है तो 1707 में ओरंग जेब का निदन हुआ था फ्रांस का रहने वाला फ्रंको इस बरंग French शमराठ ये दोस्तो सहाजा की जेश्ट पूत्रदारा शिखो की चिकिस्थक की रूपमें मुगल दरबार से जुड़ा हुआ था तो यहाँ पर फ्रांस का निवासी है फ्रंकोईष बर्नियर शमराट जो की मुगल चिकिष्चक की रूप में जुड़ा हुए थे किसके शाशनकाल में तो शहाजा के जेश्ट पूतर दारा शिखो के चिकिष्चक की रूप में जुड़े हुए थे कौन थे दोस्तों फ्राइंग कोईश बरनियर शमराट नेक्स्ट क्योसन है औरंग जेब का पुतर था सहाजा औरंग जेब है यह सहाजा का पुतर था क्योसन पूछा गया है औरंग जेब है किसका पुतर था तो सहाजा का पुतर था और औरंग जेब ने अपने पिता सहाजा को आगरा के किल्ले में कैद करके रखा था किसे सहाजा को औरंगजेब की पिता थी किस मुगल समराथ ने अपने पीर को कैद और अपने भाई को मार डाला था तो औरंगजेब ने औरंग जेब ने जो पिता हैं उनको कैद किया था और अपने भाई को मार डाला था तो नेश्ट के उसने औरंग जेब किस वन्स का सा सक था तो मुगल डाइनिस्टी की और लाल किले को किस ने बनवाया था सहाजाने लाल किले का निर्मान करवाए गया है सहाजा के द्वारा लोह इस्तंब कहां इस्तित हैं तो the iron pillar is located in कुतु मिनार complex कुतु मिनार भवन शमू में हैं आपका लोह इस्तंब भारती महाद्वीपे में पहला उध्यान मकबरा कौन सा था तो which was the first garden tomb in the Indian subcontinent भारती महाद्वीपे पहला gold tomb था दोस्तो हुमायू का मकबरा था जो पर्थम आपके पहले उध्यान मकबरा था sorry garden tomb था ये next के उसने ताज मेल को a dream in marble कहा जाता है उसी परकार किस इस्तमारक को a dream is stone कहा जाता है तो ये कहा जाता है दोस्तो punch mail को a dream in stone जैसे कि ताज मेल को बोला जाता है a dream in marble उसी परकार a dream in stone बोला जाता है punch mail को और अगला कि उसने हुमायू का मकबरा है ये किस ने बनवाया था तो हुमायू का मकबरा है हमीदा बानी बेगम दोरा बनवाया गया था और next कि उसने कि भारती वास्तु सिलप में सुर्खी किस ने शुरू की थी तो भारती वास्तु सिलप में सुर्खी है ये start की थी सल्तनत सुल्तान ने की थी किनों ने की थी सल्तनत सुल्तान ने S.S.E.C.P.O. में पूछवा कि उसने किस विश्व विराशत इस्तल को यमुना नदी के दाहिने किनारे पर बनाया गया है तो ताजमेल को Which World Heritage Site is built on the bank of the यमुना रिवर तो ताजमेल है ये यमुना नदी के किनारे बनाया हुआ है हुमायू का मकबरा कहा पर इस्ती थे तो दिल्ली में इस्ती थे दोस्तों सहाजा ने ताजमेल का निर्मान किस के लिए किया था तो मुम्ताज के लिए अपनी बेगम मुम्ताज के लिए सहाजा ने ताजमेल का निर्मान किस की याद में मुम्ताज महल की याद में सैम क्योसन है रिपिटेड है ये भी जामा मस्जिद का निर्मान किसने किया था तो शहाजा ने जामा मजजिद भी सहाजा के दौरा निर्मित है आगरे के किले का निर्मान किया था अकबर ने आगरा Fort Wazbolt by अकबर SSE 10 plus 2 में आयाँ गया कियोसने 2017 में बीबी का मकबरा किसके दौराा बनाया गया है तो आजम सहा के दौरा बीबी का मकबरा बनवाया गया है यह कहां पर इस्थी थे तो बीबी का मकबरा आपके औरंगाबाद में स्थी थे और next question है जामा मजजिद इन विश्व धरोवर इस्तलों में से किश्में इस्ती थे तो फतेपूर शीक्री में है जामा मजजिद is situated in which of these world heritage site तो जामा मजजिद है ये आपके फतेपूर शीक्री में इस्ती थे next question है ताजमेल के अंदर के उध्यान को किस रूप में जाना जाता है तो garden inside the ताजमेल is also known as mughal garden ताजमेल के अंदर के उध्यान को mughal garden के रूप में जाना जाता है next question है सलीम चेश्टी की दरगा किस में इस्ती थे तो सलीम चेश्ति की दरगाय यह दोस्तों फतेपूर शीक्री में इस्तित है नैक्र के उसने मुगल वन्स के कबरिस्तान के रूप में लोग प्रिता प्राप्त है तो नेक्रो पॉलिस सोरी नेक्रो पॉलिस आप दा मुगल डाइनिस्टी तो किस विशु विरासत इसमार को मुगल वन्सकी कब्रिस्तान के रूप में जाना जाता है तो ये हैं आपके दोस्तों हुमायू का मकबरा तो मुगल वन्सकी कब्रिस्तान के रूप में लोक्तरिता किसे प्राप्त हो ये हुमायू के मकबरे को ही है किस विश्व विरास्त इस्तल में इल्टुत मिर्ष की कबर है तो इल्टुत मिर्ष की कबर है दोस्तो कुतु मिनार कहां पर है कुतु मिनार में है कुतु मिनार कहां पर है तो यह आपके दिल्ली में है और पंच मेल किस में इस्तित है तो यह आपके फत्यपूर शीक्री में के सित्वाराइफ पंच मेयल है उर लटी मज्जीद इन विश्व धरोवरिस्तलों असे किस में सित्त और बुलंड दरवाजा है helping इस्तान के महल का मुख्य प्रविष्द्वार है, ये आपके फतेपूर शीकरी का मुख्य प्रविष्द्वार है, बुलंद दर्वाजा, SSE 10 प्रस 2 में पूछा हुआ है, और कौन सी, निमन मैं सी कौन सी, मल्वे की चिनाय से बनी जिसकी उंचय आपके 23 मिटर है तो टेलेस्ट रबल मैंस वंद्री जो मिणार है वो आपकी कुट्व मिनार है जिसकी उंचय कितनी है 23 मिटर है तो जो कि आपके मलूए की चिनाय से बनी हुई है नाइस्ट के उसने कहा जाता है कि फार्स की राजधानी इस तफाहन ने एक इसमारक की निर्मान के लिए प्रिरिना परदान की है वह इसमारक निमलिक्त में से कौन सा है तो ये दोस्तों इसमारक के आपके लाल किला चो लाल किला है तो ये फार्स की राजधानी इस पहान ने एक इसमारक निर्मान के लिए एक प्रेड़ना प्रदान की है वो इसमारक आपका लाल किला कॉम्पलेक्स है अगला क्योशन है बहादूर्शा पर्थम का जनम किस वर्ष में हुआ था तो सोहला सो तैतालिस में हुआ था बहादूर्शा पर्थम का जनम नैश्ट क्योशन बहादूर्शा पर्थम जिसका शाशनकाल है 1707 से 1712 इसवी तक ये किस वंस के सासक थे बहादूर्शा पर्थम मुगल वंस के सासक थे सन 1749 में कारनाल की लड़ाई में मुगल सेना को किस ने प्राजित किया था तो बैटल ओप कारनाल में मुगल सेना को नादर शाह ने प्राजित किया था ये लड़ाई कब हुई थी दोस्तो 1749 में हुई थी अंति मुगल शहाजा सुरी अंति मुगल बाहदर्शा कौन था तो ये थे बाहदूर्शा जफर अंति मुगल बाहदर्शा नेश्ट के उसन है कि परशिद कवी अमीर खुसरो किसको छोड़कर बाकी शमसामिक थे तो ये थे दोस्तों इल्टूतमिस परशिद कवी अमीर खुसरो है किस एक को छोड़कर बाकी सभी के शमसामिक थे तो option में था इल्टूत मिश तो इल्टूत मिश के ये contemporary कभी नहीं थे अमीर खुसरो बाकि सभी जो option में थे वो आपके correct थे तो अमीर खुसरो ये point थे और कौन सा यूग में या पे सही नहीं है आपको जो बाबर है बेरम खान ये वाला statement आपकी गलत दे रखा था option में और दिल्ली सल्तनत की राज की भाषा क्या थी तो दिल्ली सल्तनत की राज की भाषा थी पर्शियन यानि फार्शी गंधार कला किन दो कलाओं का सयूजन है तो हिंदू और यूनान इंडो एंड ग्रिक इन दोनों कलाओं का सयोजन है गंधार कला अगला क्योशने किस लेखक ने अकबर के दीन ए इलाई धरम को उनकी मुर्कता का न की बुदी मता का इसमारक का तो विशेंट इसमित ने का था जो दीन ए इलाई धरम अकबर ने चलाया था तो विसेंट इसमित ने ये उसकी मुरुकता का था न कि उसकी बुधिमता का इसमारक का था अगला क्योशन है वाट इस गोल गुबंद गोल गुबंद क्या है तो ये मुहुमद आदिल शाह का मकबरा है मुहुमद आदिल शाह के मकबरे को का जाता है गोल गुबंद चारे जो कि प्राहरंबिक आठवी सदी के दोरान भारत के दार्षनिक और ध्रमसास्त्री थे जिनोंने अध्वेत वेदान्त के शिधान्त को प्रतिपादित किया था तो अध्वेत वाद का जो शिधान्त दिया था ये किस ने दिया था अधी संक्राचारे ने नैश्ट के उसने वास्तुकला खगोली उपक्रोणों का एक संग्र है जिसे महाराज जैशिंग दूत्य दौरा बनाये गया था तो जंतर मंतर जो की दिल्ली में है यह महाराजा जैशिंग दूत्य दौरा बनाये गया एक खगोली उपक्रोणों का शंग्र है जंतर मंतर और नेश्ट क्यूंस जाइपूर की महाराजा श्वाई जहें सिंग ने कहां इस्तित वेड़शाला का निर्मान नहीं करवए है तो एहलाबाद में जाहिए जाइपूर जाइपूर नहीं बनाई है जनल्डमनतर बाकी सभी जगहों पर इसका निर्मान करया था जो दिल्ली में है जैपुर में नेक्स्ट के उसने कि इन में से कौन मुगल वंस का नहीं था तो सेरशासुरी आपका उप्सन में था जंतरमंतर ये जो वेदरशाला है ये कहाँ पर है राजिस्तान में है नेक्स्ट के उसने चांद बीबी वाजदा रूलर रॉप चांद बीबी ये एहमद नगर तो वहां की साशक थी चांद बीबी नेक्स्ट के उसने राणी की वाव जो गुजरात में है ये एक मशूर क्या है तो इस्टेप फैल है रानी की वाव है ये एक मशूर बावडी है तो आप मेरे को नीचे कमेंट करके बताना यदि आप वीडियो देख रहे हो रानी की वाव का जो जित रंकीत है वो कौन से रुपे के नोट के पीछे हैं अभी जो नए नोट आए हैं अवा मेहल किस ने बनवाया था तो महाराना परताप शीह ने हवा मेहल का निर्मान करवाया था नेस्ट क्योसने जर्दोशी कड़ाई जर्दोशी कड़ाई है ये किसके तहत लोगप्रिये हुई थी तो अकबर के तहत जर्दोशी एंब्रियोडेरी विक्कम पोपुलर अंडर अकबर अगला क्योसने त्री मूर्थियों में स्रष्टिक करता देवता होने के बाद भी आजकल किस देवता की पूजा बहुत कम की जाती है तो त्री मूर्थियों में स्रष्टिक करता देवता है बर्मा तो ये इतना इनका मान है कि तिरी मूर्थियों में स्रष्टिक करता है फिर भी इनकी पूजा हैं बहुत ही कम की जाती हैं तो वो ब्रमा है आपके और अगला क्योंस ने प्रारंबिक भक्ति आंदोलनों में से एक अलावरों के नितरतों में हुआ वे किसके भगत थे तो विश्नु के थे तो जो अलावरों के नितरतों में प्रारंबिक भक्ति आंदोल ले यात्री अल बिरुनी किस देश थे भारत आये थे रिपिटेट के उसने उजबेकिस्तान से आये थे अल बिरुनी भारत आये थे दस्वी और ग्यार्वी सताब्दी में इबन बतूता किसका निवासी था तो मोरकों का निवासी था जिसने चोद्वी सताबदी में अपनी भारत यात्रा के बारे में लेका था नैश्टे की भारत आने वाले पर्थम यूरोपीय यात्री कौन थे तो पुर्थगाली थे पर्थम यूरोपीय कौन थे पुर्थगाली थे जो की भारत आये थे और उस चीनी तिर्थ यात्री का नाम बताईए जो बहुत ग्रंतों की तलास में भारत आया था तो वो था दोस इसने सरुपर्थम भारत के साथ व्यपार शंबंद इस्तापिक किये थे तो पुर्त गालियों ने सबसे पहले भारत के साथ व्यपार शंबंद इस्तापिक किये थे गोवा के चर्षों और कानवट को किसके द्वारा बनवाया गया था तो जो गोवा के चर्ष है ये बनवाय खैगे हैं पुर्तगालियों के द्वरा कि हो ने बनवाई हैं पुर्तगालियोंने भारत की तरफ से आने वाली शमुंदरी लांड़ी SAP कोज ने की है तो वास्टी गामा ने की थी कब की थी दोस्तों यह आपके 1498 में की थी वास्तो ड़ी SAP लांड़ी लाllगी की फिर का नाम है वाशकोडी गामा जहांगिर के काल में मुगल दरबार में आने वाला पहला अंग्रेज कौन था तो जहांगिर के काल में जो मुगल दरबार में प्रत्थम अंग्रेज आये थे वो थे कैप्टन विल्यम हौकिन्स अगला क्योशन है तो इसका एंसूर है डच डच व्यपारी कमपनियों ने मुगल सामराजे के दोरान 1605 में भारत में मचली पतनाम में अपने ठिकाने इस्तापित किये थे कहां पर किये थे मशूली पतानम में सोहला सो पांच में किये थे डच्चों ने किये थे वेपारी कमपनियों ने मुगल सामराजिक के दोरान किये थे ये आपके Next question है बिर्टिस को राजनिती सक्ति किसके बाद पराप्त हुई है तो political power है ये बिर्टिस को पराप्त हुई थी प्लाशी के यूद के बाद Next question है East India Company को इस्ठापना वर्ष है ये कब हुई थी तो East India Company है ये एस्टाबलिष्ट हुई थी आपके सोहला सो में अगला question Francis C. वेपारी कमपनियों ने 1673 में भारत में अपने ठिकाने बनाए हैं तो पुदुजेरी में भारत में अपने ठिकाने बनाए थे Francis C. वेपारी कमपनियों ने 1673 में नैश्ट को सने भारत में पहली French Factory कहां इस्टापित की गई थी तो ये सूरत में इस्टापित की गई थी भारत में पहली French Factory नैस्ट क्योसने केसस से गुरू ने अमरत्र सरकी आधार शिला रखी थी तो गुरू रामदास ने अमरत्र सरकी आधार शिला रखी थी नेश्ट क्योशन फ्रांसिसी क्रांती जिससे फ्रांस में व्यापक, शामाजिक और राजनीतिक उत्तल पुतल का दोर शुरू हुआ था तो ये किस वर्ष में प्रारम हुई थी तो फ्रांसिसी क्रांती प्रारम हुई थी 1789 में अगला क्योंस ने हल्दी घाटी का युद्ध है ये कब लड़ा गया था तो अठारा जून पंदरा सो छेहतर को लड़ा गया था वर्ष 1665 में पुरंदर की संदी का परत्यक्ष क्या था तो जो एम था पुरंदर की संदी का टारगेट था जो आपके 1665 में हुई थी तो ये था कि सिवाजी और विजापूर के सुल्तान के बीच विवाद के बीच बोना इसका लक्षिता टू शो शीड ओप कॉंटेंशन बिट्विन सिवाजी एंड सुल्तान ओप विजापूर नैश्ट के उसने छत्रपती सिवाजी सत्रपती छिवाजी है ये 1680 से 1688 की मद्देन का सासन काल रहें किस वंस के सासक थे तो मराठा वंस के सासक थे छत्रपती शंभाजी नैश्ट के उसने भारत में मुगल शाषन के खत्म करने का एक बड़ी शीमा तक स्रे किशे दिया जाता है तो मुगल शाषन को खत्म करने का जो आपकी स्रे दिया जाता है वो जाता है मराठा को किस वर्ष शिवा जी को छत्र पती का ताज पहनाया गया था तो 1674 को शिवा जी को छत्र पती का ताज पहनाया गया था नेक्स्ट के उसने किस ने गुरिला युद के तरीकों की शुरुआत की थी तो शिवाजी ने ही की थी गुरिला युद के तरीकों के शुरुआत मराठा सामराजे का दूसरा संस्तापक किसे माना जाता है तो मराठा सामराजे का शेकेंड यहां पे फाउंडर माना जाता है बाजी राव को दूसरा संस्तापर्ख है वो बाजी राव को माना जाता है नैश्ट के उसने छत्रपति शिवाजी महराज किस वंस के साशक थे तो रिपीटेट के उसने मराठाओं के साशक थे बाजी राव शेकेंड है ये किस वंस के साशक थे तो ये आपके पेश्वा जो once है उनके शाशकति बाजिराव शेकेंड है इनका यहाँ पे दिया गया है कारिकाल कितने वर्षी कितने वर्षी तक इनुए ने शाशन किया है next question है तो question पूछ गया है पूने वाज once known as the capital of तो पूने है ये कहां की राजधानी थी तो पूने को पेश्वा की राजधानी की रूप में जाना जाता है नेश्ट के उसने कि प्लासी का युद कब लड़ा गया था तो 1777 में लड़ा गया था बाजीराओ प्रथम किस वंस के सासक्ते तो पेश्वा तो पेश्वाज वन्स हैं इनके शाशकते बाजिराव प्रथम टीपू सुल्तान को किसका सेर भी कहा जाता है तो टीपू सुल्तान वाज आलसो नौन एज टाइगर ओप मैसूर तो मैसूर का सेर भी कहा जाता है टीपू सुल्तान को अगला के उसने टीपू सुल्तान ने कौन से एंगलो मेशूर युद में अपने प्राण गमाए हैं तो चतुर्त चौते एंगलो मेशूर युद में टीपू सुल्तान ने अपने प्राण त्यागे थे नेश्ट के उसने महाराजा रंजीत सिहीं के राजे की राज़धानी क्या थी तो महाराजा रंजीत सिहीं के राजे की जो राज़धानी थी वो लाहुर थी टीपु सुल्तान को किसके सेर के रूप में जाना जाता है और पज्ची मी शिक्षा का स्री गनेश किस स्वतंतरता शैनानी दोरा किया गया था तो वू इंट्रोड्यूस वेस्टरन एजूकेशन है ये राजा राहमोन राय दोरा इनका इंट्रोड्यूस किया गया है और next के उसने कि who started गनेशा फेस्टिवल तो गनेश महोशो का प्रारम किया था लोक मानने तेलक ने काफी important के उसने वर्ष 1828 से इस्टापित ब्रमा शमाज के संस्थापित कौन थे तो वर्ष 1828 से इस्थापित जो आपका ब्रमा शमाज है इनके संस्थापित थे राजा राम मोन राय तो अगला कि उसने किस क्रांतिकारी नेता ने अपने अंतिम शमे राम कृष्ण मिशन के श्वामी के रूप में वैतित किये हैं तो जतिंदर नात बंदो पाध्याई है तो यह जो करांतिकारी नेता है इन्होंने अंतिमश में राम किष्ण मिशन के स्वामी के रूप में व्यतित किये हैं वर्ष 870 में भारती सुधार्शं के संस्तापक कौन थे तो केशव चंदर्शेन थे भारती सुधार्शं के संस्तापक 1870 में अगला क्योंसने ठेयो शोफिकल सोशाइटी के संस्तापक कौन थे तो ठेयो शोफिकल सोशाइटी के फाउंडर थे मेडम बलाव टक्षकी कौन थे मेडम बलाव टक्षकी थे ठेयो शोफिकल सोशाइटी के संस्तापक आरे समाज के संस्तापक थे दयानंद, सरोशती, S.S.E.C. जिल में पूचा गया है भारती राष्टी कांग्रेस के पर्थम शत्र के देक्षता की थी W.C. बनर्जी ने की थी भारती राष्टी कांग्रेस के पर्थम जो शत्र था उसकी अधिवेशन के अधिख्टा की थी नेक्स्ट क्योसने ठेयोशोपिकल सोशाइटी के संस्थापक कौन थे सईजवाब हो जाएगा मैडम बला वटशकी अगला क्योसने आरे समास के संस्थापक तो ये थे दयानन्द सुर्शती और नेक्स्ट है कि भारती राष्टी कांग्रेस के पर्थम सतर की अधिख्टा किस ने की थी तो W.C. मनरजी ने की थी भारती राष्टी कांग्रेस के पर्थम सतर की अधिख्टा और भारत की थियोशोपिकल सोशाइटी के संस्थापक तो मैडम बला वटशकी थी तो यहाँ पे एनिबेसेंट यहाँ पे रॉंग टाइप हो गए एनिबेसेंट थी यहाँ पे हो सकता है अध्यक्स का पूचा गया है तो Theosophical Society की अध्यक्स थी एनिबेसेंट और नेक्स्ट क्यों सने की भारती राष्टी कांग्रेस का चुना गया पर्थम मुश्लिम अध्यक्स कौन था तो बदरुदिन तयब जी थे भारती राष्टी कांग्रेस के चुने गये पर्थम मुश्लिम अध्यक्स भारती स्वतंतरता के समय भारती राष्टी कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे तो स्वतंतरता के समय भारती राष्टी कांग्रेस के अध्यक्ष थे जे भी करपलानी और कौन सा वर्ष आपके क्यों सुने की कौन वर्ष 1925 में भारती राष्टे कांगरेस की दूसरी महिला अद्यक्ष बनी और जो इस अद्यक्ष पद पर आने वाली पर्थम भारती महिला थी तो वो थी आपके सरुजनी नाइडू और भारती राष्टी कांग्रेस के अपने के सत्र में पोन सवराज को अपना विशिष्ट लक्षे गोशित किया था तो लाहर सत्र था आपके 1929 वाला सत्र था जहां पे पोन सवराज को अपना विशिष्ट लक्षे गोशित किया था अगला क्योशन ने किस समझोते का लक्षे हिंदू मुश्लीम मतभेत को शुल जाना था तो लखनाव समझोते का ये आपके टार्गेट था अगला क्योशन राष्टी कांग्रेश कारीकारी शमीती ने भार छोडो नामक आंदोलन का अनुमोधन कहां किया था मुँमभई में किया था भार छोडो नामक आंदोलन का अनुमोधन next question सौदेशी आंदोलन का संबन्द क्यूशशे है तो बंगाल के विभाजन से है जो 1905 में हुआ था अगला question सन 1905 में बंगाल के विभाजन क्यों लागू करने का निर्ने किस के दोरा किया गया था तो 1905 में बंगाल के विभाजन को लागू करने का निर्णी लिया था लॉर्ड करजन ने बंगाल की किस स्वतंतरता शेनानी का 18 वर्ष की आयू में निदन हो गया था अभीनव भारत की स्तापना उनिसोच्यार में नैश्ट क्योंसने जनरल डायर को जो जलियावाला बाग नर्शेहार का दोशी था किसके द्वारा मारा गया था तो जनरल डायर है इनको मारा था उधम शीने जो की जलियावाला बाग हत्याकान डुआ था उनका दोशी था और अगला क्योशने की किसका संबंद गद्र पार्टी से नहीं था बाबा गुर्मित सोरी गुर्दित शींग बाबा गुर्दित शींग का संबंद गद्र पार्टी से नहीं था और अगला क्योशन नमबर 285 बायू भारत के स्वतनतरता शंगरश के संद्रव में निमलिकित स्टेटमेंट दे रखे हैं इन पर आपको विचार करना है कौन से यहां पर सही है तो स्टेटमेंट नमबर फ़स्ट और थर्ड ये दोनों करेक्ट हैं जलियावाला बाग हत्याखंट आपके हुआ था 1919 में क्यों से ने काकोरी वडियंतर मामला किस वर्ष में हुआ था तो काकोरी जो आपके छडियंतर मामला हुआ था 1925 में हुआ था साबरमती आसरम किस ने बनाया था तो महत्मा गांदी ने बनाया था साबरमती आसरम जो की गुजरात में है नेक्स्ट क्योसन है काम गता मारू ये क्या है काम गता मारू है एक पोथ है एक जाज का नाम है काम गता मारू अगला क्योसन निमलिक्त मैंसे किसे गांदी जी अपना राजनीक गुरू मानते थे तो गांदी जी अपने गुरू मानते थे पोलिटिकल उनका नाम था गोपाल किष्ण गोकले गांदी जी ने कानून की पड़ाई है ये कहां पर की थी तो UK में की थी United Kingdom में की थी गांदी ज गांदी जी के सत्याग्रह का किनी दो से जुड़ाव है तो सच्चाई और अहिंसा इन दोनों से जुड़ाव है गांदी जी के सत्याग्रह का अगला कि उसने गांदी जी का सरोध्य ये इसका तात्प्रे क्या है गांदी जी का जो सरोध्य है इनका तात्प्रे है अच्छुत और दलितों का उत्थान करना भारत में गांदी जी का पर्थम शत्याग्रे कहां हुआ था तो चंपारण में हुआ था महात्मा गांदी का जन्म कहां पर हुआ था गुजरात में हुआ था और भारतियों स्वतन तरता शंग्राम में करो या मरो का नाराकिस आंदोलन से जुड हैं ऐसे सीची जिल में पूसा हुआ क्यों सने एहमदाबाद में साबरमत्य आश्रम किस ने स्थापित किया था तो महंदास गांदी ने किया था साबरमत्य आश्रम और महात्मा गांदी का जनम हुआ था आपके 1879 में हुआ था दो अक्टूमबर 1879 में गांदी इर्विन समझोता किस वर्ष में हुआ था तो 1931 में हुआ था काफी इंपोर्टेंट कि उसने गांदी इर्विन समझोता हुआ था 1931 में महात्मा गांदी की हत्या किस ने की थी तो नातुराम गोडशे के द्वरा हत्या की गई थी जलियावाला बाग हत्याकांड कब हुआ था तो ये आपकी हुआ था 13 अप्रेल 1919 को हुआ था जलियावाला बाग हत्याकांड महात्मा गांधी दोरा भार्च छोड़ो आंदोलन का प्रारम वर्ष आपके 1942 को रा है भार्च छोड़ो आंदोलन का प्रारम वर्ष और किस वर्ष गांधी इरविन समझोते पर हस्ताकसर किये गए है 1931 में गांधी इरविन समझोते पर हस्ताकसर हुए थे तो ये आपका repeated क्योशन हुआ है गांधी जी ने किस वर्ष में असहयोग आंदोलन की शुरुआत की थी तो 1920 में गांधी जी ने असहयोग आंदोलन की शुरुआत की थी सुभास चंदर बोश का जनम ये हुआ था आपके 1897 में हुआ था सुभास चंदर का जनम हुआ था और वर्ड ब्लॉक पार्टी की स्थापना की थी सुभास चंदर बोश ने अगला क्यों से ने 1943 में जो आजाद हिंद एक भारतिय सरकार थी जिसे काबिज किये गए तो यहाँ पर यह इंगलिज का है तो कि आजाद हिंद एक भारतिय सरकार थी जिसे काबिज किये गए तो यहाँ पे है कि सिंगापूर में वर्ष उननी सो तैनलिस में इस्तापित किया गया था तो आजाद हिंद वाजयन इंडियन प्रोविजनल गवर्मेंट थी जो आजाद हिंद ये कब इस्तापित हुई थी आपके 1943 में हुई थी और ये हुई थी आपके सिंगापूर में इन उक्ट्यूपल्ड इन सिंगापूर इन 1943 अगला क्यों सन स्वतंतर्ता अंदुलन के दोरान सुभास चंदर बोष ने भारती राष्टी तो ये थल सेना का पुणरोथान किया था सुभास चंदर बोष ने स्वतंतर्ता अंदुलन के दोरान और अगला है कि जिस समय भारत को स्वतंतर्ता प्राप्त हुई और समय इंगलेंड का परदार मंतरी कौन था काफी important क्योशन है आपके डी ग्रूप में भी आया था आरपियप में भी आया था तो इंगलेंड का परदार मंतरी जो थे एटली कौन थे एटली थे जब भारत को स्वतंतर्ता मिली थे 1946 में और नेक्स्ट क्योशन है 1946 के कैबिनेट मिशन का नेतरतो किश के दोरा किया गया है तो सर पैथिक लोरेंस के दोरा कैबिनेट मिशन का नेतरतो किया गया है स्वतंतर भारत के पर्थम भारती गवरनर जनरल कौन थे तो सी राज गोपाल चारी थे स्वतंतर भारत के पर्थम भारती गवरनर जनरल नेश्ट के उसने किस वाइसराय के कारेले के दोरान भारत की राजधानी कलकता से इस्तानांतृत होकर दिल्ली बनी है तो लॉर्ड हार्डिंग के कारेले के दोरान भारत की राजधानी कलकता से इस्तानांतृत होकर दिल्ली बनी थी किसके कारेले के दोरान लॉर्ड हार्डि अंगरे जी को शिक्षा का माध्यम बनाने का निर्ने लिया था तो लॉर्ड विल्यम बैटिंग ने निर्ने लिया था अंगरे जी को शिक्षा का माध्यम बनाने का नेक्स्ट क्योशन आपके सामने भारते शिवील शेवा किस गवर्नर जनरल या फिर वाइसराई के शाषन के दोरान आरंब हुई थी, काफ़ी important question है, Lord Khan Wallace के session के दोरान भारत में शुविल शेवा हैं, ये start हुई थी next question है, British East India Company के session काल में, सदर दिवानी अदालत की स्तापना किस ने की थी, तो जो आपकी दिवानी अदालत हैं, इनकी स्तापना की थी, Warren hosting ने की थी, British East India Company के session काल में, भारत में अंगरेजी सिक्षा किस ने प्रारम की हैं, तो मेकाले ने की हैं, भारत में अंगरेजी सिक्षा के जनक, Lord मेकाले हैं, और भारत में बजट व्यवस्ता का आरंब हैं, ये किस वाइसराई के काल में हुआ था, भारत में बजट व्यवस्ता का आरंब हुआ था, कैनिंग के काल में हुआ था, किस के काल में, कैनिंग के काल में हुआ था, कलकता में एसियाटिक सोशाइटी की इस्तापना किस के द्वारा की गई हैं, तो सर विलियम जॉन्स के द्वारा की गई है कलकता में एसियाटिक सोसाइटी की इस्तापना है ये सर विलियम जॉन्स के द्वारा की गई है नेश्ट के उसने कलकता की विक्टोरिया मेमोरियल का ये लॉर्ड करजन द्वारा निर्मान किया जाना प्रस्तावित किया गया था कलक तो यहां पे आपके पूछा गया है तो पर्थम गवर्नल जनरल तो स्वतंतर पूरु काल के पर्थम वाइसराय और गवर्नल जनरल थे आपके लॉर्ड कैनिंग नैश्ट के उसने जब 1793 में इस्थाई बंदोबस्ती लागू किया गया था उससमें चालर्ष कार्ण वालिस है ये कहां का गवर्नर जनरल था तो बंगाल का था उससमें बंदोबस्ती लागू किया गया था आपके 1793 में तो बंगाल के गवर्नर जनरल थे चालर्ष कार्ण वालिस नैश्ट के उसने बंगाल के पर्थम गवर्नर जनरल कौन थे प्रयाप्त शाधिन उपलब्द कराती है ये स्टेटमेंट किसका है काफी इंपोर्टेंट कियो सने महात्मा गांदी का ये कतन है सीमांत गांदी सीमांत गांदी है ये किसे कहा जाता है तो फ्रेंटियर गांदी है खां अब्दुल गफार खां को कहा जाता है फ्रेंटियर ग सबसे पहले महात्मा गांदी को राष्ट पिता कहकर किस ने सम्मोधित किया था तो सुभास चंदर बोश ने किया था अगला क्योशन इंकलाब जिन्दाबाद का नारा किस ने दिया है भगसी ही ने दिया है इंकलाब जिन्दाबाद का नारा कौन सी पत्रिका का उनके संपादत से सही मिलान नहीं हुआ है तो शंध्याप पत्रिका है यह आपका सही मैचिंग नहीं है option के according और संध्या पत्रिका की बात करें तो इनके संपादक थे बीबी उपा ध्याय तो यहाँ पर बारेंदर गोश आपके रौंग है next question आनंद मट के रज़ेता कौन थे तो सर बकीम चंदर चटर जी थे आनंद मट के रज़ेता तो इंडियन ओपिनियन का किया था बहुत ही important question next question गांदी जी जब दक्षिन अपरिका में थे तो उनके दोरा कौन से प्रकाशित किया गया था दक्षिन अपरिका में इंडियन ओपिनियन आपका correct हो जाएगा next question भारत का सबसे पहला समाचार पत्र कौन सा है समाजवाद की बाइबिल है पुस्तक का नाम है दर्श कैपिटल next question भारत का पर्थम हिनिद जो हिन्दी समाचार पत्र है या पर हिनिद नहीं हिन्दी होगा इंगलीस में आप देख सकते हैं which is the first हिन्दी news paper of India है वो आपकी उदंत मालटन हो जाएगा इंडियन होम रूल पुस्तक के लेखकों है तो M. की गांधी है इंडियन होम रूल पुस्तक के लेखक विध्रो को भारत की पर्थम 1738 शंग्राम की संग्या किसने दी है तो जो आपका 1869 विध्रो था उसको पर्थम 1789 संग्या दी थी आपके W.D. सावर करने दी थी SSE 6GL में आया है आपके 2016 में पार्तिय स्वाधिन्ता बिल लंदन में हाउस ओप कॉमन्स में पहली बार किस दिन पेस किया गया था तो 4 जुलाई 1947 में ये पेस किया गया था आपके अगला क्योंस ने दलित और पिछड़े वरगों के सुधारक कौन थे दॉक्टर भीमराव अमेटकर थे दलित और पिछड़े वरगों के सुधारक नेश्ट क्योंस ने सांती पूर्ण परतिरोद का सिधन्त किस ने परतिपादित किया था तो सांती पूर्ण प्रतिरोद का सिद्धान थे हैं ये आपके और बिन दो घोस ने प्रतिपादित किया था नेक्स्ट क्योशन है इंडिया गैट का डिजाइन है ये किसने तियार किया था काफी इंपोर्टेंट क्योशन है ग्रूप डी में भी आया गुआ है सर एडविन लूटियंस ने इंडिया गैट का डिजाइन है वो त्यार किया है वह प्रत्थम भारती कौन था जिसे कम्यूनिस्ट इंटरनेशनल का नेता निर्वाचित किया गया था तो करेक्ट एंसल थे में रॉइ है वो प्रत्थम भारती थे जिसे कम्यूनिस्ट इंटरनेशनल का नेता निर्वाचित किया गया था अगला क्योशन ने Gateway of India के दोरा बनाया गया था तो George Wittet के दोरा Gateway of India की डिजाइन है ये निर्मान किसने करवाया है Gateway of India का तो George Wittet ने अगला क्योशन ने Gateway of India ये किसने बनवाया है तो British Government के दोरा नेक्स्ट क्योशन श्री और बिंदो का जनम वर्ष कब हुआ था तो 1872 में हुआ था श्री और बिंदो का जनम पाकिस्तान के खिलाब कारगिल युद किस वर्ष हुआ था तो 1999 को हुआ था कारगिल का युद पाकिस्तान के खिलाब next question है wood का dispatch किसके बारे में था तो ये शिक्षा के बारे में था dispatch था wood का भारत में शिक्के कहां कहां गड़े जाते हैं तो भारत में जो शिक्के हैं ये आपके मुंबोई, कॉलकाटा, हैदराबाद और नोईडा, यहाँ पर शिक्को को गड़ा जाता है minted, coins minted. अगला question. वहाबी आंदोलन का लक्षी क्या था? मुखी उदेशी क्या था? तो वहाबी आंदोलन का मुखे उदेशी था इस्लाम को परिशुद करना, purify इसलाम. अगला question है, वह पर्तम भारती कौन थे? जो British Harm of Commons के सदसे चुने गए हैं. तो दादा भाई नारो जी आपका करेक्ट एंसर हो जाएगा वह पर्थम बारती जो बिर्टिश हाउश ओप कॉमन्स के सदशिये चुने गए हैं अगला क्योशन है एक अंग्रेजी दाष्णिक एयर चिकिसक जोन लोक के अनुशार कौन सा एक प्राकरतिक अधिकार नहीं है तो मत देने का अधिकार आपका विजिस नोट ए नेचुरल राइट मत देने का अधिका राइट टू वोट ये जोर्ज जो दाष्णिक है इंगलीज दाष्णिक है चिकिसक जोन लोक के इनकी एकोर्डिंग अगला क्योशन, कौन भारत में शामाजीक और धारमिक शुदार में सकरीटा से नहीं जुड़े थे तो भारत एंदू हरीषद चंदर आपका यहां पे जो ये नहीं जुड़े हुए हैं भारत के शामाजीक और धारमिक शुदार से अगला कि उसने मोतिलाल नहरू ने और शियार दास किस पार्टी के संस्तापक थे तो मोतिलाल नहरू और शियार दास हैं सौराज पार्टी के ये फाउंडर थे दुना एक हिंदू शेट थे तो गोरा कुमबार ये आपके हिंदू संत थे जो भक्ति आंदुलन और महाराष्टर के वारकरी संपरदाई से जुड़े हुए थे ये आपकी भक्ति आंदुलन और महाराष्टर का जो वारकरी संपरदाई है इनसे जुड़े हुए है नाम है गोरा कुमभार next question red shirt के अगुवा कौन थे तो जो आपका red shirt आंदुलन है तो इनकी अगुवाई किस ने की है आंदुलन red shirt की अगुवाई की है आपके खाँ अब्दुल गफार खाने next question निमलकित में से किस अधिनियम दौरा केंदर में 2645 शुरू हुई थी तो 1919 के अधिनियम के दौरा केंदर में 2645 शुरू हुई थी SSE CPU में आया वाक्योशन है भारत के स्वतन तरता शंग्रश में निमलकित कतनों पर विज़ार कीजिए आपके सामने आपे टोटल तीन statement दे रखा हैं को पूछ गया है कौन से statement आपके correct हैं तो statement नमबर एक और तीन पहला है कि मार्च 1940 में मुश्लिम लीग ने पाकिस्तान के नाम से एक पर्थक राष्ट की स्थापना का प्रस्ताव पारित किया था ये statement correct है और next आपका statement है जो correct है वो तीन नमबर वाला है जे प्रकास नारायन कांग्रेस के समाजवादी सदर्शे थे और भारत छोड़ो आंदरों के दोरान भूमी गत प्रतिरोद गती वीडियो में सबसे ज़्यदा शकरिये थे तो यहाँ पर आपका हो जाएगा एक और तीन दोनों ही correct है आगला क्योष्यन है आपके सांती निकेतन सांती निकेतन का निर्मान किसने किया था वू बिल्ट सांती निकेतन तो रविंदर नार टेगोर आपका correct हो जाएगा next क्योष्यन है आजादी के चंद रोज पहले आजा दी के चंद रोज पहले मनिपूर के महाराजा तो महाराजा का नाम है बोधा चंदर शिही ने भार सरकार के साथ भारतिय शंग में अपनी रियाशत के विले के एक सहमती पतर पर हस्ताक्सर किये थे तो वो ये महराजा कौन थे मनिपूर के थे नाम है बहुद चंद्र शिही नैश्ट क्योसन है यहाँ पे स्टेटमेंट है 1877 की करांती की बारे में तो स्टेटमेंट नमबर एक और दो आपके दोनों ही करेक्ट है महरट के सिपाईयों ने बहादूर्शा जफर से विद्रो का नेतरतव सिवकार करने की अपील की थी और कानपूर में सिपाईयों ने नाना शाहिब को अपना नेता बनाया था अगला है कि भारत के स्वतनतरता संगरश के संद्रम में निम्मलकित स्टेटमेंट पर विचार कीजिए तो यहां पर आपका केवल स्टेटमेंट नमबर एक करेक्ट है जो की है के समाजवादी करेकरता कमला देवी चटोपा ध्याय ने गांदी जी को समझाया कि वे अपने आंदूलन को पुरुषो तकी सिमित रखे शोरी शिमित न रखे यह आपकी समझाया था कमला देवी चटोपा ध्याय ने कि गांदी जी को बताया कि जो आप आंदूलन कर रहे ह और श्योग बगेरा ये केवल पुरूशों तक किसी मित ना रखे इसमें महिलाओं की भी भागीदारी होनी चाहिए महिलाओं को भी आगया आना चाहिए तो कमला देवी चट्टोब धैने बताया था और अगला यहां पे कुछ और स्टेटमेंट दे रखें आपके स्वतनितर चोरी जो कांड हुआ था उसमें एक पुलिस स्टेशन पर आकर्मन कर उसमें आग लगा दी थी ये 1922 में हुआ था करेक्ट है और अर्श्यो कांदोलन के दोरान मार्च 1922 में गहांदी जी को राज दुरों के आरोप में गिरपतार किया गया था ये भी आपके करेक्ट है औ और नेक्स्ट क्योशन भारत के स्वतनतरता शंग्रस के संद्रब में निमलकित कत्रों पर विचार कीजिए फिर यहां पे स्टेटमेंट आज चुक है आपकी स्वतनतरता शंग्रस का तो गांदी जी विदेश में दो दसक रहने के बाद जनवरी 1915 में भारता आगे थे करे नेक्स्ट क्योशन है वर्ष 1853 में रेल लाइन विचा कर मंबई को किस सेहर से जोड़ा गया था मुंबई को थाने से जोड़ा गया था 1853 में प्रतमबार जो रेल चली थी स्वतनतरता शमानता और बंदूता की विचार जिनसे भारत का राष्टी आंदोलन प्रभावित क्योशन है कोंसे स्टेटliestमेंट करेक्ट है तो केवल दो और तीन 26 जनौरी निस तो तीस को स्वतनतरता दिवस मनाया गया था प्रथमबार ये स्टेटमेंट करेक्ट है दोस्तों और दांडी यातरा 6 अप्रेल 1930 को समापत हुई थी ये दोनोई स्टेटमेंट आपके करेक् और धार्मिक आस्ता को एक प्राचिन प्रम्परा है और जो निमलिक्त मैं से किसके गहरे रूप से जुड़ी हुई है तो यहाँ पे कुछ में सो रहा है देखें आपे यह है कि ताववाद जो ताववाद दर्शन और धार्मिक आस्ता ये एक प्राचिन परंपरा होती है तो कौन से रूप से जुड़ी हुई है तो ये हो जाएगा आपके चीनी पर्था और विश्व द्रष्टी ये चीनी पर्था है दोस्तों ये आपका चीनी पर्था करेक्ट हो जाएगा अगला क्योसने किस राजवन्स के सासनकाल में चीन की ग्रेट वॉल का निर्मान हुआ है तो जो चाइना की ग्रेट वॉल है इनका निर्मान हुआ था चिन के सासनकाल में किस के चिन के सासनकाल में और अगला क्योशने की सेकेंड विश्व्यूद मित्र राष्ट्रों और सरवोच सक्तियों इन दो शम्हों के बीच में लड़ा गया था कौन सा देश सरवोच सक्तियों में से एक नहीं था तो वो आपके बुलगारिया नहीं था यहां पे खिलापत आंदुलन का सम्मद किससे था करेक्ट एंसर है तुर्की से था खिलापत आंदुलन का सम्मद नेक्स्ट क्योशन है कि वहरानी जिसका उपनाम Bloody Mary था इनका एक्चुल में नाम है Mary पर्थम तो और उनका उपनाम है Bloody Mary नेक्स्ट क्योशन है सेकेंड विशुयूद के समय कौन सा देश दुरी राष्ट्रों का हिस्सा था Hungary दुरी राष्ट्रों का जो हिस्सा था वो देश था आपका हंग्री था चीन भारत शीमा विवाद भारत और चीन के बीस में एक युद था जो वर्ष 1962 में लड़ा गया थ अगला क्योंसन, रेनिसा यूरोप में तक की एक अउदी हैं, तो रेनिसा यूरोप में 24 से 27 सतापदी तक की एक अउदी हैं, सिकंदर मान है, ये कब पैदा हुए थे, तो सिकंदर मान का जनम गुए था 356 इसापूरो को, नेक्स्ट के उसने वांडिवास के युद में इंगलिश सेना ने तो फ्रांसीसियों को हराया था इंगलिश सेना ने कब हराया था ये आपके वांडिवास के युद में पर्थम विश्व युद की शुरुआत हुई थी आपके 1914 में एड़ॉल पे हिटलर है ये कहां के तानाशाई सा सकते जरमनी के थे पर्थम विश्यूद ये आपके आज चुका है और सेकेंड विश्यूद की बात करें तो 1949 में इसकी शुरुआ तो इह है कब हुई है 1949 में और परमानु बंब के दोरान हिरोशीमा और नागाशाकी पर गरा इन परमानु बंबों के नाम किया है तो एक का नाम लिटिल बॉय और दूसरे का है फैट मैन है नेक्स्ट के उसन एक रंग भेद विरोधी कारी करता नाम है नेलसन मंडेला इनको दक्षिन अफरीका दोराज 14 वर्ष की कारावास के लिए कारावास में रखा गया था 1952 में अमरीका ने जपानी शेहर हीरोशीमा पर परमानु बंब कब छोड़े थे तो 6 अगस्त 1945 को छोड़े थे एडॉल पे हिटलर ने शुशाइड किया था 1945 में किया था एडॉल पे हिटलर ने आतम हत्या और अगला क्योंसर ने एडॉल पे हिटलर है ये कहां के राजनेता से यूड़े जुड़ा हुआ था 봐 जोर्ज वाशंग्टन थे यह जुड़े हुए और किन देसों मैं से क्यूशन है कि कौन से देशों मैं से युनाइटिट चिंग्नम से आजाधि मिली है तोnar के येडोर ने आपको करेक्ट करना है तो वैसे पाकिस्तान को यूके से आजा पूलिया सीजर के दत्तक पुतर थे अगला क्योसन है राष्टवाद राष्टवाद है यह जर्मन सामराज्य को छोड़कर अन्य बड़े सामराज्यों के पतन में हिस्सेदार रहे अगला क्योसन मैसीडॉन मेडिसोन राजे के एक किस राजा ने कई सैन्य अभ्यान किये और उत्री अफ्रीका पच्छी में एसिया एरान तथा भारत में व्यास तक के छैतर को जीत लिया था तो मेडिसोन राजे के राजा का नाम है सिकंदर क्या नाम है शिकंदर नाम है और अगला क्योसने पर्थम सत आपदी इसापूरू के मद्दे उच्छ कुल में जन्मे शैन्य नायक जूलियस सीजर के अधीन रॉम सामराजी वर्तमान बिर्टैन और जरमनी तक फैल गया है और नेक्स्ट क्योशन क्योशन है कि चोधवी से 37 इस्वी जो रॉम समराटों की लंबी कतारों में दूसरा था तो यह हो जाएगा आपके तिबेरियस इनका सासन का अलरा है चोधवी से 37 इस्वी तक और जो रॉम समराटों की लंबी कतारों में दूसरा था तो सेकेंड इन्द लॉंग लाइन ओफ रॉमन एम्पायर और ओगस्ट का गोध लिया हुआ जो दत्तक पुत्र था तो यहां फर आपका हो जाएगा तिबेरियस हो जाएगा और नैक्स्ट क्यों सने चट्टी शताबदी इसवाग पर इरानी में असीरिया के संपरांजे else भाग पर अपना न्म इंत्रने स्थापित कर लिया था तो यह किया था इरा नी ने किया था कब किया थथा शत्रों का यहां पर तो डॉक्टर भीमराव अमेड कर थे भारत की समिधान सभा की प्रारूप शमिती के अध्यक्ष नेक्ष्ट क्योसन ने उन्नी सो उन्चास में माओ के नतरतों में हुई शाम्यवादी क्रांती के बाद चीनी जनवादी गंडराजे की इस्तापना हुई थी next question question is कि सभा के विच्चार विमर्ष के लिए मारक दर्शन करने के लिए उद्धिश शंक्लप आंदुलन इसका प्रारम किया गया था जुवारलाल नहरू के द्वरा किया गया था next question सभा के पहले अ इस्ताइद्यक्ष कौन थे तो डॉक्टर सचीदा नंड शिना ते शुविधान सभा के पर्थम इस्ते ये द्यक्ष भारत का शुविधान दियोस मनाया जाता है 26 नवंबर को भारत के शुविधान का गटन किया गया था तो भारत के शुविधान का गटन विधान सभा दोरा किया गया था अगला कि उसने मसुदा आयोग ने भारते सुईधान को किस भासा में लेखा था तो इंगलीज और हिंदी भासा में लेखा था भारते सुईधान ये अस्तितों में आया था आपके 26 जनवरी 1950 को अस्तितों में आया था भारते सुईधान की राजी के नीती निरेशक शिद्धान पर विचार किसके सुईधान से ग्रहित किये गए है तो भारत में नीती निरेशक जो शिद्धान थे वो आईरलेंड के सुईधान से लिए गए है अगला क्योंस ने कौन से सुषधान से राजे के नेती निरेशक सिध्धान लिए गए हैं तो आईरिश शुटीन利ंड के सोषप गड़े हैं और भारते सुटीनिरा आपके स्व्दान से एक से प्रीरित। तो ये प्रावधाना लिए गई है आपके फ्रेंच के स्विधान से काफ़ी इंपोर्टेंट क्यों सने मोलिक करते हैं ये कहां से लिए गए हैं तो ये आपके लिए गए हैं ये आपके USSR से लिए गए हैं मोलिक करते हैं कहां से लिए गए हैं दोस्तों और अगला क्योशन भारत के सविधान में न्याइक पुन्राव लोकन की शक्ति और न्याइपालिका की स्वतंतरता का प्रावदान अमेरिका के सविधान से लिया गया है। अगला क्योशन भारत के सविधान में नीथ शक्तियों का प्रावदान है। शंगात्मक सरकार का सवरूप है कनाडा के सविधान से लिया गया है अर्द शंगात्मक सरकार का सवरूप जो भारते सविधान में विधाइका में अध्यक्ष का पद और उनकी भूमिका के सविधान से ले गई है तो भारते सविधान में विधाइका में अध्यक्ष के पद बारतिय सम्यदान के निमलिक्त में से कौन सा अनुचेद विदी के शमक्ष समता के अधिकार से शम्मन्दित है तो शबी को समता के अधिकार से शम्मन्दित जो अनुचेद है आपका अनुचेद नंबर 14 है नेश्ट के उसने किस एक्ट ने मुशलमानों के लिए अलग मत दाताओं की पेश की थी तो ये था आपके एक्ट था Act of 1909 1909 का एक्ट था जिसके तहट मुशलमानों के लिए अलग मत दाताओं की पेश की थी नेश्ट क्योसन है कि अनुछेद की कारेप्रनाली के तहत भारतिय श्मिदान में शंसोधन किया जा सकता है। राइट ओफ फ्रीडम रोख जाएगी जब ये अदिनियम लग जाएगा निवारक निरोध अदिनियम है प्रिवेंटिव डिटेंशन एक्ट है आजादी का हग अगला क्योशन किस अनुसुची में अश्रम मेगाले तिरपूरा और मेजुरम के चार पूरूतर राजियों में तो ये आपकी अनुसुची है सात्वी और नाइक्स्ट क्योशन है किसकी स्थापना भारते सुजधान के अनुछेद के अदिन निचित उपबंद के अनुसार की गई थी तो संग लोग शेवायो की स्थापना की गई थी भारते सुजधान में अभी टोटल शिडूल की बा नेक्स्ट के उसने भारते सुजधान का अनुसेद 24 कार खानों आदी में बच्चों के रोजगार पर निशेद से सम्मंदित है तो भारते अधिकार का ये मोलिक अधिकार है तो मोलिक अधिकार है कि अनुछेद 24 के तैथ है कार खानों वगेरों में जो बच्चे हैं उनके जो छरम पर निशेद लगाता है। अगला क्योशन है भारतिय सुविदान का अनुच्छेद B से ये दोश शिदी के संबंद में अपरादों के लिए सरक्षन किसे संबंदी थे हैं ये भी आपका मोलिक अधिकार से संबंदी थे हैं सुप्रीम कोर्ट में अपील के लिए प्रमान पत्र हैं ये आपकी केंदर सरकार से हो जाएगा सुप्रीम कोर्ट के केस में भारते सुष्धान का अनुचेद 113 राजय विधान मनल की संदिश्यता के लिए योगेता किसे संबंदी थे हैं तो राजय विधान संबंदी थे जो योगेता का प्रावधान स्विधान संसुदन के तहट जोड़े गए थे शमान नागरिक शहित्या का भारते स्विधान के किस अनुच्छेद में उल्ले किया गया है तो आपका अनुच्छेद हो जाएगा 44 समान नागरिक शहिंता का याँ पे आपको अनुचेद नंबर 44 में मिल जाएगा भारती सुष्विधान का अनुचेद 177 राजे का सच्चिवाले विधान सबा किस से संपन्दित है तो सच्चिवाले विधान सबा हैं अनुचेद 117 ये राजे सरकार से संपन्दित है भारते सुईधान का अनुचेद 31 शी और ये आपके निचित निर्देशक शिधानतों के प्रभावी करने के कानूनों का स्रंक्षन करता है जो आपके नीति निरिशक शिद्धान्त है तो डारेक्टिव प्रिंसिपल है इनको परभावी करने के कानूनों का स्रक्षन किसे संबंदित है तो ये आपके संबंदित है The Fundamental Rights of Indian Citizen तो ये भी आपके मूलिक भारती नागरिकों के मूलिक अधिकार से संबंदित है और अगला किसने आपके आर्टिकल 27 से संबंदित है कि Freedom as to payment of tax for promotion of any particular religion है किसी धर्म इसे इसके परमोशन के लिए आप free or tax payment नहीं करना पड़ेगा ये आपका आर्टिकल 27 कहता है ये कौन से किसे संबंदित है तो ये भी आपके भारत के नागरिक के मूलिक अधिकार से संबंदित आर्टिकल है अगला है भारतिय स्विधान के अनुच्छे 222 है एक न्याईदीस का एक उच नैले से दूसरे उच नैले में इस्तानांतरनशे है तो ये कैंदर सरकार का मामला है और किस अनुच्छेद के तैद भारत के संग लोक शिवायों के स्तापना की गई है तो यूपी असी के स्तापना अनुच्छे 315 के तैद की गई है अगला कि उसने भारतिय स्विधान का अनुच्छेद 48A प्रयावरण का स्नक्षन और सुधार वन और वन्यजीव की स्रुक्षा किस से संबंदी थे तो 48A आपके राजे के निती निरेशक से धान्सों से संबंदी थे और किस अनुच्छेद के तैद भारतिय वर्ष 1975 में आपात काल की गोशना की गई थी राष्ट पति के दौरा यह जो राष्ट आपात की गोशना की जाती है अनुच्छेद 322 के तैद की जाती है भारतिय श्मिदान का अनुच्छेद 21 जीवन और व्यक्तिकत स्वतंतर्ता का स्नक्षन किस से संबंदी थे तो भारतिय नागरिक के मोलिक अधिकार से संबंदी थे अनुच्छेद 21 केता है जीवन और व्यक्तिकत स्वतंतर्ता का स्नक्षन नैश्ट के सने भारतिय श्मिदान का अनुच्छेद 49A समान न्याय और नीशुलक कानूनी शाहिता किस से संबंदी थे अगला किस ने भारतिय श्मिदान का अनुच्छेद 21 कुछ मामलों में काम, शिक्षा और सावजिवन और व्यक्तिकत से संबंदी थे शाहिता प्राप करने का अधिकार है यह आपके आ जाता है डारेक्टिव प्रिंशिपल ओप स्टेट पॉलिशी राजिके नीची निरिशक सिध्धानतों से है नेक्स्ट बात ओरी आपके अनुच्छेद 32 की जो बताता है इस भाग द्वार आप परदत अधिकारों के प्र हैं 31 B है जो बताता है कुछ अधिनियमों और वी नियमों का मान्यकरण तो यह आपके संबंदित है वैलिडेशन ऑप सर्टेन एक्स एंड रेगुलेशन भारते नागरी के मोलिक अधिकार से संबंदित है नेक्स्ट बात हो रही है अनुच्छे 356 की तो यह है दोस्तों रा संबंदान का अनुच्छे 19 है यह बोलने आदिकी स्वतन तर्था से संबंदित कुछ अधिकारों का सरक्षन देता है तो यह आ जाता है आपके मोलिक अधिकार से संबंदित है नेक्स्ट बात हो रही है अनुच्छे 343 की तो यह आपके कारले भाषा के रूप में हिंदी को जो मानेता दी गई है उसके बारे में है राज भाषा हिंदी है उलिसो आपके अनुच्छे 343 के तैद नेक्स्ट के उसने भारते सुविधान का अनुच्छे एद तैतालिश ए उध्योगों के प्रबंद में सर्मिकों की भागिदारी किस से संबंदित है तो यह आपके नी जब शुविधान बना था उस वक्त की बात हो रही है अभी आपको पता है सुविधान में टोटल 25 भाग है बारा अनुच्छिया है और शुविधान जब निर्मित हुआ था उस समय टोटल आपके 395 तो आर्टिकल थे अभी 448 आर्टिकल है बारा शिडूल है 25 आपके पता के अधिग्रण के लिए उपलद कानून का सनक्षन यह आपके भारत के नागरिक के मोलिक अधिकार से संबंदित आर्टिकल है भारते सुविधान में टोटल कितने अनुच्छे थे जब सुविधान निर्मित हुआ था तो 395 थे अभी 448 आर्टिकल है टोटल भारते इतनी सीडूल है और जब सुविधान बना था आपके उस समय टोटल आर्ट सीडूल की अब अभी वरत्मान में 12 सीडूल है नैस्ट क्योशन है किसको छोड़कर अन्य सभी राजे सुची के भाग है करेक्ट एंसवर एर्वेज को छोड़कर था आपके अगला क्योशन है भ कौन से विशे संग सुची के भाग है तो आपके उप्सन में बैंकिंग था जो की करेक्ट है अगला क्योशन है भारते सुविधान के अनुच्छे 42 के अनुसार काम के लिए नययोजित और मानवी इस्थितियां और मातरत और रहत का प्रावदान ये किस बारे में है तो ये बज़्दूर शंग था जो की करेक्ट होगा नेक्स्ट क्योशन कौन सा विशे संग सुची में सामिल है तो बंदरगा आपकी ये यूनियन लेस्ट में आते हैं भारत में किस प्रकार का लोगतंतर है तो रीपर्जेंटेटिव डेमोक्रेशी है भारत में अगला क्योशन है भारते सुविधान का प्राधिकार धीत कौन सा है मतलब ओथूरिटी ओप दा इंडियन कॉंस्टिचूशन इजदा तो दसौर्श ओप ओथूरिटी है आपके भारत के लोग दा पीपल ओफ इंडिया हमारे सुविधान के अनुसार भारत क्या है तो भारत एक शेकुलर कास्टर है भारते सुविधान ने भारत को निमन मैं से केस को चोड़कर बाकि सभी होना जोशित किया है तो स्हंत्वादी कम्यूनिस्ट को चोड़कर wn होना माना है और नैंस्ट कोने भारती शुजदान मारणाटी नहीं देता है तो फ्री एजूकिश्व है नहीदा भारती rented DO यह कोई जरूरी नहीं है अगरत रिखता है यह इसके दर दॉरा देन्ट आ जती है तो तो Clayton कि पाँच वर्ष कि अधिक्ते मावदी के लिए कारे करते हैं सवक्थान का कॉन सा अनुचेद मूल करते व grote Bliss है तो अनुच्यद आपके 51 यह है जो आपके सविधान में 11 मूल करते वे हैं उनसे संवन दिश में शक्या का अधिकार एक कैसा अधिकार है तो मूल भूत अधिकार है fundamental rights है next question मोलिक अधिकार भारतिय समिधान में कितने हैं तो भारतिय समिधान में total 6 आपकी fundamental rights है next question मोलिक करतियों को भारतिय समिधान में कौन से समिधान संसोदन के तैयत एड़ किये गए हैं तो यह आपके 42 में समिधान संसोदन के साथ जोड़े गए हैं कौन सा मोलिक अधिकार 44 में समिधान संसोदन के पर श्रमाप कर दिया गया था तो पहले आपके total 7 fundamental rights थे जो आपके 44 समिधान संसोदन हुआ था उसमें आपके संपति के अधिकार को श्रमाप कर दिया गया था और नैश्ट के उसने भारत में कहीं भी आने जाने की स्वतनतर्ता का मोलिक अधिकार किस परकार का अधिकार है तो यह आपके स्वतनतर्ता का अधिकार हो गया एवुवेक्तिगत स्वतनतर्ता भारत के समिधान में मोलिक अधिकारों का रुचार छुवा सूत की समाप्ती समता का अधिकार है right to equality है जो की छुवा सूत की परतिशेद करता है अगला क्योशन है पंचायती राज व्योस्ता में एक मद्यवर्ती एक आपके सिस्टम होता है मद्यवर्ती जिसे पंचायत शमिती के रूप में जाना जाता है पंचायती राज सिस्टम है जैन intermediate टायर है मद्यवर्ती टायर है जो पंचायत शमिती है और next question भारत के समिधान में मोलिक अधिकारों के अनुसार बंदुहा मज़दूरी पर रोक यह आपके शोशन के व्रुद्ध अधिकार है राइट्स अगेंस्ट एक्स्प्लोटेशन है जो कि मोलिक अधिकारों के अनुसार बंदुहा मज़दूरी पर रोक लगाता है शोशन के व्रुद्ध अधिकार नेक्स्ट क्योशन है भारत के राष्टपती के सम्मद में कौन सा स्टेटमेंट सई है तो आपके ऑप्सन में था कि परतेक आम चुनाव के बाद में वो शंसद के पर्थम सत्र को शम्मोदित करते हैं तो राष्टपती है जो भी आम चुनाव होता है उसके बाद में संसद को पर्थम सत्र होता है संसत का पार्लियमेंट का उसको शंबूदित करते हैं नियाश्ट के उसने किस राजी ने सरुपर्थम पंचाईती राज अपनाया था तो राजिस्थान ने अपनाया था सरुपर्थम पंचाईती राज वेवस था भारत के राष्ट पती को उनके पद संग सरकार का कोई भी कारे किस प्रकार् stbrand सर्कार को श्वाप सकते हैं, तो वह राजय सरकार के प्रामर्श से स्वाप सकते हैं, अगला क्यों यह जन जाती को अनुसुचित की सुच्ची में निकालना हो तो ऐसा करने की शक्ति किसे प्राप्त है तो ये पार्लेमेंट के पास है कोई भी जनजाती को आप यदि अनुसुजित की लिश्ट से निकालना चाहते हो तो वो शक्ति है संसद यानि पार्लेमेंट के पास में राष्टपति का कारेकाल पूर्ण होने से उने हटाने की प्रक्रिया का प्रारम कौन कर सकता है तो यह Member of Parliament जो की संसित के सद्रश्य है next क्यों सने संसित को अयोगिता शंबनदी विवादों का फेशला कौन करता है तो regarding this qualification of Member of Parliament जो संसित के सद्रश्य है उनकी अयोगिता शंबनदी विवाद होते हैं उनका फैशला करते हैं चुनाव आयोक्षे प्रामर्श लेकर राष्ट पती करते हैं इनका फैशला काफी इंपोर्टेंट क्यों सने राष्ट पती किसके प्रामर्श में संसत के 27 आयोजित और इस्तगित करते हैं तो मंत्री परिशद की प्रामर्शे निमन मैं से किस कोशे किसी अप्रत्याशित खर्च के लिए धन ले शकते हैं तो वो आकस्मिक निधी कोश के लिए कोई भी इमर्जेंसी हो जाती है तो वहाँ पर खर्च के लिए धन ले शकते हैं अगला क्योसने भारत के उपराष्टपती का कारेकाल कितना होता है तो पांजवर्च होता है भारत के उपराष्टपती का कारेकाल राष्टपती और उपराष्टपती की अनुपस्तिती में राष्टपती के कारेों का निर्वान कौन करता है यदि राष्टपती और उपराष्टपती दोनों ही अनुपस्तित हो उस इस्तती में जो राष्टपती के कारे हैं उनका निर्वेन करेंगे भारत के मुख्ये न्याइधीश भारत के राष्टपती कौन है तो भारत के प्रमुक हैं देश के प्रमुक होते हैं भारत के राष्टपती किसी भी दोशी व्यक्ति को छमा, अनुदान या उनकी सजा का निलंबन या फिर परिहार करने के लिए शक्ति है वो आपके राष्टपती को प्राप्त हैं, छमादान की शक्ति जब राष्ट पती तता उपर राष्ट पती के पद पर कोई भी कारेरत नहों तो उनके रिक्ती पर राष्ट पती का कारे करेंगे भारत के चीप जस्टिस द्वी सदन ये विधाइका का अर्थ क्या है तो द्वी सदन ये विधाइका का अर्थ है आपकी एक तो लोवर चेमबर एक अपर चेमबर उपरी शदन और निम्न शदन जो लोकशबा और राजिशबा है भारत के राश्टपती कितने राजिसभा सदिश्यों को मनुनित कर सकते हैं तो टोटल 12 राजिसभा सदिश्यों को राश्टपती के दोरा मनुनित क्या जा सकता है किसकी उपस्तिती में राश्टपती सपत गरहन करते हैं तो भारत के मुख्य न्याइदिश के उपस्तिती में राष्टपती के दोरा शपत गरण की जाती है अगला क्योसने भारत के राष्टपती का परती महावेतन कितना है तो यह जब क्योसन पूछा गया था उसमें आपका एंसुर था एक लाख पचास अजार फिलाल भारत के र अध्यक्षात्मक कार्यपालिका के प्रकार के संद्रब में अर्शत्य है तो यह आपके राष्टपती विधाईका के परतिर जवाब दय होता है यह अर्शत्य कतन था नैश्ट क्योसने छटवी लोक्षभा के अध्यक्ष का नाम जो बाद में भारत के राष्टपती बने थे तो नीलम संजीव रेडी थे अगला क्योंसन राजे सभा का सदेश्य होने के लिए किसी भी व्यक्ति की उमर कम से कम होनी चाहिए तीस वर्ष राजे सबा के सदेशियों का चुनाव किसके द्वारा किया जाता है तो विधान सबा के चुने वे सदेशियों द्वारा राजे सबा के सदेशियों का चुनाव किया जाता है अगले क्योंसने राजसभा की कुल संक्या कितनी है तो राजसभा के सदिश्यों की टोटल यहां पे संक्या है 250 होती है नेक्स्ट क्योंसने राजसभा में अधिक्तम सदिश्यों की संक्या कितनी होती है तो अधिक्तम 250 हो सकते हैं सदिश्य वेक्जिमम और अभी फिलाल राज्यसभा में टोटल 245 मेंबर से नेक्स्ट क्योशन है राज्यसभा में राज्यों और केंदर शाषित परदेशों से कुल परती निदी सदिश्यों की सिंख्या कितनी है तो राज्यों से प्लस केंदर शाषित परदेशों से कुल परती निदी सदिश्यों की सिंक्या 238 है और बाकि आपके 12 सदिश्ये हैं ये राष्टपती मनोनित करते हैं और अगला क्योसन उत्र परदेश के संसद्य सीटों की सिंक्या कितनी है तो यहां पर बात हो रही हैं आपके राज्य सबा की तो उत्र परदेश में राज्य सबा के जो सीट्स हैं उनकी संक्या आपके एक कतीश है राज्य सबा के सदिश्यों का कारेकाल होता है 6 वर्ष नेक्ष्ट क्योशने पच्चिम मंगाल के राजेसभा सदिश्यों की सिंख्या 16, करनाटा के राजेसभा सदिश्यों की सिंख्या यहाँ पे पूचा गया वो 12 है नाइस्ट क्योशन है महा सच्चिव राजिस्वा को साहिता परदान करता है जिसका पद किसके बराबर होता है तो जो महा सच्चिव है जो राजिस्वा को साहिता परदान करता है इनका पद होता है भारत सरकार के कैबिनेट सच्चिव के एक्वल होता है next question तमील नाडू की संसद्य सीट है जो राजेशबा में है वो कितनी है total 18 राजेशबा सीट है तमील नाडू में भारत के राश्टपती दोरा राजेशबा में कितने सदिश्यों को नामित किया जाता है question आज चुका है important question 12 सदिश्यों को कौन से बिलको राजेशबा में पारित नहीं किया जा सकता है तो मनी बिलको आप राजेशबा में नहीं पेस कर सकते हो और अगला क्योशन है राजेशबा के सभापती कौन होते हैं तो भारत के उपर राश्टपती होते हैं वाइस प्रेजिडेंट आप इंडिया राज़ेशभा के स्वापती next question राज़ेशभा अज्डेश्वा रूप में किसका उलेक किया जाता है तो वाइस प्रेजिडेंट ओफ इंडिया और अगला है कि किस एक को छोड़ कर अन्य सबी राजिसभा की शक्तिया हैं तो आपसन में था कि आपात काल की गोशना की स्विकर्ती ये राजिसभा की शक्ति नहीं है तो ये पावर होता है राश्टपती के पास में हर दो साल में राजिसभा की कितने सदिश्ये निर्वाचित किये जाते हैं तो परती दो साल में आपकी एक तिहाई सदिश्ये आपकी निर्वाचित होते हैं नैस्ट के उसने लोग सभा की बैठक आयोजित करने के लिए नियूनतम कितनी संक्या में सद्रश्य उपस्तित होने चाहिए तो आपकी एक बटाकुल सद्रश्यों का दस्वा भाग है वो लोग सभा की बैठक आयोजित करने के लिए उपस्तित होने अनिवारे हैं और राजे सभा के सदेश्यों का निरवाचन कौन करता है तो विधान सभा के निरवाचित सदेश्य होते हैं जो राजे सभा के सदेश्यों का निरवाचन करते हैं नाइस्ट क्योसन है लोगशबा के पहले speaker कौन थे तो लोगशबा के पर्थम speaker थे जीवी मालवंकर काफ़ important क्योसन है नाइस्ट क्योसन परशन काल के बाद लोगशबा के किसी सदश्य दोरा जनता के महत्तों के किसी निच्छित वेश्य पर विज्चार विमर्श हेतू कारे करती का ध्यान आकरशन के लिए रखा गया प्रस्ताव कहलाता है इस्थगन प्रस्ताव एड्जॉर्णमेंट मोसन होता ये अगला क्योंस लोग्षभा अद्ध्यक्ष अपना त्याग पत्र कि से सम्मुधित करते हैं तो लोग्षभा उपद्यक्ष को करते हैं निप्टी सच्ची वाले सीधे किसके अंडर में आता है तो ये लोक्षभा अद्यक्स के कंट्रोल में हैं लोक्षभा सच्ची वाले लोक्षभा के अद्यक्स को उसके पज से किसके द्वारा हटाया जा सकता है तो लोक्षभा द्वारा पारित प्रस्ताव द्वारा उनके स्पीकर को प बनीबिल है या फिर नहीं है तो यह आपके निर्णे लेना का दिकार लोक्षभा अद्यक्ष को है भारति संसद की भवन को संसद भवन का जाता है संसद भवन और की पार्लेमेंट आप इंडिया इस कॉल्ड संसद भवन नैस्ट के उसने लोक्षभा के चुनावों के लिए होने के लिए नियूंतैम उमर आपके होनी चाहिए 25 वर्श लोक तो लेस्ट्रा वाग्जिक्ष्यों की मेक्जिमम कीं होती है तो अदिक्त Right behö नीचे कमेंट की संसदी सीटों की सिंख्या कितनी है टोटल आपकी हर्याना में लोक्षभा की सीटे 10 है नेक्स्ट के उसने केरल की संसदी जो लोक्षभा की सीट है वो कितनी है तो केरल में 20 लोक्षभा सीट है गुजरात की लोक्षभा की सीट की बात करें तो 26 है तमिल नाडू में टोटल लोक्षवा सीट 49 है और भारत की लोक्षवा में कौन से राजे में सबसे अधीक सीटे है तो यूपी में सबसे अधीक लोक्षवा की सीटे है नेक्स्ट क्योंसे ने पंजाब की संसदी सीटों की संग्या आपके 13 हो जाएगी महाराष्ट में टोटल लोक्षवा सीट से 48 अग करनाटक की बात करें दो यहाँ पे लोग स्वाथ की सीट हैं 28 हैं तो सभी स्टेट की राजेस्वा और लोग स्वाथ की सीट को जरूरीenta कि लोग स्वाथ की सेगा निशिचत चाहसी और आन्वी सुचित जन जाती की पर्थी जिद्यगेलिए आरक शींग हैं तोलिक thigh 31 सीट्स है वह इनके लिए आरक्षित है SC और ST के लिए और अगला क्योंसने आंदर प्रदेश में टोटल लोक्षभा की सीट आपके 25 है और नेश्ट क्योंसने पार्लियमेंट कंडेक्ट्स सेशंत इच इयर तो चंसद है पर तेक वर्ष तीन सतर आयुजित करती हैं कितने ती पांच वर्ष का होता है वैरी जी क्योंसन था लोक्षभा की जो बहस है किस भासा में मुद्रित होती है तो लोक्षभा डिबेट्स है यह आपके हिंदी और इंग्लिस दोनों भासाओं में प्रिंटेड होती है लोक्षभा में विपक्ष के पर्थम नेता थे एक गोपाल थे कौन थे एक गोपालन थे लोक्षभा के विपक्ष के पर्थम नेता नेश्ट के उसनेर राज्यसभा के सदिश्यों का निर्वाचन च्छ वर्षों की कालावदी के लिए होता है तो इनका निर्वाचन यानि कारेकाल च्छ वर्ष होता है लोक्षभा के पहले उप वक् थम उप सभापती की बात ओरी हैं तो ये थे M. अनंत्र श्यामन अयंगर नेक्स्ट क्योशन है भारती संसद में जो वित बजट होता है तो फाइनेंस बजट है ये प्रजेंट किया जाता है फाइनेंस मिनिस्टर के दोरा ये वित मंत्री के दोरा और ये क्योशन आपके option के according था नेक्स्ट क्योशन है भारते संदान में M. अले का full form क्या है तो member of legislative assembly M. L. A. जो विधान सभा सदशे होते हैं नेक्स्ट क्योशन कौन योजना आयोग का अद्धिक्स भी होता है तो परधार मंत्री है ये योजना आयोग थी पहले अभी आपके जो नीती आयोग है उनके चैर्मेन होते हैं नेक्स्ट क्योशन है कोई भी व्यक्ति भारते परधार मंत्री के रूप में अधिक्तम कितनी बार सेवारत हो शकता है तो इसकी कोई लिमिट नहीं है कि इतने जैसे कि आपके अमेरिका वगिरा में है तो भारत में ऐसा कुछ नहीं है अगला क्योशन है भारत के परधार मंत्री के सेवानी वर्त होने की उम्र क्या है तो कोई भी लिमिट नहीं है परधार मंत्री के सेवानी वर्त होने की प्रधार मंद्री की रूप से सबसे अधीक शमय कारे किया है तो जवारलाल नहरू ने किया है सबसे अधीक कारेकाल रायन का राजिपाल अपने कारेकाल की सपत किसके द्वारा लेते हैं तो हाई कोट के चीप जश्टिस के द्वारा ये कारेकाल की सपत लेते हैं गवर्णर स्टेट राजेपाल के विवयका धिकार कहां पर सिमित हैं तो विधेकों की ओर श्वीकरती देना जो बेल हैं इनको श्वीकरती देना यह है राजेपाल के विवयका धिकार नेस्ट किसने राजे लोक्षेवा आयोग है आपके तो इनके सदेश्यों की न्यूक्ति करते हैं राजेपाल दोरा की जाती है राजे के लोक्षेवा आयोग के सदेश्यों की न्यूक्ति राजेपाल का tenure कितने वर्ष का कोटा होता है तो ये तो राजेपाल है राष्ट पती के परषाद प्रियंत रह सकते हैं वैसे पांस वर्ष यहाँ पे हैं ऊप्शन मेठा भारत की पहली महिला राजेपाल कौन थी तो सरोजनी नाइडू थी भारत के द्वी सदन्य है तो यह हो जाएगा आपके जमू कस्मीर आपके ऑफशन में था बाकि और भी स्टेट है विधान परिश्द की सदेश्टा के लिए नियूनतम आयू आपके तीस वर्ष होनी चाहिए उत्तर प्रदेश की पर्थम महिला मुख्य मंत्री थी सुझेता क्रिप प्लानी जो की यूपी की पर्थम महिला सी एम थी नेस्ट क्यों सने कौन द्वी सदनात्मक विधाई का वाला प्रांत नहीं है तो आपके ऑफशन में गुजरात था जिसमें द्वी सदन नहीं है और नेस्ट क्यों सने यदि किसी राजे के विधान मंदल में बजट गिर जाता है तो मुख्य मंत्री शहीत मंत्री परिश्यत को त्याग पत्र देना होता है एफे बजट एज डिफिटेड इंदा लेजिसलेटिव आप स्टेट देन आपको सीम साइट अन्य मंत्रियों को भी इस्तिपा देना हो होता है त्याग पत्र नैस्ट युशने जमु कस्मी राजे विधान सभा का कारेकाल कितने वर्श का हैं तो छेवर्ष राजे के विधान का करेकाल और अगला एफेंति हैं चैसे मुख्यिक रूपसी कि सराज्य कौन की जाती डी ग्रूप में आर्पियेप में भी आज़ेवा क्योसने बिहार में बोली जाती है अगला क्योसने अंगरेज जी की साशक की भासा है तो चंडिगट की जो ओपिशिल लेंग्वेज है वो आपकी इंग्लीश है और यहाँ पे और बात करें आपके एंग्लीश तो मेग्शले की भी ओपिशिल लेंग्वेज है और मल्या लंप की जो ओपिशिल लेंग्वेज है तो लक्षदीब की ये साशक की भासा है नेश्ट क्योशन है बंगाल की बंगाली है ये किस राज्य की शाषक की भासा है तो द बंगाली आपके हो जाएगी तिरपुरा की ओपीशिल लेंग्वेज है बंगाली तो बंगाली वैसे तो पच्छी मंगाल की भी ओफिशल लेंग्वेज है तुरपुरा की है असम की है इन तीनों स्टेट की यहां पे ओफिशल लेंग्वेज है बंगाली next question है तेलगू कौन से राजे की official language है तो यह अंदर परदेश की है और उर्दू है यह आपके जमू कस्मीर की official language है next question है मल्यालम भाषा मुख्य रूपसिक किस राजे में बोली जाती है तो कैरला में मराठी कांकी है तो यह आपके दादर और नगर हवेली की official language है और अगला क्योसने की डोगरी भाषा मुख्य रूपसिक की राज zarady में बोली जाती है तो डोगरी भाषा आपके जमू कस्मीर में बोली जाती है और यह मल्यालम हो जुका है की अर्ला का अगला क्योशन अधिनस्त न्यालेओं का प्रिवेक्शन कौन करता है तो आपके सबोरी नेट कोड से इनका सुपरवाइट किया जाता है हाई कोड के द्वारा नेस्ट है कि अधिकारिता के अंतरगत क्या सामिल है तो यहाँपे कियोसने कि उचितम न्याले की मूल अधिकारिता के अंतरगत भार्त शंग की विभिन यूनीटों के बीच विवाद शम्मिलित है अगला किशन राष्टपती के चुनाव के सम्मंद में उठने वाले सभी संदे वर विवादों की जाँच परताल वर निर्ने किसके द्वारा की जाते हैं तो ये आपके सरवोज न्याले के द्वारा सारे निर्ने की जाते हैं भारतिय समिदान का अनुच्छे 231 है ये बताता है कि एक च्छाजा हाई कोर्ट है ये दो या दो से अधीक राजियों के लिए इस्तापित हो शकता है ये किस से सम्मंदित है तो राजिसरकार से है तो यहाँ पर आपको अनुच्छे 231 का ध्यान में रखना है कि ये क्या बताता है तो ये बताता है कि दो या दो से अधीक राजियों के लिए सिरफ एक आई कोर्ट भी हो शकता है राजिसरकार के अधीन आता है ये किसका संबन्द आपके सुप्रीम कोर्ट की सलाकार अधिकारिताशे हैं तो यहां पे हो जाएगा आपके कानून के बारे में राय मांगने वाले भारत के राष्टपती के बारे में हैं कौन से एक विकल्प को छोड़ कर बाकी सभी लोग अदालत के लक्षे हैं तो आपसन में था आपके आम आदमी के हाथों में शासन करने का अधिकार शौपना इसको छोड़ कर बाकी सभी लोग अदालत के लक्षे हैं नैश्ट के उसने उस पर्थम महिला का नाम बताई जो भारत के किसी राजे के उज्ज न्याले की मुख्य न्याइदिस बनी थी तो लीला शेट है उस पर्थम महिला का नाम जो भारत के किसी राजे के जो हाई कोट है हाई कोट की पर्थम महिला मुख्य न्याइदिस बनी थी तो नाम है लिला शेट नैश्ट के उसने नियाली में निश्पक्ष मुकद्मे के लिए भारते सुविदान तीन अधिकारों की व्यवस्ता करता है और कौन सा ऊन तीन अधिकारों में से एक नहीं था तो आपके उप्सन में था कि भारत में पैदा हुए किसी भी व्यक्ति पर विदेशी कानूनों के तैयत का शुनवाई नहीं की जाएगी ये इन तीन अधिकारों में से एक नहीं था अगला कि उसने दो राजियों के बीच विवाद सरवोज नाले के किस अधिकार छहतर में आता है तो केंदर और राजियों के मद्य विवाद या फिर दो राजियों के बीच में विवाद है ये आपके सरवोज नाले के ओरिजनल जो आपके मूल लिक शहतराधिकार है उसके अंतरगत आते हैं मूल शहतराधिकार नैश्ट के उसने न्याहिदीश कब तक पद पर बने रह शकते हैं तो तिल रीचिंग दा एज अप रिट समिधानिक दाइत्यों का पालन नहीं कर रहा है और इससे किसी व्यक्ति के मौलिक अधिकार प्रभावित हो रहे हैं अपना पद का यहां पे सही परियोग नहीं कर रहे हैं कोई भी समिधानिक जो पदाधिकारी है सारुजनिक तो वह आपके कहलाएगा परमादेश ये नाल ये कितमे से उत्तरदायित्यों का अभाव को छोड़ कर सभी होता है ये S.S.C. perse regulations कौन सा न्याले किसी अदालतका मुकद्मा अपने पास मंगवा सकता है तो भारत का सरवुज न्याले किसी अदालतका मुकद्मा अपने पास मंगा सकता है Ooh Moog कर सकते है और next क्योस ने भारत में वोट देने की आपकी पतरता उमर पहले 21 थी अभी आपकी 18 वर्ष है भारत की चुनावयों का गठन कब किया गया था 1950 में भारत में चुनावयों का गठन किया गया था अगला क्योशन है किसको छोड़कर अन्य सभी विशेष्टाएं समानुपातिक पर्ति निदित्व व्योस्ता की है जो वोटिंग की व्योस्ता है पर्पोर्शनल रिपर्जेंटेशन इसमें वोट एक्चुल में पार्टियों को दिया जाता है और जिस भी पार्टि में वोट उसका पर्तिसत देखा जाता है कौन सी पार्टि को कितने पर्तिसत मत मिले हैं उसके अकोर्डिंग विदाइका में उनकी सीटे फेक्स की जाती है तो यहाँ पर आपका एक option था हर निर्वाचन 6 तरशे केवल एक परती निजित्तों चुना जाएगा तो यह आपका system है जैसे कि भारत में है first post the past system है तो यह वाला option अलग है और आपके समानुपातिक परती निजित्तों में यह नहीं होता है इसमें आपकी percentage of voting देखा जाता है उसके according पार्टी को सींट्स मिलती है कितनी विदाइका में सींट्स उनकी होगी अगला क्योसने पर्थम भारती मुखे चुनावाय उक्त कौन है तो शुकमार शेहन है नेश्ट क्योसने कौन सी विशिस्ता समानुपातिक परती निजित्तों व्यवस्ता की थी तो यहां पर यह क्योसन आगे आए कि समानुपातिक परती निजित्तों व्यवस्ता क्या होती है तो हर पार्टी को प्रापत मत के Annupat में विदाइका में सीटे हासिल होती है कौन सी पार्टी को कितना पर्तिसत मत मिला है उसके according उसको सीर्ट दी जाती हैं विदाइका में नैस्ट किसन है किसको छोड़कर अन्य सभी विशेषता हैं जो भारत में वोटिंग सिस्टम है ये फर्स्ट पास्ट पोस्ट सिस्टम है तो वह व्याश्टा की है तो विजे उमीद्वारों को वोट का बहुमत आसिल होता है जिस उमीद्वार को जितने ज्यादा वोट मिलते है वो ही उमिद्वार आपका विजय होता है तो यह है जो सिस्टम भारत में है यूके में है कनाडा में है तो यह सिस्टम में पास्ट फर्स्ट पास्ट ता पोस्ट सिस्टम और बाकी जो आपके यह बात हो रहे थी प्रपोस्टनल रिपर्जेंटेशन है जो समानुपातिक प प्रक्राइब और हम उताफित किया गया था। अगला कि उस ने फॉर्श्ट पाश्ट दा पोश्ट सिस्टम में जो नेरवाचन परनाली है वोटिंग की ये किसका अनुसरन करता है। कौन सा देश है इसका अनुसरन करता है तो United Kingdom है इंडिया में भी होता है कनाडा में भी है अगला कि उसने भारती राष्टी कांग्रेश किस राजनितिक शमू का एक हिश्चा है तो भारती राष्टी कांग्रेश है ये आपके United Progressive Alliance जो श्यूक्त प्रगतिशील गटवंदन है उसका एक हिश्चा है अखिल भारती राष्टी राष्टी कांग्रेश को किस वर्ष्ट में इस्थापित किया गया था तो 1998 को अखिल भारती राष्टी राजनितिक पार्टी CPIM का पूरा नाम पूछा गया है तो CPIM ये आपके D Group में भी आजा था क्योसन तो इसकी Full Form है Communist Party of India माक्सिस्ट यानि Communist Party of India माक्षवादी नाइस्ट के उसने CPI का Full Form तो Communist Party of India हो गई ये आपके SSE 10 प्लस 2 में 23 जनवरी 2017 को आया था ये आपके 24 जनवरी 2017 को आया था राष्टवादी कांग्रेस पार्टी को कब इस्तापित किया गया था तो राष्टवादी कांग्रेस ये तो Nationalist Congress Party है NCP बहुजन समाज पार्टी की स्तापना कब हुई थी तो बहुजन समाज वा जो पार्टी है इसकी स्तापना हुई है 1984 में सियुक्त प्रगतिशील गठबंदन में जो आपकी United Progressive Alliance है ये कब स्तापित वाता सियुक्त प्रगतिशील गठबंदन इसकी स्तापन प्रविती 2004 में भारतिय जनता पार्टी किस राजनीतिक शमु का एक हिस्सा है तो ये है दोस्तों ND जो आपका NDA है National Democratic Alliance है उसका हिस्सा है भारतिय जनता पार्टी है बाकि जो आपका UPA और UPA का हिस्सा कौन सा है दोस्तों United Progressive Alliance है ये आपका Congress है तो ये आप देख सकते हो दो जनों क्यों सना गए है नेक्स्ट क्यों सने BSP भारतिय राजनीतिक पार्टी बसपा का पूरा नाम आपको पूछा है तो BSP बहुजन समाज पार्टी और AITC भारतिय राजनीतिक पार्टी AITC की फुल फॉर्म कापी इंपोर्टेंट है All India तरणमूल कांग्रेस से राष्ट जनतांत्रिक गटमंदिन के स्थापना कब हुई है तो एंडिय के स्थापना आपके 1998 को हुई थी कि उसना आच चुका है अगला क्यों सने भारत के नियंतरन महालेखा परिक्षक जो the Comptroller and Auditor General है जैसे आप CAG बोलते हो यह किसकी प्राप्तियों और वहक की लेखा परिक्ष CAG की of India is not responsible तो यह किसके लिए जिम्मेदार नहीं है तो भारती रिजरु बैंक का नीमन के लिए CAG जिम्मेदार नहीं है संसत की लोग लेखा शमीति के अध्यक्ष की न्युक्ति कौन करते हैं तो Chairman of the Public Account Committee of the Parliament है उनके Chairman की जो appointment है जो appointment किया जाता है वो speaker of लोग्षभा के दो CAG प्रात्मिक रूप से शंसत की किस समीति से जुड़ा हुआ है तो लोग लेखा शमीति the Public Account Committee से जुड़े हुए है CAG Next Question है नीमन में से कौन सी समीति को प्राकलन समीति की जुड़ा बेहन का जाता है तो प्राकलन समीति की जो twin sister है वो का जाता है आपके लोग लेखा शमीति को नीति आयो के अध्यक्स पूछा है तो परधान मंत्री होते है औप्सन यहापे अगला क्योंसन विकलपों में से किसके सदशी राजो के मुख्य मंत्री होते है तो यहाँ पर आपका हो जाएगा NDC यहनि National Development Council तो किसके सदशी राजो के मुख्य मंत्री होते है तो आपका हो राष्टे विकास परिश्रत नैस्ट कि उसने भारत के वित आयोग की न्यूक्ति कौन करता है तो वित आयोग जो होता है इसकी न्यूक्ति है भारत के राष्टपती के दौरा की जाती है वित आयोग्त नैस्ट है कि भारते संसद की सबसे बड़ी कमिटी कौन सी है प्राक् द्धान में इसका वड़नन नहीं है दोस्तों कौन सा अनुच्छे राज्य में राष्ट पती शासन लगाने हेतू निर्दिष्ट करता है तो राज्य के अंदर राष्ट पती शासनाप के अनुच्छे 356 के तैट लगता है अगला के उसने किस आयोग ने सुझाव किया था कि केंदर सरकार की नौकरियों में अन्य पिछड़ा वरको आरक्षन मिलना चाहिए तो ये आयोग था मंडल आयोग ने ये चुझाव दिया था नेक्ष्ट के उसने वर्ष 1975 में आपात इस्तती के समय भारत के राष्ट पती कौन थे तो फाकरीदून अली एहमद थे जब 1975 में इमर्जेंसी लगी थी भारत में उस समय भारत के राष्ट पती थे फाकरूदीन अली एहमद नैस्ट है कि भारती सुईधान के अनुसार आपात इस्तती गोशित करने का अधिकार है भारत की राष्टपती को तो राष्ट में जो आपात इस्तती है ये कौन से अनुचेत के तहट गोशित की जाती है 352 के तहट यदि राष्ट पती आपातकाल की गोशना करते हैं तो इस उद गोशना को संसथ दोरा कितने महीने के भीतर समर्थन देना जरूरी है तो वितिन वन मन्थ है आपका यदि राष्ट आपातकाल गोशित किया जाता है तो उसे परतेक छे माँ बाद संसथ का अनुमोदन प्राप्त करना आउशिक होगा परतेक छे माँ बाद कौन सा संसथ दुन अधिनियम प्रारंबिक शिक्षा के मूर अधिकार के रूप में होने से संबनित है तो ये आपका संसथ दुन है कि आपातकाल के दोरान निमलिकित बुनियादी अधिकारों मैंसे किस एक को छोड़ कर बाकि सभी रद कर दी जाते हैं तो वैक्तिगर शोतंतरता पर्सनल जो लिबरेटी है इसको छोड़ कर बाकि सभी जो आपके अधिकार है वो रद कर दी जाते हैं भारत में समंधित उदेशी का में धरम निर्पेक शब्द कौन से समिधान दोरा जोड़ा गया है तो धरम निर्पेक शब्द है ये आपके 42 में समिधान संसोदन के तहत जोड़ा गया है समिधान में नैश्ट के सने कौन सा समिधान संसोदन अदिनियम संसद सदेशियों और विदान सबा सदेशियों की अयोगिता से शम्मंदित है तो बावनवा समिधान संसोदन अदिनियम भारत के समिधान में अब तक कितने संसोधन कराय जा चुके हैं तो 112 है किस इसमार को भारत का राष्टी इसमार कहते हैं इंडिया गेट को भारत का राष्टी इसमार कहा जाता है नेस्ट है समिधान में संसोधन की कार्यवाई आरंब की जाती है यदि संसद के किसी भी सदन में विदेग पेस किया जाए तो वहाँ पे सुईधान में संशोदन की कार्यवाई प्रारंब हो जाती है नेस्ट के उसने नेस्टनल फ्लैग रिप्रजेंट तो वर्ट डज दा वील इंद जो भारती राष्टी जो धवज है उसमें जो चकर है वो क्या इंगित करता है तो ये करता है सत्य को इंगित करता है हमारे राष्टी धवज में इस्तित चकर किस बात का परति निजित्तो करता है तो सत्य को अगला है कि भारत के राष्टी धवज में इस्तित असोग चकर और कितनी तिलियों वाला एक चकर है तो असोग जो चकर है राष्टी धहुज की मद्य इसमें टोटल आपके 24 तिलिया है भारती राष्टी गान कौन सा है तो जन गन मन है ये आपका भारती राष्टी गान है और भारती एक राष्टी फूल यहां पे पूछा गया है भारत का राष्टी फूल कौन सा है तो इंडियन नैशनल फिरवर की बात करें तो वह आपका लोटरस कमल है राष्टी फल कौन सा है तो राष्टी फल है आम और विधान सबा द्वारा राष्टगान को कब अपनाया गया था तो दोस्तों यहाँ पे आपके Constitution Assembly है जो शविधान सबा है यहाँ पे शविधान सबा होगा तो शविधान सबा द्वारा राष्टगान को अपनाया गया था 24 जनवरी 1950 को अपनाया गया था अगला कि उसने क्या राष्टिय जनतांत्रिक गटबनन जो एंडिये सरकार है एंडिये सरकार द्वारा सुरू की ग रूप की यहाँ पे पूछा गया है इने पार्लियामेंटरी इस फॉर्म ऑप गवर्मेंट तो यह हैं दोस्तों जो आपके संसद्य सवरूफ है यह किस प्रकार की सरकार है तो इसमें दोस्तों कारेपाली का विधान मंदल की परती उतरदाई होता है और अगला क्योंसने अ नेक्स्त है संसदी सरकार शमिधानिक लोकतंतर का एक ऐसा रूफ है जिसमें कारेपाली का विधान पाली का की अवी भूर्त होती है और इसके परती जिम्मेदार होती है और नेक्स्त क्योंसने राजनीती विज्ञान किसका विज्ञान है तो राजनीती विज्ञान है यह के पोलिटिकल इंजिनरिंग का विज्ञान है अगला क्योंसन जब किसी संसल सदेश्यों को यह लगए कि किसी मंत्री ने मामले में के तथ्यों को शुपा कर सदन का विशेशा धीकार भंग किया है तो उसके दोरा उठाएगा प्रस्ताव कहलाता है यह होगा आपके दोस्तों प्रिवलेज मोशन यानि विशेशा धीकार प्रस्ताव भारत में पूरू की तरह देखो निती किस प्रधान मंत्री दोरा प्रारम की गई थी दा लुक इस्ट पोलिशी इन इंडिया वाज स्टार्टेड बाई पीवी नर्शिमंद रहो के दोरा प्रधा जो यह निती है आ निवारे तक तो नहीं है इस्टिटूट्स आजादी की बाद से भारति कांग्रेस ने भारत में कितने साल के लिए शासन किया है तो टोटल लगब उन्चास साल तक शासन किया है भारति राष्टी कांग्रेस ने किस प्रकार की सरकार में इसुर के नाम पर पूजारी शासन हैं तो यह आपकी हो जाएगी थियू क्रेशी इसमें सरकार में इस रुक Что के नाम पर पुजारिशाशन करते हैं ध्रम तंत्र में लोगपाल या लोगपाल के श्यूक्त ने न्यूक्त नकार्णे वाला पर्थम, देश तो first country to appoint लोगपाल तो लोगपाल को सबसे पहले किस ने अपोइंट किया था तो वो देश है दोस्तो स्वीडन या फिर इसके जो भी समकाक्ष है equivalent है to लोगपाल इस स्वीडन ने ये सबसे पहले लोगपाल का सिस्टम है ये अपोइंट किया था किस देश का स्वीधान विशो में सबसे लंबा है भारत का स्वीडान विशो में सबसे लंबा स्वीडान है भारत का मूल स्वीधान कहां से प्रकाशित किया गया है तो ये देहरा दुन से भारती मूल स्वीधान को पब्लिश किया गया था राष्टपती भवन कब बनाय गया था तो 1910 में राष्टपती भवन को बनाया था नेक्स्ट है कि अपनी स्वतनतरतार से पहले बांगलादेश किसका हिश्चा था तो बांगलादेश पहले था पाकिस्तान का ऐसा बाद में स्वतनतर हुआ है नेक्स्ट क्योंसने वेस्ट मिनिस्टर जो आपके संसद्य प्रणाली है ये UK में विक्सित क्या गया है वेस्ट मिनिस्टर पार्लिमेंटरी सिस्टम वाज डेवलेप्ट इन UK नितियायो के अध्यक्स परधानमंत्री भारत का मोल सुईधान निश्टर पचास में शंशत भहुन में सरक्षित है और नेक्स्ट क्योसन एक किन देशों में से किसे युनाइटेट किंग्डम से आजादी मिले जो ऑप्सर में थे इन देश जो दिये दे थे तो भारत को UK से आजादी मिली है बाकी पाकिस्तान को भी और नेश्ट एक कौन सी भासाओं में से साधा अनतर भारत के दक्षनी हिस्वों में बोली नहीं जाती है तो मैथिली है ये आपके दक्षनी हिस्वों में नहीं बोली जाती है पता होना चाहिए इसे पहले आज चुका क्योंसने बिहर में बोली जाती है भारती राष्टपती को ले जाने वाले किसी भी हवाईजाज को बुलाने का शंकेत Air India 1 को है जो भी भारती राश्टपती को ले जाने वाला कोई भी वैजाद है उसको बुलाने का संकेत किसके पास है Air India 1 को भारत और चीन ने जो पंच सील संधी पर अस्ताक्सर किये थे वो कब किये थे तो पंच सील संधी भारत और चाइना के मद्धी हुई थी तात्प्रे है कि सारो भौम सता किसके हाथ में है जनता का जनता के लिए और जनता के द्वारा शाशन है यनि लोगों के हाथों में है सब कुछ भारती शुईधान कितने शब्दों का बना हुआ है टोटल असी हजार सब्दों से मिलकर बना है भारती शुविधान स्वतनतता के बाद रियास्टों का भार शंग में एकिकन करने के लिए कौन जिम्यदार थे तो सरदार वल्लब भाई पटेल है स्वतनतता के बाद जो भी रियास्टे बिक्री हुई थी उन सबी को एकिकन में सबसे जैदा श्रयोग रहा है सरदार वल्लब भाई पटेल का सता सरचना का ऐसा रूप जिसमें सता प्रभावी डंग से व्यक्तियों का परिवार के एक जुट के कबजे में होती है तो यह आपके ओली ग्रेशी हो जाएगी कुलीन तंत्र जिसमें सता सरचना का ऐसा रूप जिसमें सता प्रभावी डंग से व्यक्तियों के परिवारों के एक गुट के कबजे में होती है नेक्स्ट है जोहार लाल नहरू का जनम कब हुआ था तो 1889 को हुआ था पंडित जोहार लाल नहरू का जनम लाल बादुर शा नेताओं के अनुसार देखा है तो ग्रीक व्यूड पॉलिटिक्स अंदा बैसी स्वाप तो ग्रीक ने पॉलिटिक्स को नैतिक दर्ष्टिस के आधार पर देखा है अगला क्योंसा देश आधुनिक लोगतंत्र की इस्तापना करने वाला पहला देश था इंगलेंड था अ देता है बाकि एक और वोटिंग सिस्टम है जिसमें आप परफ्रेंस वोटिंग सिस्टम होता है आप अपनी पसंद के एकोर्डिंग वरिता देते हो जैसे की तीन केंडियेट खड़े हैं तो पर्थम वरिता आपने इस केंडियेट को दे दी हैं जो भी एक्सवाई जैड आपके दूसरे को यह दी है तो इस परकार वहाँ पे गरना के जाती है तो वह होती है आपके प्रफ्रेंस वोटिंग सिस्टम और जो भारत में है वो आपके हैं पास्ट फर्स्ट पास्ट दा पोस्ट वोटिंग सिस्टम है तो मत दाता परताशी की यहाँ परताशी को डार इस्ताई सदेशियों का कारेकाल केतना होता है जो श्युक्त राष्ट की सुरुक्षा परिशद में आपके पांच तो इस्ताई होते हैं और दस इस्ताई सदेशियों होते हैं तो उन सदेशियों का कारेकाल होता है दो वर्ष का कौन सा संसद्य कारेपालिका के प्रकार के अब में जो अक सत्य स्टेटमेंट है वो है कि प्रधान मंत्री विदाइका के प्रती जवाब देई नहीं होता है तो यह होते हैं और परिशद के पांच इस्ताइश दिशी जो श्यूक्तराश्ट सुर्क्षा परिशद है इनके पांच जो आपके पर्मानेंट मेंबर कौन से देश है करेक्ट एंसर है चीन, फ्रांस, रश्या, बिर्टैन और अमरीका नेक्स्ट है श्यूक्तराश्ट संग में निमलक्त मैंसे कौन सी कामकाज की भाषा नहीं है तो जपानी भाषा नहीं है वाकी और देशो मैंसे कौन सा देश श्यूक्तराश्ट सुर्क्षा परिश श्युक्त राष्टर सुरुक्षा परिशत के इस्ताइश दर्शी पांस हैं, देश का पर्थम विदी अधिकारी कौन था तो भारत के पर्थम लो ओफिशर हैं वो होते हैं एट्रोनी जनरल महा न्याईवादी हैं जो केंदर सरकार को प्रामर्श देते हैं जो भी कानूनी व जुजक होता है तो तारे का जो कलर होता है वो आपके उसके टेंप्रेशर को इंडिकेट करता है एससी चीजियल में पूछावा कि उसने कौन सा देश श्यूक्त राष्टर सुरुक्षा परिशत का इस्ताइश दिश्य है फ्रांस हो गया ब्रमान के अधिन को कहा जाता है क कोश्मोलोजी अगला कि उसने घटकों के बीच गुर्टवा कर्शन दोरा भारी मात्रा में एक शाथ एकत्र हुए तारों धूल और गैस को कहते हैं आकाश गंगा गैलक्षी बोला जाता है हमारे शोर मंदल का सब से निकरतम तारा कौन सा है प्रोक्षीमा सेंचूरी है हमा किन्तू सूर्य से दोगुना बड़ा नहीं है तो वह किस में परिवर्थित हो जाता है तो वह पलसर में परिवर्थित हो जाता है नैश्ट क्योशन है पच्छिमी निवासी तारा मंदल है जो सब्त रिशी उश्को अन्यक किस नाम से जानते हैं तो बिग डिपर जो स्टार जो सीरिज नमक चमकिला इस्टार है उसे डोग स्टार का जाता है नैश्ट क्यो सने सूर्य की सबसे बहरी प्रत होती हैं का इंपूर्टेंट क्योशन है सूर्य की सबसे बाहरी प्रत को कोरोनो कहा जाता है नेस्ट क्योंसने सूर्य उर्जा किसके दोरा उत्पन होता है तो शल्यन नाभी की सल्यन डियेक्शन के दोरा जो सूर्य में एनर्जी है वो प्रोड्यूश होती है तो यहाँ पर नौट करना दोस्तों शोर में, शोर उर्जा, जो सूर्य में उर्जा है, वो किसके दोरा उत्पन होती है, तो नाभी के शलियन विदिशे, अगला क्योशन है, सूर्य की सबसे बाहरी प्रत ये हो चुका है, आपके मोश्ट जो आउटर लेयर हैं, उसे कोरोना बोला जाता है, और सूर्य का प्रकास प्रत्वी तक आने में केतने मिनट का समय लगता है, तो आठ मिनट और बीस सेकेंड का समय लगता है, सूर्य का प्रकास प्रत्वी तक आने में, नैश्ट क्योशन है, सूर्य के चमकिले भाग को क्या कहा जाता है, तो आपका सही जवाब हो जाएगा, सूर्य के चमकिले भा सबसे ग्रम ग्रह का नाम बताइए तो सबसे ग्रम ग्रह शुकर ग्रह है बुद्ध और सूर्यशे ग्रह है तो बुद्ध है यह आपका सूर्य का पहला ग्रह है सूर्य के सबसे निकटम ग्रह है आपका बुद्ध ग्रह है तो फ़स्ट ग्रह है बुद्ध अगला क्योसने हमा कितुमcję से कौन सा ग्रह सबसे गरम है तो शबसे गरम ग्रह आपका विनश Chinese नहें शुक्त हैंप pigre का कोई उपग्र नहीं है तो शुक्त कर काशनी भी उपग्रण नहीं है और एफे लियन जिससमे पृथवी सूरे से शबसे अधीक दूरी पर होती हैं वो इस्तथी कहलाती है एफे लियन नेस्ट के सने पृथवी का अपना वायू मंडल क्यों है तो पृथवी के मैगनेटिक मेरिडियन क्या है तो पिरथवी के मेगनेटिक उत्तर और मेगनेटिक दक्षिन से गुजरने वाला छेतर आपके मेगनेटिक मेरीडियन कहलाता है पिर्थवी तल के नीचे के पिगले हुए पत्थर को क्या बोलते हैं तो पिर्थवी के सेंटर से चंदरमा के सेंटर तक की डिस्टेंस को बोला जाता है और्बिटल रेडियस ओपडा मून नाश्ट क्योसने पिर्थवी के कोर को और किस नाम से जाना जाता है तो पिर्थवी के कोर यानि केंदर ये भाग को अन्य नाम में आपका sentro spare यानि परी तारक केंदर के नाम से जाना जाता है अगला क्योशन है पिर्थवी सूरिय से कितने नंबर पर आता है तो ये आपका सूरिय है उसके बाद आता है बुद्ध बुदि के बाद शुकर है और शुकर के बाद अपनी अर्ता आती है तो तीष्रे नमबर पर आती हैं पिर्त्वी next question तो यहाँ पर ऑप्सन नहीं है लेकिन जो गलत बात थी वो यह थी कि पिर्त्वी को लाल गर्य भी काजाता है यह statement रांग आपके गलत है तो लाल गरे बोला जाता है मंगल गरे को आकार के संद्रब में पृत्वी हमारे सोर मंडल में कौन से करमांग पर आती है तो यहाँ पर आकार की बात हो रही है तो पृत्वी का यहाँ पर करमांग आपका हो जाएगा पांच वाँ next question है परत्वी की प्रिधी कितनी है तो परत्वी की जो सरकंपैरेंस है वो आपके 40 1300 km है परत्वी की प्रिधी अगला क्योशन में आपका एंसर होगा नक्स्तर वर्ष जो सीडेरियल येर है एक इस्तिर तारी के संद्रम में पिर्थी दोरा अपनी कक्षा में दिए गए बिन्दू पर लोटने के लिए लिया गया शमय होता है एक नक्स्तर वर्ष अगला है कि सबूत बताते हैं कि पिर्थी पर जीवन का अस्तितो है आपके तकरीबन 3.5 मिलियन वर्ष से पिर्थी पर जीवन का अस्तितो है नेक्स्ट है पिर्थी अपनी धुरी के चारों तरब किस दिशा में घूमती है तो अपनी धुरी के चारों तरब पच्चिम से क्या है तो आपके temperature of earth average की बात हो रही है तो शोहला लेगरी centigrade है पिर्थवी का mean temperature next है कि पिर्थवी के सबसे बाहरी प्रत को बोला जाता है तो पिर्थवी के सबसे बाहरी प्रत होती है उपरी उसे क्रष्ट बोला जाता है पपड़ी, पिर्थ्वी की पपड़ी में मुखी रूप से क्या शमिलित है तो शिलेका है पिर्थ्वी के पपड़ी में, अगला है कि वह कौन है जिसने सबसे पहले पिर्थ्वी की परीदी को मापा था, तो सबसे पहले पिर्थ्वी की परीदी को मापा था, आपके एरिटो स्थेनीज ने मापा था नेक्स्ट है कि पिर्थवी की पपड़ी में जो आपकी पिर्थवी की क्रष्ट है उसमें सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला धात्यू कौन सा है तो क्रष्ट में सबसे ज़्यादा ऐलूमीनियम पाया जाता है और पिर्थवी को अन्य किस नाम से ज जाना जाता है और आपके जो पिर्थ्वी की क्रष्ट है सबसे उपरी प्रत है प्रथ्वी की पपड़ी यानि क्रष्ट का परमुक अंस मुख्य रूपशे ऑक्षिजन और शिलीकन से गठित होता है अगला है कि पिर्थ्वी सूर्य के चारों और घूमती है जो आपकी इडिप्स तो आपका हो जाएगा जब चंद्रमा सूर्य और पिर्थ्वी के बीच में आ जाता है तब आपका सूर्य ग्रण हो जाएगा जैसे कि यह आपका मून है यह जब बीच में आ जाएगा आपके सन और अर्थ के तब अपन सूर्य को नहीं देख पाएंगे इसलिए कि वह आपका सूर्य ग्रण हो जाएगा अगला कि उसेने पिर्थव की सबसे उपरी कतोर सतह कौनसी है तो लीथोश पेर है तो अगला एकि आज तक सबसे गहरा आपके डृil है वह स्टागर में कोला चेटर में 12 कि कि गेराई तक किया गया हैं यह भी correct है तो यह दोने statement आपके correct है तेई नमरवाला wrong है next है पृत्वी की सब्सक्राइद के दर्योंट के राउस की दर्योंगे ड्रatin जो क्रक्ष्ट है पृत्वी की उसका आदा बहाग किस खनीज से बना गू beige तो ये आकार के संदरम में मंगल का हमारे शोर मंड़ में इस्तान है तो आकार के अकोलडिंग शात्वास्तान है सूरिय और पिर्थु की मद्य जो दूरी है वो लगभग कितनी है तो 14 किरोड plat 96 लाच किलो मेटर है 149.6 मिलियन किलो मेटर है तो ये आपके है सूर्य और पिर्थी के मद्य जो एक approximate distance है next है कि which planet is known as red planet तो मंगल गरह ये क्यों सना आ गया है आपके और निमन में से कौन सा एक बोना गरह नहीं है तो मंगल है ये आपका dwarf planet नहीं है और इस में से सबसे छोटा गरह कौन सा है तो आपके मंगल हो जाएगा यहां पे option में दिया था मंगल गरह सूर्य से कितने इस्तान पर आता है तो ये आता है चोट इस्तान पर आता है मंगल गरह सूर्य से next है कि किस गरह के अधिक्तम उप गरह है तो Jupiter है सबसे बड़ा जो आपका planet है उसके maximum आपके satellites है आकार के संद्रम में ब्रश्पती का सोर मंडल में इस्तान आपकी पर्थम हो जाएगा नेक्स्ट है कि आकार के संद्रम में शनी का हमारे सोर मंडल में इस्तान है तो आकार के संद्रम में जो सेकेंड इस्तान पे है वो आपका शनी प्लानेट है और नेक्स्ट है कौन सा एक आंत्रिक ग्रह नहीं है तो सनी आपका आंत्रिक नहीं है और ट्राइटन किस ग्रह का उपकर है तो ट्राइटन है आपके सनी का सैटरन का यहापे उपकर है नेस्ट है कि सनी सूरे से ग्रह है तो सनी ग्रह है ये सूरे से कितना नमबर पे आता है छटे नमबर पे कौन सा बोना ग्रह है एरिस है ये आपका बोना ग्रह और प्रूटो की खोज किसने की थी जो अब भी इसको समयलित नहीं किया ग्रह में लेकिन इसकी खोज की थी कलाइड तॉम्बे ने किस ने की थी कलाइड तॉम्बे ने की थी आकार के संद्रब में जो यूरेनर्श है ये हमारे सोर मंडल में कौन सा इस्थान रखता है तो तीसरा अगला कि उसने आकार के संद्रब में वरून जो आपका नेब्चून गर है सोर मंदल में इस्थान रखता है चौता सबसे ठंडे गरे की बात करें तो वो आपका नेब्चून हो जाएगा वरून और यूरेनर्श है ये सूरिय से साथवे इस्थान प्याता है यूरेनर्श और अगला क्योशन येदि कोई बम चंदरमा पर विश्थोटित होता है तो पिर्थी पर उसकी आवाज कितनी देर बाद सुनाई देगी तो आप विश्थोट की धवनी नहीं सुन सकते हो येदि कोई बम चंदरमा पर विश्थोटित होता है नेश्ट है कि एक बोना ग्रह केकर भी सम्मोनित किया जाता है तो ड्वा प्लानेट आपका प्लूटो को बोला जाता है और अक्षांस का एक डिगरी कितने किलोमेटर के बराबर होता है तो अक्षांस का जो एक डिगरी होता है वो 111 किलोमेटर के एक्वल होता है चंद्रमा के अद्धिन को कहा जाता है विशुव तब होता है जब सूर्य उर्ध्वाधार भूमध्य रेखा के ऊपर होता है उस इस्तिती को आप बोलते हैं विशुव यानि एक्विनौक्ष अगला क्योशन है अंतराष्टे तिथी रेका कौन से महावसागर के बीच से होकर गुजरती है परषांत, जो पेशेफिक आपका महावसागर है तो उसके बीच से होकर गुजरती हैं अंतराष्टे तिथी रेका. नेक्स्ट क्योशन 21G को सीद कालिन 1620 इसे हिन्दी में आयनान्त बोलते हैं यह कौँन से हिमी इस्पेर यानि गोलारद में होता है तो आपके स्व dewट्रंध दक्षणी गोलारद में होता है सीद कालिन 66 Buffalo ben नेक्स्ट क्योशन यह मश्रम तब आता है जब सूर्य भूमद्य रेका के ठीक उपर होता है तो वशंत रितु की बात हो रही है इस्प्रिंग जो मोशम है यह तब आता है जब सूर्य भूमद्य रेका के ठीक उपर होता है next के उसने कौन से रेखा भारत के लगभग आदे हिश्चे में से होकर गुजरती है तो करक रेखा है ये भारत के लगभग आदे हिश्चे से गुजरती है next के उसने विशू दिवश क्या होते हैं तो जब ये होते हैं दोस्तो when day and night are equal जब दिन और रात्री है वो बराबर हो जाते हैं तो वो आपका विशू दिवश हो जाएगा equinox days अगला के उसने भारत में सबसे छोटा दिवश कब होता है सबसे छोटा दिन आपके 22 दिसंबर को होता है और शूर्य भूमिद्य रेखा पर उर्ध्वा धर कब चमकता है भूमिद्य रेखा पर वर्ष में दो बार शूर्य उर्ध्वा धर चमकता है और उत्री गुलार्द में वर्ष का सबसे लंबा दिन यहाँ पर बात हो रही है आपके Northern Hemisphere की तो वर्ष का सबसे लंबा दिन है आपके 21 जून उत्री गोलार्थ में सबसे छोटा दिन है 22 दिशंबर अगला क्योसन है दोनों गोलार्थ जो आपके Northern और Southern Hemisphere है तो वहाँ पर शमान दिन और रात कब होते हैं सईजवाब हो जाएगा आपके 21 मार्च और 23 सितम्बर को दिन और रात शमान होते हैं यहाँ पर गलत दे रखा हैं इसको मैं PDF format में आपके Correct कर दूँगा और नेक्स्ट क्योसन है उतरी गोलार्थ में सबसे लंबा दिन याज चुका है 21 जून को आपके सबसे लंबा दिन है और 23 दिसम्बर को सबसे छोटा दिन होता है उतरी गोलार्थ में जब graphite चटाने रूप आंतरित होती है, तो उस्रे बनता है, आपका जिनायश बनता है, क्या बनता है जिनायश, जब graphite चटाने रूप आंतरित होती है,िसरत विज़ू लाइट क्या है, तो जि़ू लाइट, यह आपका Hydrated Sodium Aluminium Shilicate को बोला जाता है और शंग मरमर है ये कि इसकी एक कायंतित चटान है तो चूने के पत्थर की एक कायंतित चटान है Next कि उसने कौन सा अगनिय शेल नहीं है तो लोलो माइट आपका अगनिय शेल नहीं है और ग्रेनाइट किस परकार की शेल है तो ग्रेनाइट आपके यहाँ पर आगनिय शेल है अगला कि उसने कि मैगमा के ठंडे होकर जब मैगमा ठंडा होकर एक तरीके से Solidify हो जाता है ठोस के रूप में तो किस परकार के शेल का निर्मान होता है तो यहाँ पर आपके आगनिय शेल का निर्मान हो जाएगा और अगला कि उसने संग मरमर किस परकार की शेल है तो यह आपके कायांतरित शेल है मार्बल और वह परकरिया वह परकरिया शमेकित शेलों में पुन किष्टली करन होता है तथा वास्ट्विक शैलों में पदार्थ पुनः शंगतित हो जाता है तो यह आपके कायांतरन हो जाएगी कायांतरन वह प्रकरिया है जिसमें शमेकित शैलों में पुनः किर्ष्टली करन होता है तथा वास्ट्विक शेलों में पदार्त पुनः शंटित हो जाता है कौन शी अवशादी शेल है तो यहाँ पर हो जाएगी आपके शेयल तो इस परकार के आपके option correct था वह प्रक्रिया जिसके दोरा संचित पदार्त शेलों में परिवर्टित हो जाते हैं क्या कहलाती है तो वह प्रक्रिया जिसमें आपके संचित पदार्त है वह शेल के अंदर convert हो जाते हैं तो उशे बोला जाता है दोस्तों शिली भावन क्या बोला जाता है शिली भावन जब शेल यहनी चट्रान के रूप में उनको दिया गया है शुनामी नाम अगला क्योशन है पिर्थवी की परत के भीतर की हलचल का अधिन किसके द्वारा किया जाता है भुकंप विग्यान तो यह आपके सेश्मोलोजी में होता है पिर्थवी की भीतर जो भी हलचल होती है भुकंप विग्यान अगला क्योशन पिर्थ्वी की आंत्रिक सनचना के संद्रम में कौन से स्टेटमेंट या पर करेक्ट है तीन स्टेटमेंट दे रखे हैं तो स्टेटमेंट नमबर दो और तीन दूसरा स्टेटमेंट है कि महाद्वीप के भूपरपट्री की औसत मोटाई 30 किलोमेटर है बुकम का माप कलता है शेश्मोग्राप उस पर अंत में अभी लेकित होती है तो यह आपके करेक्ट हो जाएगा दोनों स्टेटमेंट और अगला और एक है भुकम के संद्रम में स्टेटमेंट दे रखे हैं तो वह इस्तान जहां से भुकम की उर्जा निकलती है उसे आप बोलेंगे अव केंदर या फिर इंगलीस में बोलें तो यह इस्तान आपके कहलाएगा हाइपो सेंट्र क्या कहलाएगा हाइपो सेंट्र और भूतल पर वह बिंदू जो उद्गम केंदर के शमिप्तम होता है तो वह बिंदू जो उद्गम केंदर के शमिप्तम होता है इसे उदार्ण है तो ये बेसाल्ट चटान का उदार्ण है जवाला मुकी परुत माला शामेने तक कहां पाई जाती है परशांत महाशागर में पाई जाती है जवाला मुकी परुत माला अगला कि उसने तटो से हलकी शमूद्र अभी मुकी ढलान को क्या कहते हैं तो तटो से जो हल और कि शमूद्री अभी मुकी डिलान है उसे महादवीब ची कगार बोला जाता है continental shelf नाइस्ट कि उसने एक ऐसा ज्वाला मुकी जिसके फिर फूटने की उमीद नहीं है उसे कहा जाता है यह फिर उस ज्वाला मुकी के आने की संभावना नहीं है exploding होने की तो उसे कहा जाता है दोस्तों extinct volcano यानि विलूप्त ज्वाला मुकी अगला क्योशने जल निकास प्रतिमान जिसमें साहिक नद्यान लंबवत मिले वह क्या कहलाता है तो उसे बोलेंगे दोस्तों ट्रेलिस जाली या फिर फंपरी बोला जाता है और अगला क्योशने the land forms formed by wave erosion जो कटाव से बनने वाले भुमी को क्या कहते हैं तो उसे बोलेंगे barrier क्या बोलेंगे barrier बोलेंगे next क्योशने समूदर की एक चौड़ी उप खाड़ी जो परवेश मारग है जो आकार में आउतल हो क्या कहलाता है तो ये आपके खाड़ी कहलाती है जो समूदर की एक चौड़ी परवेश मारग होता है जो आकार में आउतल हो कौन के हो शैप में तो वोसे कहेंगे खाड़ी यानि बे विश्व की सबसे गहरी शमूद्री खाई कौन सी है तो ये आपके हो जाएगी मरियाना ट्रेंच है जो की विश्व की सबसे बड़ी शमूद्री खाई है अगला क्यों से ट्रोपो इश्पियर में पानी के वास्प का प्रतिसत है तो जो ट्रोपो इश्पियर है इस कार्बन का कितना प्रतिशत भाग वायू मंडल में शमाहित हैं तो टोटल यहां पे बात हो रही है ग्लोबल कार्बन जो एटमोस्पियर में कंटेन है तो वो आपके एक प्रतिशत भाग है कार्बन का वायू मंडल में नेक्स्ट कि उसने प्रत्वी के वायू मंडल में किस ग होते हैं दोस्तों ट्रोपोईश्पेर में होते हैं जल वायू और मोशम में होने वाले सबी परिवर्थन हैं वायू मंदल की जो लेयर है वो आपके ट्रोपोईश्पेर है पिर्थी के वायू मंदल में से किस गैस की परतिशत अन्य गैसों की तुलना में सबसी कम है तो शीयो आपका समान रहता है इस्टेटो इस्पेर में यानि समताप मंडल में पिर्थवी के वायू मंडल की किस प्रत में ओजोन प्रत है तो आपके समताप मंडल में ओजोन प्रत है नेट क्योंसने वातावन का वह इस्तर जो इलेक्ट्रोंस और धनात्मक आयन के कुछ अंसों के मिश्रन से बना हुआ है ये आपके आयनोश्पेर कहलाता है जो कि इलेक्ट्रोंस और धनात्मक आयन के कुल कुछ अंसों के मिश्रन से बना हुआ है अगला क्योशन है वायू मंडल के वायू मंडल की किस परत में ओजोन परत पाई जाती है तो ये क्योशन आज चुका है समताप मंडल हो गया वातावन की सबसे गरम परत कौन सी है तो वो आपके थर्मो इस्पेर है नेक्स्ट है कि आयन इस्पेर जो आयन मंडल है वायू मंडल की दो परतों का अती व्यापक करता है तो ये आपके एक्जो इस्पेर और थर्मो इस्पेर इन दोनों को अती व्यापक करता है अवरलैप करता है आपके आयनो इस्पेर कौन सी वायू मनल की सबसे उपरी प्रत है तो वो आपके एक्जो इस्पेर है वायू मनल की सबसे उपरी प्रत पिर्थवी से भेजे जाने वाली रेडियो तरंगे वायू मनल की किस प्रत दोरा पिर्थवी पर वापस लोट आती है तो पिर्थवी से भेजे जाने वाली रेडियो तरंगे वो आयनो स्पेर से पिर्थवी पर वापस लोट आती है अगला क्योंसन है हेट्रो स्पेर का उपरी हिशा लगबग पूरी तरशे किस गैस का बना हुआ है तो हेट्रोइस्पेर का उपरी हिशा है ये पूरी तरशे हाइट्रोजन गेंस से मिलकर बना हुआ है पिर्थ्वी के वायुमंडल की सबसे बाहरी प्रत क्या कहलाती है उसे आप एक्जोस्पेर बोलेंगे जो की ये क्योशन आपके अभी आया है तो रिपीट हुआ है फिर नेक्स्ट क्योसन है रेगिस्तानों में एक दिशा में लगातार चलने वाली हवाई क्या कहलाती है तो यार दंग्स बोलते हैं इसे यार दंज जो की रेगिस्तान में एक दिशा में लगातार हवाई चलती है कौन सी हवाय भूमध्य सागर से भारत के उत्तर पच्चिम भाग की और चलती है तो भूमध्य सागर से भारत के उत्तर पच्चिम की और चलने वाली हवाय हैं आपके पच्चिमी विक्षोब हैं वेस्टरन डिस्टरन ब्यंस है next question है वायू मंडल परि संचरन और मोश्रम प्रनालियों के संदर में कौन सा कतन अशर्ति है तो coriolis बल अक्षानसों के कौन के परती पानूपाती होता है यानि व्युत कर्मानूपाती होता है यानि आपके coriolis force है जो ये universally proportional होता है व्युतकरमानुपाती होता है किसके आक्षानसों के एंगल के व्युतकरमानुपाती होता है और नेक्स्ट के उसर में आपको लिस्ट दे रखी है मैचिंग करनी है तो लिस्ट एक में ये वाली लिस्ट है इसमें आपके विंड से हवाओं के नाम है और सेकेंड में उनका लोकेशन है तो जो जिनुक हवा है ये कहां पर है बहती है तो ये आपके अमेरिका में बहती है जिनुक और फौन फौन आपके अलपास में बहती है और सिरोको जो हवा है ये बहती है मिसर में यही एजिप्ट में और लू है ये भारत के अंदर बहने वाली हवा है नेश्ट क्योसन है वायू मंडल परी संचरन यनि आपके एट्मोस्पिर सर्कूलेशन और मोशम परनालियों के संदर में कौन सा स्टेट्मेंट अर्शत्य हैं तो ये क्योसन इस टाइब से एक वाउक क्योसन आया अभी तो जहां संदाब रेखाएं पास-पास हो वहाँ दापरोनता कम वह शंदाब रेखाओं के दूर होने से दापरोनता अधीक होती है ये वाला आपकी statement रॉंग है और कौन सा शत्य है statement तो ये एक statement था कि उत्री गुलार्द में चक्रवाती दबाव में हवाएं वामा वरत दिशा में चलती हैं ये वाला आपकी correct था next question है हवा के एक विशेश नमुना जो के आपके पौन अदर्तक याँ पर बात हो रही है जो absolute humidity है वो हवा के एक विशेश नमुने में जल वास्प की वास्पिक राशी का एक मापन होता है इसे एक आंसिक दबाव के रूप में मापा जाता है next question है गरम हवा की मातरा के खिलाप ठंडी हवा की मातरा के अभिशरण की वज़श से हवा के ऊपर की और परचलन के कान होने वाली वर्षा को कहेंगे आप अग्र वर्षा frontal rainfall next question है एल्टो क्यूमूलश क्लाउड है यह आपके altitude पूछा है इसका तो यह होते हैं 2000 मिटर से 6000 मिटर तक इसका altitude रहता है एल्टो क्यूमूलश क्लाउड की अगला question है the purest form of the water in nature जो प्रकृति में सबसे pure water है वो आपके वर्षा का है rain water हो जाएगा अगला क्योसन है भूमध्य वर्थी चेत्रों में गेहन वास्पन के कान होने वाली वर्षा को कहेंगे आप श्यहवनी वर्षा यानी ये Conventional Rainfall जो की भूमध्य वर्ती छेत्रों में गहन वास्पन के कान होती है अगला क्योसन है कौन्सी प्रक्रिया वर्षा के लिए जिम्मेदार है तो वास्पिक्रण और शघ्रण ये दोनों प्रक्रियाय वर्षा के लिए जिम्मेदार है अगला क्योसन बारीश और हिमपात के साथ साथ होने कोई अउस्था को क्या कहेंगी बारीश और हिमपात दोनों एक साथ होते हैं तो उशे बोलते हैं बरफिली बारीश श्रिट बोला जाता है इंगलिस में Next question, एक ऐसी स्थति यह आपके मौशमी शूका हो जाएगा क्योशन रिपिट हुआ है मौशमी शूका एक ऐसी स्थति है जिसमें लंबे समे तक अप्रियाप्त वर्शा होती है और इसका सामनीक और इस्थानिक वित्रण भी असंतुलित होता है और अगला क्योसन समूदर का जल वर्षा के जल के अपेक्षा अधीक लवन वाला होता है क्योंकि दोस्तों नदिया पिर्थूशे लवन बहा कर ले जाती है और समूदर में डाल देती है नेक्स्ट के उसने विशु के महासागरों में किस महासागर का सरवादिक चोड़ा महादूईपी शेल्फ है तो ये हैं दोस्तों आक्टिक महासागर का नेक्स्ट के उसने हिंद महासागर की सबसे गहरी खाई कौन सी है तो जावा खाई है हिंद महासागर की सबसे डीप पेस्ट जो ट्रेंच है वो आपकी जावा ट्रेंच है और जिब्राल्टर जल डमरू मद्य किनको जोडता है जिब्राल्टर जल डमरू मद्य है यह अटलांटिक महासागर और भूमद्य शागर को जोडता आपश में गरम एवन ठंडी समूद्री धाराएं किसके कान च नेक्स्ट क्योसन है जापान को लेंड ओफ दा राइजिंग सन यनि आपके उगते वे सूर्य की भूमी क्यों कहा जाता है तो उगते वे सूर्य की भूमी कहा जाता है क्योंकि सूर्य का जो उद्धि होता है वो आपके पूरों में होता है और जपान विस्व में एक ऐसा निमलिक्त में से एड्री एटिक की रानी किसे का जाता है Queen of Adriatic तो यह का जाता है Venice को मद्धे रात्री के शूर्य की भूमी के नाम से कौन सा देश जाना जाता है नौर्वे को बोला जाता है Land of Midnight Sun और शपेद हातियों का देश कहते है Thailand को Land of Midnight Sun आपके नौर्वे हो चुका है तो यह फिर रिपीट हुआ है दोस्तों SSECGL 8 सितमर 2016 को भी आया है और आपके 11 सितमर 2016 को भी पूछा गया है Land of Golden Pagoda तो Golden Pagoda की भूमी का जाता है मेमार को बगदाद यह आपके इराक की राजदानी है Next क्योशन है नहरों का देश किसे कहते है पाकिस्तान को का जाता है Country of Canals Ottawa किसकी राजदानी है तो Canada की राजदानी है Ottawa किसकी है Canada की है Paris की राजदानी क्या है तो Paris की राजदानी क्या है दोस्तों Paris यहां पर पूछा किसकी राजदानी तो France की राजदानी है Paris तो Port of Spain यह किसकी राजदानी है Port of Spain है आपके 3 निदाद Event Tobago 3 निदाद और Tobago की राजद राजधानी है Port of Spain, Canada की राजधानी Ottawa और Italy की राजधानी क्या दोस्तों Rome है तो राजधानी जरूर याद करके जाना, युनान की राजधानी आपकी Athens, फिनलेंड की राजधानी है Helsinki, नेक्स्ट है कि नॉर्वे की राजधानी हो गई आपके ओश्लो, तुर्की की राजधानी अंकारा है आयरलेंड की राजदानी की बात करें तो वो डबलिन है न्यूजिलेंड की राजदानी वेलिंग्टन है और आस्टेलिया की राजदानी क्या है कैनबरा है क्या है और आस्टेलिया की राजदानी आपके कैनबरा है और बाकि आस्टेलिया की राजदानी की बात करे है, Seoul, South Korea की, next è कि Amsterdam किसकी राादानी है, तो Amsterdam है आपके N Russland की राादानी, Denmark किसकी राादानी है, Copanhegan की राादानी है Denmark next है कि Prague is the capital city of, तो Czech regarded Rajme की राज़दाने है Prague, और London UK की राज़दानी है, United Kingdom की, और अगला किसने है, Malay is the capital of Malay U, माल्दियू की राजदानी क्या है माले है पुर्तगाल की राजदानी है लिश्बन तो वाट इस दा कैपिटल आफ पुर्तगाल दैट इस लिश्गन सोरी लिश्बन अगला क्योसन है मैड्रिड इस दा कैपिटल सीटी आफ इस्पेन की राजदानी है मेडिड और प्योग यांग प्योग यांग है यह आपके उत्री कोरिया की कैपिटल है अर्जेंटिना की कैपिटल की बात करें तो ब्यूनिस आयर्श है अर्जेंटिना की पिर्थी पर सबसे शुस्क इस्तान कौन से देश में है तो चिली में है अगला क्योंशने में मेमार की राजधनी तो यह हो जाएगी आपके मेमार की है नैप ये दियू है मेमार की अगला क्योंशने गोबी मरुस्तल जो की विसोग के सबसे बड़े मरूस्तलों में से एक है इनका एक भाग निमलिकित में से किस देश में आता है तो ये एक भाग इसका मंगोलिया में आता है और एशिया के सबसे बड़े मरुस्तल की बात करें तो वो आपका गोबी है बाकी वर्डवाइट बात करें तो शाहरा मरुस्तल सबसे बड़ा है और कौन सी सीमारे का रेड क्लिप रेखा है तो इंडिया और पाकिस्तान के मद्धी की रेखा को रेड क्लिप रेखा बोला जाता है और नच्ट के उसन है यह चिन गलेशियर को लेकर किन देशों के बीच में विवाद है तो भारत और पाकिस्तान के मद्धी यह विवाद है विशो की सबसे लंबी भूमी हैं जो इस्तिलिये शीमा रेका हैं वो किन दो देशों के मद्दे हैं longest land border आपके कनाड़ा और USA के मद्दे हैं विशो की सबसे बड़ी स्वेज नेर किस देश में स्थित हैं तो ये आपके मिसर में हैं एजिप्ट में कौन सा एराकी शेयर ट्रीगिस नदी के किनारे बशागवा काफी important क्योसन है ट्रीगिस नदी के किनारे बशागवा सहर आपके बगदार हो जाएगा चीन का शोग कौन सा है या पे हांगवे को चीन का शोग लिख कहा जाता है is called China's equivalent अगला कि उसने स्वेज नेर किश को मिलाती है लाल शागर और भूमद्य शागर को आपश में मिलाती है श्वेज कैनाल और लेना नदी किस देश से होकर बैती है तो लेना रिवर है ये आपके रशिया से होकर बैती है यलो रिवर जो यलो नदी है ये किस देश से गुजरती हैं चाइना से गुजरती हैं आपके यलो नदी नेस्ट के उसने वनों में वरक्ष एक निशित मोशम में आने पतों का त्याग करते हैं तो यह कहलाते हैं दोस्तों परणपाती वन परणपाती वनों में वरक्ष एक निशित मोशम में आने के बाद पतों का त्याग कर देते ह तो ये आपके decidus यानि परणपाती वन कहलाते हैं अगला कि उसने वर्षा वन में किसी पेड के छेतर के नीचे जो वनस्पती उगती हैं उसे क्या कहते हैं तो उसे बोला जाता है अंडर इस्टोरी क्या बोला जाता है जो कि वर्षा के समय पेट के नीचे जो वनश्पती ऊगती है. Next question है. मानसूनी वन भी कहा जाता है. तो ओशन कति बंदिये पत जड़ वन है. इन्हें मानसूनी वन कहा जाता है. ट्रोपिकल डैसीडियूस फोरेश्ट कहा जाता है. और next question में आपको दो list दे रखी है पर्थम list में आपको climate type पूछा गया है second में यहाँ पी location पूछी गई है तो जो टेगा climate का type है यह है वेखो यांसक में मानसून भारत में हो गया और अलपाइन है अलपाइन लापाज में है और आपकी desert desert जो रेगिस्तान है वो है जाको बादाद में है जैको बादाद में है desert next question है question का answer है कि leaching leaching मिठी की उपरी प्रत में इस्तित रशायनों का पानी में गुले होने के काण मिठी की निजली प्रतों में या भूजल में होने वाला संचलन है तो यह आपके कहलाता है leaching leaching जो की मिठी की उपरी प्रत में इस्तित रशायनों का पानी में गुले होने के काण मिठी की निजली प्रतों में या भूजल में होने वाला संचलन आपके leaching कहलाता है अगला question है मर्दा के learning करण किस कारण होता है तो मर्दा का जो साली निशन होता है वो आपके अधिक सींचाई के कारण होता है और next question है दाजो कगा दाजो गखा ये किस की इस्थानी बार्षा है वो पिशिल लेंग्वेज है तो भुटान की जो पिशिल लेंग्वेज है वो आपके है दाजो गखा और अगला क्योंसने कर्शी साथी में किसको उन्नत किया जाता है तो पोदों और पशुओं को उन्नत किया जाता है एग्रोनोमी में किसी पोदों और पशुओं को नेक्ष्ट क्योंसने कोकोवा जो कोकोवा है यहां पे है घहना गहना कोकोवा के उत्पादन में कौन सा जो गहना देश है वो कोकोवा के उत्पादन में सबसे आगई हैं तो ये कि उसने आपके Next question is cooperative forming के सबसे अधीक शफल हुई तो डेनमार्क में हुई है cooperative forming सबसे अधीक शक्षज हुई है डेनमार्क में अगला question वेस्पिक खाध्यान उत्पादन में अधीक्तम योगदान करने वाली तीन फशले कौनसी है तो गेहूं, चावल और मक्का और next है कि कौन सा देश गेहूं का सबसे बड़ा उत्पादक है तो चाइना है गेहूं का सबसे बड़ा उत्पादक और कौन सा देश चावल का सबसे बड़ा उत्पादक है तो गेहूं और चावल दोनों का सबसे बड़ा जो largest producing country है वो आपके चाइना है और भारत का चावल उत्पादन में second इस्तान है सबसे उपर चाइना और second भारत है और third I think Indonesia next कि उसने फसल चक्रीकरण का विचार किसने विख्षित किया था तो फसल चक्रीकरण rotation का जो विचार है ये दिया था आपके ट्रूनिप ट्राउन सेंड ने दिया था कौन सा देश अमरूत का सबसे बड़ा उत्पादक है तो गोवा का सबसे बड़ा उत्पादक है आपके इंडिया विश्व में एस्बेश्टस का अग्रणी उत्पादक देश आपके रशिया है एस्बेश्टस का अग्रणी उत्पादक देश रशिया निमलिक्त मैंसे किस रेकिस्तान में अत्यदिक मात्रा में श्वर्ण भंडार पाए जाते हैं तो अटा कामा में कहाँ पर अटा कामा में अत्यदिक मात्रा में आपके श्वर्ण भंडार पाए जाते हैं अगला क्योशन है आपके ब्रिज मेनाइट क्या है तो ब्रिज मेनाइट है धरती पर सरवाधिक मातरा में पाए जाने वाले खनीज का नाम है ब्रिज मेनाइट नेक्स्ट क्योशन है कौन से उद्ध्योग को सूर्योध्य उद्ध्योग कहा जाता है तो सूजना उद्ध्योग को कहा जाता है सनराइज इंडिस्ट्री काफी इंपोर्टेंट क्योशन है जो आपका सूजना प्रोध्योगी की है उसे बोला जाता है सूर्योध्य नेक्स्ट है कि कोईले के किस रूप में अधिकतम प्रतिशत कार्बन होता है तो सबसे अच्छी किश्म का कोईला आपके एंत्राशाइट है जिसमें कार्बन का प्रतिश्य सरवादिक होता है और सबसे कम जो किश में कोईला का टाइप है वो पीट होता है पीट, लिगनाइट, बिटुमनी और सबसी उपर आपके एंत्राशाइट कटोर कोईला का सबसे अधीग गुणता वाला कौन सा कोईला है जो कटोर है तो ये क्शैन भी अब भी आपके rp up में आया है एंत्राशाइट है नेक्श्ट क्योशने किस देश में कोईले का सरवोच भंडार है तो USA में कोईले का सरवोच भंडार है विश्व के सबसे लंबी और सबसे गहरी रेल सुरंग गोथाड बैस सुरंग के इस देश में इस्तित हैं वो third best tunnel है जो कि विशो के सबसे लंबी और गहरी रेल वे शुरंग है ये आपके स्वीट जर्लैंड में इस्तित है अगला क्योशन है कच्चे माल की उपलब दिता के अलावा कोई भी उद्योग है इंडिस्ट्री है वो अन्य कौन से फैक्टर पर डिपेंड करती है तो अन्य वो आउसके जन सकती और उर्जा मैन पावर और उर्जा वारा फैक्टर है ये भी डिपेंड होता है आपके उद्योग पर रो मटेरिल के साथ साथ विशो के सबसे लंबी रेल लाइन किन सहरों को जोड़ती है तो ये जोड़ती है लैनिन गार्ड और व्लादी वोस्तोक श विश्म रेखाव को आप बोलेंगे आईसो हाइट और किसी नक्से पर ढाल को दिखाने के लिए खींची गई और शम्मंद रेखाएं क्या कहलाती है तो डिसकनेक्टेड लाइन है जो ड्रो की जाती है मैप में सलॉप को सो करने के लिए ढलान को उसे बोलेंगे हैज्चू बोला जाता है उसे और वर्ष्ट 1915 में महा दूपिय विश्थापन का सिध्धान्त किस है प्रस्तावित किया था थ्योरी ओफ का सीधान्त कया अलफ्रेड वेगिनर ने किया था नक्सों के एक बंदे विष शंग्र को क्या कहेंगे एकम झोलेक्शन ऑफ मैप्स तो नक्सो के एक बंदी वे संग्रे को बोला जाता है ऐटलर्श आपस में जुड़े द्वीब शमु को बोलेंगे आप आर्चि पिलागो आपस में जुड़े वे जो इंतर कनेकटेड आइसलेंड है इन्हें बोला जाता है आर्ची पिलागो नेक्ष्ट क्योंसने विश्व का सबसे बड़ा द्वीप शमू कौन सा है ग्रीनलेंड है वर्ल्ड का सबसे बड़ा द्वीप शमू विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप की बात करे तो वो आपके एसिया हो जाएगा नेक्स्ट क्योसन है महाद्वीप ये बहाव सिध्धान्त की प्रस्तावना किस ने दी थी तो वू प्रपोज्ड कॉंटिनेटल डिप्ट थोरी ये क्योसन आज चुका है तो आपके Alfred Wegener ने दी थी महाद्वीप ये बहाई शिद्धानत की प्रिश्ट में अगला क्योसने कौन सा दूप अर्ब शागर में ष्टित है तो लक्स दीफ है ये अर्ब शागर में है अगला क्योंचन है निमलिकित महादवीपों में से किसका सबसे चोटा भूमीट छैतर है तो जो אॉप्सें में था उसमें आपके ऊस्टेलिया नहीं था लेकिन यहां पे सबसे चोटे की बात करें तो वह सबसे चोटा आपके महादॵीप है चैतरपल के एकोर्डिंग ऑस्टेलिया है और जो second last आता है छोटा वो आपके यूरोप आ जाता है तो यहाँ पे मैं correction कर दूँगा पीडियेप में आपके next question है कि the continental drift theory है उसके अनुसार जो पहले सभी माधविप है वो एक अकेले भूमनल के भाग हुआ करते थे जिसका नाम था आपके पेंजिया अगला question है the tectonic plate is located between the South America and Pacific plate तो tectonic plate कौन सी है उसका नाम क्या है जो कि आपके South America और जो Pacific plate है परशन्थ महासागर है उनके बीच में इस्तित है तो नजगा तो नजगा जो tectonic plate है ये आपके South America and परशन्थ महासागरिये plate के मद्दे में इस्तित है अगला question है निमलिक्त में से कौन सी मुख्य जो आपके tectonic plate है तो वो है आपके पैसिफिक प्लेट जो की मेज़र आपके टेक्टोनिक प्लेट है और अगला क्योशन है जो कॉंटिनेंटल डिफ्ट थेयोरी के एकोर्डिंग सभी महादुवी पे एक भूखन के भाग थे जो पहले क्योशन आया था पैंजिया वाला और ये एक नाम के एक मिशाल महासागर स पैंथा लाशा तो पैंजिया है आपके कॉंटिनेंटल थेयोरी है डिफ्ट थेयोरी उसके एकोर्डिंग सभी मादुवी एक भूखन के भागते जिसे पैंजिया बोलते है जो पैंथा लाशा नाम के एक विशाल महासागर से गिरे हुए थे न्यूनतम अलपकालिन प्राक प्राकर्तिक शंबकत है और अगला क्योशन है जो टेक्टोनिक प्लेट होती है टेक्टोनिक प्लेट है तो इस लोकेटेड बिट्वीन दा फिलिफाइन एंड इंडियन प्लेट कौन सी है तो वह है केरलाइन जो टेक्टोनिक प्लेट है विवरतनी की प्लेट है वह आपकी फिलिपिन्स और इंडियन प्लेट के मद्य में इस्टित है और निमलिक्त में से क्या उर्जा का वानिजिक आपकी स्वर्ष है श्रोत है तो उर्जा का वानिजिक श्रोत है प्राकर्तिक गैस और अगला क्योशन है कौन सा उर्जा का गैर प्रमप्रागत श्रोत नहीं है तो यह हो जाएगा आपके प्राकर्तिक ग्यास है जो कि उर्जा का एक प्रंप्रागर स्रोत है ना कि ग्यार प्रंप्रागत है तो यह वाला आपके करेक्ट है और अगला क्योंसने किसी भी देश का सीमां त्रगत जल्च हैतर है यदि किसी भी देश की सीमां समूदर से लगती है तो उसका वो जल सहतर उस देश का कहलाएगा कितने किलोमेटर एरिया तक तो वो होगा आपके 22.20 किलोमेटर तक और विस्टो के सबसे बड़ी coral reef है Great Barrier Reef जो कि विस्टो के सबसे बड़ी coral reef है ये आपके आस्टेलिया में इस्तित है कहां पर है और आस्टेलिया में next क्यों सने दगीजर्ष नामक विस्टो का सरवादिक बड़ा भूतापी छेतर का है जिसमें 22 भूतापी विजुत शेंद्रो का एक complex शामिल है तो ये आपके सैन फ्रांसिस्को में है दगीजर्ष नामक सरवादिक बड़ा भूतापी छेतर है सैन फ्रांसिस्को में next क्यों सने तो क्यों सने है कि United States है देशों मैंसे किसे United Kingdom से आजादी मिली थी और उच्च जवार के शमें किस देश का 40% शेतर शमूदर तट से नीचे होता है तो निदर्लेंड का होता है 40% शेतर है वो जब उच्च जवार आता है वो शमूदर के नीचे होता है निदर्लेंड का और इस प्रिंग टाइड्स है जो बसंत जवार है कब आते हैं तो ये चंदर्मा सूर्य और पृत्वी एक रेखा में होते हैं और शमय आपके बसंत जुआर है वो आते हैं और प्रवतों के अध्यन को क्या कहा जाता है बहुत इंपोर्टेंट कि उसने दा इस्टडी ओप माउंटेन इस नौन एज और लोजी बोला जाता है प ग्रेविटेशनल एफेक्ट के कारण पिरत्वी के वातावाण में सबसे ज़्यदा पाया जाने वाला तत्तों आपके नाइटोजन है और नेस्ट क्योशन है कि केनाल एक किरत्रीम नेविगेशन चैनल को कहा जाता है तो किरत्रीम नेविगेशन चैनल है वो केनाल कहा जात यह पतलब बहुंद फॉर जो तो और व्यक्त की अगला क्योस्वा खेल तो पॉलियस्थत करन Julius य कौसण है किस देश में सबसे घंई आबदी हैं वैसे ज्यादा पोपुलेस्ध जाईना की है लेकिन option में आपके भारत था क्योंकि second number पर भारत की आबादी आती है तो ये आपका भारत हो गए याँ पर अगले क्योशने विश्व में कुल देशों के संग्या कितनी है डोटल आपके 195 कंट्री है अभी वर्तमान में जिसमें से 193 कंट्री आपके स्युंक्तराष्टर संग में सदर्शिय है और दो देश आपके 9 मेंबर हैं स्युंक्तराष्टर संग के अगला क्योशने मचली पकड़ने के आदार पर देशों के अवरोही क्रम में साइस रंकला बताए तो यहां पर पूछी गई है देशों की अवरोही क्रम में यही सबसे ज़्यदा मचली कहां पकड़ी जाती है उसके बाद धीरे-धीरे कम तो वहां पर सबसे ज़्यदा आपके चाइना में मचली पकड़ी जाती है उसके बाद पेरू में और सबसे यहां पर उप्शन में आपके जपा ना जाएगा जहां पर मशली पकड़ने का यह आपका अवरोही करम है अगला के उसने what process take palace during the youthful stage of river जो नदी की youthful stage है उसमें क्या प्रकिरिया होती है तो valley dipping होती है गाटी को गहरा करना होता है नेक्स्ट के उसने कौन सा लक्षन टुंड्रा जलवायू की विशिष्था है तो यहां पर हो जाएगा new true शमर शही अर्थों में गिर्ष्म नहीं है और अगला के उसने ध्रूविय छेतर की आबादी किन कावनों से विरल है तो वहां पर आपके अनुप्यूक्त जलवायू क की दर्सा में वहां पराबादी हैं बहुती कम मिलती है आपको विरल मिलती है और अगला के उसने कौन सी विशिष्था ओपोष्ण कटी बंदिये इस्टेपी जलवायू प्रकार की है तो यह हो जाएगी आपके लो लैटिटिट्यूट शैमी एरिड और आपके ड्राइ तो आपके करेक्ट है तो यह वाले दो इस्टेट्मेंट है सभी प्राकर्टिक भुकम इस्थलमंडल में ही आते हैं और अगला हैं कि इस्थलमंडल पिर्थवी की दरहतल से 200 किलोमेटर की गहराई वाले भाग को कहा जाता है तो स्टेट्मेंट नबर एक और आपका दो यहां सबसे बड़ा केंदर शाषित प्रदेश कौन सा है तो अंडमान और निकोबार दीप सबसे बड़ा केंदर शाषित प्रदेश भारत ने टोटल कितने आपके यूटी है तो टोटल साथ केंदर शाषित प्रदेश है कौन सा राजे हरियाना के साथ अपनी सीमा साजा नहीं करता है तो MP है मध्य प्रदेश राजे जो के हरियाना के साथ माउंडरी शेयर नहीं करता था है किस राजे के तीन तरफ बंगलादेश की सीमा है तो यह होगे आपके त्धिरपुरा के तीनों Gibson में बंगलादेश की सीमा लगती है अगला क्य дв stick कौनसा राजे जहर कंद के शाथ ओनी शीमा आपनी शीमा को शाजा नहीं करता है तो मध्य परदेश यहां पर option में आपका correct था और कौन सा राजे 36 कट के साथ अपनी शीमा को साजा नहीं करता है तो आंदर परदेश है और किस राजे में सबसे बड़ी टट्रेका है very important question है सबसे बड़ी आपके largest locate line है गुजरात में किस राजे में सबसे बड़ी यह आपके घुजरात हो गया और किस राजे में सबसे one second сорny repeat हो गया यह मंगला question है अधि अंडमान is separated from निकबार और अंडमान है यह आपस में कौन से water बोड़ी से सेपरेट हैं अलग हैं तो आपके हो जाएगा टैन डिग्री चैनल से माउंट अबू जो एक परवती इस्तल है और कौन सी परवत सरंकला पर इस्तित है तो यह अरावली परवत सरंकला पर है राजिस्थान के सिर्वही जिले में नैस्ट क्योशन हिमाल्य परवत किस परकार के परवत का उधारन है तो परतदार परवत फॉल्ड माउंटेंस का उधारन है आपका हिमाल्याज और अगला क्योशन है नंदा देवी चोटी किस राज्य में इस्तित है उत्राकंड में है आपके नंदा देवी पीक नैस्ट क्यो वह पतार कौन सा है जिसमें पज्चिम और पूर्व दोनों और शे बहने वाली जल निकाशी प्रनाली है तो वह पतार आपका मालवा का पतार है जिसमें वेस्ट और इस्ट फ्लोविंग ड्रेनेज सिस्टम है अगला क्योशन भारत के सबसे पुराने पहाड का नाम बताना है आपको रावली परोवत माला है जो कि सबसे पुराना ओल्लेश माॉंटेन है और शे बहारत और पाकिस्तान के बीच की सीमा रेखा को कहते है रेड किलिफ रेखा है ये और किस देश के साथ भारत की सबसे लंभी अंतराष्टे सीमा लगी हुई है तो वह देश आपका बांगला देश है और भारत की सबसे लंबी जील कौन सी है तो वेंबनाद जील है भारत की सबसे बड़ी जील है वेंबनाद जील और ये आपके जो वेंबनाद जील है ये केरल राजिम पड़ती है पच्छिम मंगाल की सीमा निमलिक् पाकिस्तान को छोड़ कर बाकिस सभी देशों के साथ लगती है जो भी ऑप्सन में थे कौन सी भारतिय जील भारत के लैगुन जील के रूप में परशिद है तो जल का जील है भारत के लैगुन जील के रूप में परशिद करना टक इस्थित जोग जल परपात है किस नदी पर है तो ये जोग जल परपात है ये आपके सर्शती नदी पर है जो की करना टक में है कहां पर भागी रती और अलक नंदा नदी के मिलने से गंगा बनती है तो ये देव प्रियाग में भागी रती और अलक नंदा दोनों नदियां मिलती है और वहां पर आपके गंगा नदी बन नमबर ओप इनुडेसन केनाल्स ड्रविंग बॉर्टर संंगीं वाटर हम यह सब्सक्राइब यस हम गसे हैं कुझ नदी कि इन पर्थकर देता है चेटर को किस नदी के मैंशिन को भारत के उत्री दस राज्यों दोरा बांटा गया है तो which river basin is shared by more than 10 state तो दोस्तों गंगाज नदी है और इनके बैसिंग को भारत की 10 राज्यों में बांटा गया है कितने के साथ seizure किया गया है more than 10 state और अगला क्योंसने अगला क्योंसने भारत की सबसे लंबी नदी का नाम बता है ये तो गंगा नदी है भारत की सबसे लंबी नदी और कौन सी नदी पंजाब राजे से होकर नहीं गुजरती हैं तो गंगा थी आपके option में जो कि correct है भारत में सबसे बड़ी प्राइड वीप ये नदी कौन सी है तो ये गोदावरी नदी है भारत के दक्षन प्राइड वीप में कौन सी नदी देश के दूसरे सबसे बड़े नदी छेतर का निर्मान करती है तो दक्षनी जो दक्षन प्रायदीप में कौन सी नदी है देश के दूसरे सबसे बड़े नदी छेतर का निर्मान करती है तो ये आपके गोदावरी है कौन सी नदी का मुहाना नहीं है तो तापी निमनलिकित में से कौन सी नदी का मुहाना नहीं है तो आपके तपी हो गया वहाँ पे option में correct है जो की प्राइद्वीपी भारत की 12 था जब बात्र बाहरा-माष्री नदी कौन सी है तो एक 12 था जो प्राइद्वीपी भारत की वो कावेरी है ब्रहमपुत्र नदी के तटपर कौन सा सहर इस्तित है तो ब्रहमपुत्र नदी के तटपर आपका डिब्रु गड़ शहर है ये इस्तित है नैश्ट के उसने भारत में सबसे बड़ी सिंचाई नहर है वो इंद्रा गांधी नहर है सबसे बड़ी आपके इरिगेशन कैनाल है लार्जेश्ट अलक नंदा नदी के तट पर कौन सा सेहर है ये आपके बदरीनात है अलक नंदा नदी के तट पर बशा हुआ सेहर है महा नदी के जो तट की बात करे तो उस पर बशा हुआ सेहर आपके कटक हो गया और चमल नदी के तट पर कोटा सीटी बशा हुआ है राजिस्थान कोटा गोदावरी नदी के तटपर बशा हुआ सेहर आपका नासिक है मूल मुठा नदियों के तटपर कौन सा सेहर है इंपोर्टेंट के उसने और मूल मुठा नदियों के तटपर आपका पूर्णे सीटी है ये बशा हुआ है गंगा नदी के तटपर कौन सा सहर इस्तित है तो कानपूर कानपूर शिटी है ये गंगा नदी के तटपर है और दामोदर वेली कार्पोरेशन क्या है तो ये आपके सामिदी किस निकाय है कैसी है अगला क्यूससन है कि भारते नदियों में से कौन से अर्ब सागर में जल विसरज़ित करती है तो ताप नदी है ये आपके अर्ब सागर में जल विसरज़ित करती है गोतम बुद कौन से गंडराजे के थे तो शाके गंडराजे के थे गोतम बुद और गोतम बुद की मर्तियों के ततकाल बाद किस बहुत परिशत को आयोजित किया गया था त्रीपिटक की पवित्र पुष्ट के है तो यह आपके बहुत की है त्रीपिटक है बहुत ध्रम की पवित्र पुष्ट के है और बुध के उपदेश किस भाषा में थे तो पाली भाषा में थे बुध के उपदेश next question है किस इसमारक से गोतम बुध ने दुनिया के लिए बहुत धरम के अपने देविय ग्यान का परचार किया था तो महाबोधी मंदिर शमूर्शे किया था गोतम बुध ने दुनिया के लिए बहुत धरम के अपने देविय ग्यान का परचार कहां पर किया था ये इसमारक था आपका महाबोधी मंदिर कॉंप्लेक्स और कलिंग का यूद वर्ष है ये आपके था 261 इशापूर में बिफोर की रिच्चे नेरा कलिंग का यूद है ये लड़ा गया था कौन सी गुफाएं बहुत धरम हिंदू धरम और जैन धरम के धार्मिक कला की सांस्क थी तो पार्टली पुत्र आपका करेक्ट हो जाएगा मोरे शम्राजे की राजधानी ये आपके पार्टली पुत्र में इस्तित थी कलिंग का यूद किस वर्ष में हुआ था तो 261 बीसी में ये क्यों सुना गया है रिपीटेड है चंदरगुप्त किस वंस का शाषक था इ पहले ठाने सर थी उसको कनोज इस्तानाद्रित कर दी है राजा हरस ने जो की कनोज के साषक थे चंदरगुप्त मोरे कब जनम लिया है इनोंने पैदा कब हुए थे तो 344 इसा पूरो चंदरगुप्त मोरे का जनम हुआ था चंदरगुप्त मोरे किस के प्रबल अनुयाई तो जैन धरम के परबल अनुयाई थे चंदरगुपत मोरे किस राजवन्स के राजा थे तो मोरे राजवन्स के राजवन्स के राजा थे अशोब नेक्स्ट है कि बिंदुशार किसका पुत्र था तो बिंदुशार ये चंदरगुप्त का पुत्र था किसका था दोस्तों चंदरगुप्त का पुत्र था बिंदुशार और अगला क्योशन है भारत के कौन से राजे में अधिक्तम संक्या में और्किड होते हैं तो आपके और वो भारत की शिक्किम राज्य में अधिक्टम शंक्या में होते हैं भारत में हरित क्रांती का जनक के सेह का जाता है तो नौर्मन बोर्लोग को भारत की हरित क्रांती का फादर आप ग्रीन रेवलुशन के जनक कहे जाते हैं भारत वर्ष में खरीब की फशल की कटाई वर्ष की माईनों में होती है तो खरीब की फशल है इसकी कटाई होती है आपके सितंबर अक्टूंबर में इसकी कटाई होती है जो की जुलाई मंत में ये बोई जाती है नैस्ट के उसने पेड़ों की कतारों के बीच में फशले उगाने को कहते हैं तो ये आपके तुंग्या सिस्टम ह पेडों की कतारों के बीच में फशले उगाने के जो सिस्टम है उसको तौंग्य प्रणाली के नाम से जाना जाता है हरित करांती का सरवादिक परभाव किस में कौन सी फशल में देखा गया है तो ये आपके गहूं वीहित में देखा गया है बारत में लाग का सबसे अधीक उतपादन कहां किया जाता है तो सबसे अधीक जो लाग के चूड़िया वगेरा बनती है तो इसका उतपादन होता है जारकंड राज्य में next question is bio fortification bio fortification क्या है तो ये होता है फर्ष लोग की पोश्टिकता की सवरधन की उत्पादन पत्ति फर्ष लोग की पोश्टिकता को बढ़ावा देने के लिए सवरधन करने के लिए एक breeding जो method है तो ये आपके होता है सबसे अधीक जो काम करते हैं लोग वो आपका चैतर है एग्री कल्चर शगंद खेती का सम्मंद किश से हैं तो शग्ण खेती का सम्मंद है मौजुदा भूमी के शग्ण उपयोग से उपज बढ़ाना और यह आपके सभी एकोनोमिक्स के क्योशने और इन में से पानी में वेगैनिक नाम आइकोर्णिया कैर्शी पीज है जो अब विशो के सबसे अधीक शमश्या उत्पन करने वाले जली खरपतवार है तो विशो के सबसे अधीक शमश्या उत्पन करने वाला जली खरपतवार है जिसका शाइज जो वेगैनिक नाम दे रखा है वो आईकोर्णि आईकोर्णिया कैर्शी पीज है तो उसका नाम है दोस्तों हाई सिंथ और नेक्स्ट है कि उत्री भारत के राज्यों में कपास की खेती कर्शी रितु के दोरान की जाती है तो खरीब की रितु के दोरान कपास की खेती की जाती है उत्र भारत में नेक्स्ट क्यों से नेक्स शुष्क भूमी कर्शी के लिए निमलिक्त मैंसे कौन सी फशल उप्युक्त है तो रागी की फशल है शुष्क भूमी कर्शी के लिए उप्युक्त फशल है खरीब कर्शु जो किर्शी जितु है ये तक होती है तो जो खरीब की यहां पे हो हुआ होती है और सितंबर में कटाई होती है मार्च में इसकी कटाई होती है जो की सर्द्यों के मौश्रम की है रभी जायद करशी की बात कर है तो यह अपरेल और जून अपरिल जून में जो होती में पाए जाता है Thorium, the beach, city, sands, of kerala, all rich in thorium है उसमें पाए जाता है और अगला क्योसन कि उत्री भार्त के राजियो में बाजरे की खेटी ये खरीब की जो फरसरे रितू आती है उसके वक्त की जाती है बाजरे की खेटी किये जाती है उत्री भारत में और अगला क्योशन है दक्षिन भारत का मैंचेस्टर के से कहते हैं तो कोईम टोर को दक्षिन भारत का मैंचेस्टर के नाम से जाना जाता है नेक्ष्ट क्योशन है निमन में से कौन सा छेतर कोईला भंडार में सबसे अधीक सम्रद है तो ये आपका दामोदर घाटी छेतर है और अगला क्योशन है खासी ट्राइबिस लाइव इन जो खासी जन जाती है ये आपके मेगाले में पाई जाती है नेक्ष्ट क्योशन है भारत की परवती रेल यहां पे हो जाएगा आपके पांच रेलवे लाइने है जिसे भारत के पहाड़ों में बनाया गया है भारत का पहला रेल विशुईदाले कहां खुलेगा तो ये आपके वडोदरा गुजरात में पर्थम रेल विशुईदाले नेक्ष्ट क्योशन है विशुईदाले के दौरा डिजाइन किया गया था इसको डिजाइन किया था फ्रेडरिक विलियम इस्टिवन्स ने किया था भारत में सरवादिक लंबा प्लेटफॉर्म है गोरकपूर गोरकपूर का प्लेटफॉर्म है सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म भारत की परवती रेल पांच रेलवे लाइने हैं जिसे भारत के पहाड़ों में बनाया गया है रिपीटेड है और नेक्ष्ट क्योशन ह राष्टी राजमारगों के विकास के लिए स्वरनिम चत्रबुज किसके दोराश शुरू की गई थी तो अटल बियारी वाजबे के दोराश विकास के लिए अगला क्योंस ने ग्रीन रेल कोरिडोर शुरू किया था हाली में वो कौन से राज़े ने किया था तो यह आपका तमील नाडू क्रेक्ट है भारत का सबसे लंबा राष्टी राजमारग कौन सा है तो भारत का सबसे लंबा आपका जो नेचनल हाईवे है वो है एनेच फॉर्टीफोर और यह जो आपका नेचनल हाईवे फॉर्टीफ आपके जो मार्ज नेटवक है उसमें इस्टित नहीं है तो चंडिकर शीटी यह नहीं है नैस्ट क्योंसने भारत का सबसे वेस्ट अंतराष्टी बंदर का कौन सा है तो इंटरनेशनल शीपोर्ट कौन सा है जो सबसे बीजी है तो मंबई पोर्ट आपका correct है यापे भारत को सबसे लंबी रेल सुरंग कौन सी है तो भारत की सबसे लंबी रेल सुरंग है वो है आपके पीर पंजाल अगला कि उसने भारत में अधिकान सवाय अड़ो का नाम दिया गया है तो पूरी तरशे जो sun energy, shoulder power है उस पर आधारित विमान पतन है वो आपका कोचिन अंतराष्ट विमान पतन यह आपकी केरला में है लिमिटेड केरला और कौन सा सहर सीमांदर की नई राजधनी होगी तो शीमांदरा की नई राजधनी आपकी अमरावती city होगी और दोस्तों यह सीमांदरा अंदर प्रदिश को बोला जाता है नेश्ट क्योशन है भारत का सरवादिक उन्चाई पर इस्तित हवायड़ा कौन सा है तो यह आपका लेह एरपोर्ट है सरवादिक उन्चाई पर उत्राखंड की राजधनी देहरादून है वेरीजी नेश्ट क्योशन यहापे देहरादून किसकी राजधनी है तो यह आपके उत्राखंड की है और इंटा नगर है ये किसकी राज़दानी है तो अरुनाचल परदेश की राज़दानी क्या है इटा नगर और अगला क्योसने भोपाल किसकी राज़दानी है तो भोपाल आपके MP की है मद्यपरदेश की पटना की राजधानी तो पटना है ये बियार की राजधानी है Capital of बियार इस पटना और अगले क्योशने पंजी किस की राजधानी है तो पंजीम है ये गोवा की है राइपूर किस भारती राजधान की राजधानी है किस भारती राजे की है तो 36 गट की राजदानी राइपूर है सिलवासा राजदानी है दादर और नगर हवेली की राजदानी है दोस्तों सिलवासा नेक्ष्ट के उसने रांची इस दा कैपिटल ओफ विच इंडियन स्टेट तो रांची ये आपके जहारखन की राजदानी है रांची और नेक्ष्ट के उसने है 36 गट की राजदानी क्या है तो 36 गट की यहाँ पे राइपूर है वो है 36 गट की राजदानी और तेलंगना राजे की राजदानी आपके हैदराबाद है अगला क्योसन है गंगा नगर की राजधानी तो गंगा नगर की सोरी गंधी नगर है ये आपके राजधानी है गुजरात की गंधी नगर इस दा कैपिटल सिटी ऑफ गुजरात और नेक्स्ट है कि सिमला किस भारती की राजधानी है हिमाचल परदेश की हैदराबाद ये तेलंगाना की है लखनव आपकी यूपी की है केंदर शासी तो लक्षदीफ है तो इसकी राजधानी कवरती है और नेक्स्ट के उसने पोर्ट बलेयर है ये अंडमान और निकोबार द्वीब शमू की राजधानी है भारत का कौन सा राज़े सोर उर्जा उत्पादन में अग्रणी है तो ये आपका राज़े है राजिस्थान सोर उर्जा जो उत्पादन में अग्रणी है सबसे आगे राजिस्थान नाइस्ट क्योशन है एक कैंदरिये लोग छेतर है जो क चेतर से शंबंदित है तो यह विदूत से शंबंदित है एंटीपीशी पब्लिक शेक्टर है आगला क्योशन भारत के सबसे बड़ी शोर शक्ति सेंथर कहां पर है तो यह आपके माहधापूर में है सबसे बड़ी शोर शक्ति शेंतर कौन सा उर्जा का विनिजिक स्रोत नहीं है तो कमर्शियल सोस कौन सा नहीं है उर्जा का तो इंदन है ये उर्जा का वानिजिक स्रोत नहीं है नेक्स्ट क्योसन है जल विदूत के अंदर में टरबाइन किससे चलती है तो पानी के फलो आफ वाटर से टरबाइन चलती है जल विदूत के अंदर में नेक्स्ट क्योसन है भारत में उर्जा उत्पादन के लिए निमन मैंसी कौन सा परमुक तच्चा पदार्थ है तो उर्जा उत्पदन के लिए कोईला आपका परमुक कच्चा पदर्थ है बोडो भासा मुखी रूप से किस राजे में बोली जाती है तो असम में बोली जाती है बोडो भासा और नेक्स्ट क्योशन नेपाली भासा मुकी रूप से किस राज्ये में बोली जाती है तो शिक्किम में आपके नेपाली भासा बोली जाती है दक्षिनी गंगोत्री ये क्या है तो अंटार्क टीका में इस्तित भारत का एक सोचालित इस्टेशन है दक्षिनी गंगोत्री और next question भारती महानगर में सबसे छोटा द्वीफ देश कौन सा है माल द्वीफ है भारती महानगर में महाशागर में तो ये हैं आपके आइसलेंड कंट्री इंडा इंडियन ओशियन वो है माल देव भारत में विजुद उत्पादन में सबसे बड़ी हिश्यदारी है आपके थर्मल एनरजी की है सबसे बड़ी हिश्यदारी आपके एलक्ट्रिक परिड्यूश करने में सबसे ज़्यदा जो योगदान है वो है थर्मल उर्जा का अगला के उसने भारत का दैनिक मोश्रम मांचितर कहां त्यार तथा छापा जाता है तो ये आपका जो डैली वेदर मेफ है ये पूरे में प्रिंट किया जाता है अगला के उसने हिमाचल परदेश में मनी करण में गरम धर्नों की प्राकरतिक उर्जा का सुरोध क्या है नहीड और नेक्ष्ट कोसको किसका परयोग करके उस्मिय विदुद पेदा कि जाती है तो कोईला प्राकरतिक गेस्ट पैक्र पानी और उत्तर से दक्षं की दिशा के करम में लिखिए तो यहाँ पर आपको लिखना है, सीटी का करम है, सहरों को उत्तर से दक्षिन की दिशा में, तो उत्तर में आपका ये हो जाएगा भूनिसर है, उसके बाद इस प्रकार आपको करम में लिखना है, उपर से नीचे के और जो भी सीटी है, उसके बाद आपका आजाएगा हैदराबाद, न कर्शी कमांद छेतर कितने हेक्टर तक होता है तो लगू सिंचाई प्रियोजनाओ का कर्शी जो छेतर होता है कल्चरल कमांड एरिया यह आपके होता है दो जार हेक्टर तक लगू सिंचाई प्रियोजनाओ का एरिया जो होता है रेंज है इसकी दो जार हेक्टर भारत में सब सबसे लंबा शमुदर तट कौन सा है तो मरीना बीच है जो कि भारत का सबसे लंबा सी बीच है मरीना बीच और किस देश में सरवाधिक शंक्या में ट्यूब वेल्स पाई गई है तो भारत में सबसे अधिक ट्यूब वेल्स है किस राजी में मैंग्रोव वनका सबसे अधिक छेतर है तो पच्छी मंगाल में मैंग्रोव वनका सबसे अधिक चेतर है कौन सा चेतर ऐसा है जहां पर भुकम पाने की संभावना सब से अधीक है तो गंगा ब्रहम पुतर वेली चेतर है जहां पर भुकम पाने की संभावना शब से ज्यादा है very important question नरमदा जल विभाद नियाधी करण का किन राजियों के भी इच जल के बंटवारे का सुल जाने के लिए गठन किया गया है तो नरमदा जल विभाद जो आपके नियाधी करण है ये गुजरात महाराष्टर राजिस्तान और महध्य पर्देश के भी इ आपके निताल उत्राकंड में है जो की भारत में शीतोष्ण कटीबंदी वन अनुसंधान के अंदर काँ पर है तो शीतोष्ण कटीबंदी वन अनुसंधान के अंदर आपकी सिमला में है भारत में कौन से सहर को महलो का सहर के नाम से भी जना जाता है city of places आपका ये कॉलकता हो जाएगा और भारत में पच्छी मी तट के उत्री भाग को क्या कहा जाता है तो भारत का जो पच्छी मी तट है और उसके उत्री भाग को कहा जाता है कौंकन कौंकन तट बोला जाता है बोने रूप में रक्षों के समर्धन को कहते हैं बोनसाई बोने रूप के जो रक्ष है उनके समर्धन को बोनसाई बोला जाता है अगला क्योसने गरीबी रेखा के निजले जो इसतर के गरामिन परिवारों को बिजली देना है आपकी गुटीर जोती युजना और भारत में कर्शन क्रांती उत्पात के वी निर्मान से संबंदित थे तो कच्चा पेट्रोलियम जो भारत में प्लैक रिवोलुशन हुआ था उसका मैन M था crude petroleum कच्चा petroleum से संबन्दित थी वो और भारत में निमलिकित इस्तानों में से अब पत्तिये offshore petroleum भंडार कहा है तो offshore जो आपकी petroleum भंडार है वो कहां पर है मुंबोई हाई में है और भारत में जयाव भोगोलिक छेतर की संक्या total 10 भारत में बायो जियोग्राफिकल जोन से और next question है ITC Limited is a headquarter in तो ITC Limited का मुख्याले आपके कॉलकता में है और रामेश्वरम सेहर किस राजे में है तो रामेश्वरम सेहर है या आपके तमील नाडू में है और next question ये आपके अरशास्तर का है कैलकुलेशन वाला question है और अगला question है question है कि आपके trickle down theory है जो trickle down theory है नीमलिकितमे से किस पर आर्थिक वर्दी के प्रभाव को नजर अन्दाज करती है तो वित्तरण के आर्थिक वर्दी के परभाव को नजर इंदाज करती है ट्रीकल डाउन थियोरी और अगला क्योंसने ये भी कैलकुलेटिव है इसको मैं कैलकुलेटिव को स्कीप कर रहा हूं ये प्राइज फ्लोर तो एक मुल्य तल है एक न्यूंतम वहिद मुल्य है एक प्रा क्योंसने ये शमश्टी अर्थ जो आपकी एकोनोमिक्स है अर्षास्तर है तो शमश्टी अर्षास्तर किस से सम्मंदित है तो शर्कूलर फ्लो आप इंकम से सम्मंदित है आपको मैक्रो एकोनोमिक्स मुल्य में वर्दिशे क्या होता है तो उपभूगता अधिशेश में व वबस्तों से प्राप्त संतुष्टी के समान इस तरको मेजर करता है अगला है कि टमाटर की कीमत में वर्दी के वज़से क्या होगा तो टमाटरों के आपूर्ती में बढ़त हो जाएगी शुक्षम अर शास्तर के साथ संबन्दित है तो माईक्रोज जो आपके एकॉनोमिक्स है उससे साथ कौन सा वयान है वो संबन्दित है तो वहाँ पर आपशन में था आपके प्राइवेट स्कूलों में अधिक फिर्श के कारण आपके जो पब्लिक स्कूलों हैं वहां पर दाखिला में वर्दी हो जाएगी बजचत आयराशी का वह भाग हैं तो बजचत है वो आयराशी का वह भाग हैं जिसे उपभुगता पर खर्च नहीं किया जाता है नेक्स्ट के उसने आपके मुले हास किसके मुले की हानी हैं तो ये आपका यंतरशमू है मशीनरी के जो आपसन में था next question ने macro economics है जो वरहत अर्शास्तर है सब्ध का परियोग किस ने किया था तो इसका परियोग किया था रागनेर न्यूकस ने किया था macro economics शब्ध है इसका परियोग रागनेर न्यूकस ने किया था महात्मा गांदी की राम राज्य की संकल्पना क्या थी तो राम राजे की जो मात्मा गांदी की संकल्पना है वो राजे विहिन समाज की है स्टेट लेस सोशाइटी Next question नीमलिकत में से कौन सी राष्ट्य आई के आकलन की पदती नहीं है तो यह आपके मैट्रिक्स मेथड है यह राष्ट्य आई के आकलन की मेथड जो पदती है वो नहीं है श्यूक्त शेतर की संकल्पना में किसके बीच सयोग अवश्यक होता है तो नैस्तल इंकम है इस कंपाइल्ड वाई केंदरिय शांख्य की शंक्ठन के दोरा राष्ट्य आई का संकलन किया जाता है अगला क्योंसने है HDI है यह किन तीन चेतरों में विकास का मापक है तो श्वास्ति शिक्षा और आमधनी इन तीनों चेतरों के विकास है उसका मापक क्या है HDI है Health Education and Income और नैस्ट क्योंसने बेकवार्ड डेंडिंग सप्लाई करव जो आपका बेकवार्ड डेंडिंग सप्लाई करव है यह कौन से बाजार से सम्मन्द रखता है तो लेबर जो लेबर मारकेट है उससे सम्मन्द रखता है बेकवार्ड डेंडिंग सप्लाई करव अगला कि उसने राष्टे आई के लिए किसका अधिक्तम योगदान रहता है तो शेवा सर्विशेज का सबसे अधिक योगदान रहता है कॉंट्रिब्यूशन का नैस्नल इंकम के लिए अगला कि उसने गॉल्डन हैंड शेक योजना है ये किस योजना का एक और अन्य नाम है तो ये आपके स्विजशिक शेवानी वर्त योजना का अन्य नाम है अगला कि उसने which of the following is a treasury activity तो trading आपके एक तिर्थिक किरिया कलाफ है next है कि GDP जो इंडेक्स है सूचकांग है इसके 36 वार वित्रण से किसका मापन किया जा सकता है तो देश के आर्थिक विकास का मापन किया जाता है GDP इंडेक्स से आर्थिक विकास का जो पैरामिटर है वो कौन सा है तो आर्थिक विकास का which is the parameter for the economic development तो प्रति-व्यक्ति मोद्रिक आय है आर्थिक विकास का पैरामिटर अगला कियोसन है एकात्मक सरकार में समस्त ताकत किसके हाथ में होती है तो एकात्मक सरकार है उसमें समत जो सारी ताकत होती है वो कैंदरिये सरकार के पास में होती है किस परकार का विदेशी प्रत्यक्ष निवेश शुरुक्षित माना जाता है तो वो आपका portfolio investment है शुरुक्षित माना जाता है बाजार अर्थ व्यवस्ता वह होती है जो सरकारी नींतरंशे मुक्त है नेक्स्ट क्यों सने भारत में करमचारियों हेतु महंगाई भत्ता तै करने का आदार है उपभोगता मुले करमचारियों हेतु महंगाई भत्ता है जिसे आप डिये बोलते हो डियर नेस एलाउंस है उसको तै किया जाता है नेक्स्ट क्यों सने कि उद्ध्यो करमयों के लिए उपभोगता मुले सूचकांग संख्या निमन में से कौन परतिपादित करता है तो ये लेबर ब्यूरो करता है उपभोगता मुले सूचकांग संख्या है अगला के उसने किसी देश में आई का पुन्दर वित्रण किस परकार किया जा सकता है तो progressive taxation combined with progressive expenditure यानि उत्रोतर कराधान और शाथ में उत्रोतर वे तो किसी भी देश में आई का पुन्दर वित्रण है वो इस टाइप से आपका होगा अगला के उसने भारती अर्थवेवस्ता का वैस्वी करण क्या परदर्शित करता है तो ये दूसरे देशों के साथ आर्थिक संबन में कम से कम हस्त शेप करना ये आपका परदर्शित करता है जो तिरतिय ट्रस्टरी शेक्टर है इसमें क्या सामिल है तो तिरतिय चेतर में शेक्टर में आपका बैंकिंग है ये वाला फिल्ड है अर्थवयोस्ता की मूल शमश्या क्या है वैसिक प्रोब्लम औप एन एकोनोमी एज तो ये है कि क्या कैसे और किसके लिए उत्पादन के बारे में निर्णे करना ये आपके अर्थवयोस्ता की मुख्ये शमश्या है भारत में आर्थिक सर्वेक्षन सरकारी इस्टार पर परती वर्ष कौन प्रकाशित करता है तो वित मंत्राले भारत में आर्थिक सर्वेक्षन है ये सरकारी इस्टार पर परती वर्ष है वित मंत्राले प्रकाशित करता है next question है micro economics deal with जो आपके micro अर्शास्तर है सुक्षम अर्शास्तर का सम्मन्द किससे हैं तो मांग की तरह एक ही आर्थिक चर का निर्णे लेना the decision making of a single economic variable like demand next question जुलाई 2014 में UNDP दोराद जारी मानो विकास रिपोर्ट के according मानो विकास उची में जिसमें 187 देश्वा में सम्मिलित किया गया था तो भारत की ranking क्या है 2014 के according भारत की 135 वी rank है मानो विकास सुचकंग में next question है जिसका answer है राष्ट्रिय बचत प्रमान पत्तर भार सरकार का एक बचत मांड है जिसे भारत में मुख्य तोर्शे छोटी बचत और आएकर बचत निवेस के लिए प्रियोग किया जाता है अगला क्योंस ने लाइसेज फैयर परणाली है जो लाइसेज फैयर सिस्टम है इसकी क्या एक विशेष्टा है तो बाजार के कारक अत्याधीक होते हैं तो market forces are highly regulated अगला क्योंस ने कि अर्थ सास्तर मानता है तो economics assumes that लोगों की इच्छाएं सिमित होती है लेकिन संसादन सिमित होती है ऐसा economics का मानना है अगला क्योंस ने कि किसी देश में उत्पादन किये गए संपुन शामान और शेवाओं का मुल्य उसका ये कहलाएगा शकल घरेलू उत्पादन कहलाता है gross domestic product नेस्ट है कि GNP जो gross national product is equal to शकल राष्टे उत्पाद है ये किसके बराब का आई होती है जो net factor income होती है जो विदेशों से प्राप्त होती है प्लस gross domestic product है इन दोनों का योग होता है आपकी gross national product शकल राजकोशी घाटा किसके equal है तो शकल राजकोशी घाटा है या आपके एक तो net boring at home जो net boring है घरेलू रेंड गरन है प्लस आपके भारती रिजरु बै ये सबी आपके सकल राजकोशी घाटे के equal है अगला क्योशन है कि प्रात्मिक्ताओं की एक दिश्टता ये दर्शाती है कि उदासीनता वक्र है जो आपका indifference sloth है ये नीचे की और जुका हुआ है प्रात्मिक्ताओं की जो monotensity और preference है ये आपके दर्शाती है कि उदासीन प्रात्मिक्ता वक्र नीचे की और जुका हुआ है अगला क्योशन है जिसमें ये है कि net national product at market price में से आपको माइनस करना है इंडारेक्ट टेक्स माइनस करना है ये कोश्टक में राएगा और सब साइट से ये दोनों माइनस करनी है तो ये equal हो जाएगा आपके national income के अगला ह है कि personal disposable income जो व्यक्तिगत प्रायोजी आई है वो आपके equal होती है personal income minus personal tax payment minus non tax payment के equal होती है अगला है कि net national product at market price में से आपको माइनस net indirect tax करना है तो ये आपके equal आ जाएगा net national product at factor cost के equal हो जाएगा और अगले question में आपको national income minus undistributed profit minus net interest payment made by household minus corporate tax plus transfer payment to the household from the government and firms ये आपके equal हो जाएगा personal income के और next है कि लोरेंज वक्र क्या दर्शाता है तो लोरेंज कर्व है ये आपके आई वित्रण को दर्शाता है भारत में चुपी बेरोजगारी मुख्य रूप से के सचेतर में है तो चुपी होई बेरोजगारी है आपकी किर्शी चेतर में नियूनतम मजदूरी के लिए निमन में से कौन सा स्टेटमेंट आपका गलत था जहां पर ये था कि ये मिनिममम वेज लो बेनिफिट्स और अनिस्किल्ड वक्र तो ये वाला आपका गलत है कि एक नियूनतम वेतन नियम सभी अकुशल सर्मिकों को लाब पहुंचाएगा ये आपके कोई यहां पर स्टे कौन रोजगार का इस्तर हो जाएगा और अगला यहां पर क्योशन आ गया है कि ऐसी कौन सी बेरोजगारी है जो लोगों दोरा एक काम को छोड़कर दूसरे काम में जाने की प्रकरिया में होने की वज़स से किसी भी अर्थवयोस्ता में मौजूद होती है तो उसे बोलते ह दोस्तों परती रोधात्मिक बेरोजगारी यहीं फ्रिक्सनल अनेम्प्लोईमेंट होती है नेक्स्ट क्योशन वह बेरोजगारी जो वर्ष के कुछ निशित समय में बनाई जाती है जब माल और शेवाओं की मांग सामाने की तुलना में कम होती है तो वो आपके हो जाएग माश्मी बेरोजगारी अगले क्यों सने विमारू में एम किस राजे को दर्शाता है तो विमारू में आपका एम इस्टेंड करता है महादयपरदेश में नेक्लच करटी तह बढ़ती है जब व्योशाहिक कतिविदी में एक सामनिय मंदी होती है तो उसे चक्रिय बेरोजग सब्सक्राइब करशिकारियों में सलंगन है और वे वस्तु जिनकी कीमत बढ़ने पर खपत बढ़ जाती हैं उसे कहती है आपकी Giffin Goods वे वस्तु ए जिनकी कीमत बढ़ने पर उसकी खपत बढ़ जाती है डैटस कॉल giffin goods और अगला क्योंचन है अर्थ शास्त्र और श्वेक्ति को बेरुज़्जार के रूप में परिभाशित करती है जिसे आधा जिसे आधा दिन में एक घंटे का काम भी नहीं मिलता है उसे एकोनोमिस्ट है जो अर्थ शास्त्री है वो बेरोजगार के रूप में परिभाशित करते हैं और नेश्ट क्योसन क्योसन है कि वह माल जिसकी मांग उसकी मुल्य के अनुपातिक होती है उसे कहा जाता है विलावशिता वस्तू वेबलेन गुड्स कहा जाता है वहमाल जिसकी मांग उसकी मुल्य के अनुपातिक होती है यहाँ पे कुछ क्योशन मेंने इश्कीप किये है क्योंकि वो आपके नुमरिकल बहस पे क्योशन ते आप देख सकते हो और जो की वीडियो लेंटी हो जागे यहाँ पे क्योशन यह है कि मांग का कानून कहता है तो मांग का कानून कहता है यदि एक वस्तू की कीमत बढ़ जाती है तो उस वस्तू की मांग की गई मात्रा में कमी हो जाती है अगला क्योशन है इन मेंसे कौन एक वस्तू की मांग में वर्दी का कारण होता है जो उत्पादन के गटक है उसकी मांग क्या कहलाएगी तो वो आपके ड्राइवड डेमांड हो जाएगी वैसे यहापे दिया गए किसी वस्तु की मांग तो एक परत्यक्ष मांग है और किन्तु जो उत्पादन के गटक की मांग है वो आपके ड्राइवड डेमांड यानि व् परदी करने के कान वस्तू के संतुलन कीमत में यह हो जाएगी आपके बढ़त हो जाएगी और संतुलन मात्रा में भी बढ़त हो जाएगी दोनों ही आपके increase हो जाएंगे next कियों सने मांग का नियम इस अवधारना पर आधारित है कि लोग माल की कीमत घटने के साथ माल की खरीदी अधीक करें ये आपका होता है और next है कि नियमन कोटी की वस्तू वह वस्तू है जिसकी मातरा की मांग उस समय कम हो जाती है जब भोगता आए बढ़ जाती है तो वो आपके inferior goals की केटेगरी में आ जाती है नियमन मैंसे कौन सा कोफी के लिए मांग में वर्दी होने का कारण होगा तो चाय की कीमत में वर्दी होती है वो आपके कोफी के मांग का कारण बन जाएगा और अगला क्योसने कि सक्कर का बाजार संतुलन में है यदि शकर की आपूर्ती बढ़ती है तो जैसा कि आपूर्ती यानि सप्लाई बढ़ती है शकर की तो शकर की संतुलन कीमत है ये घटेगी और आपके संतुलन मात्रा बढ़ेगी तो एक आपके संतुलन कीमत तो डिक्रीज होगी लेकिन संतुलन जो मात्रा है वो इंक्रीज होगी अगला क्योशन है बजट शैट उन सभी बंडलों का संग्र है जिसे उपभोगता विधिमान बाजार कीमतों पर अपनी आएसे खरीद शक्ता है तो यह आपका बजट हो जाएगा रिक्तिस्तान में ससी जेई का क्योशन है और यदि माल ए और जैड पूरक है तो माल जैड की कीमत में वर्दी होने के प्रिणाम सरूप तो यह हो जाएगा वस्तू ए के लिए मांग में वर्दी हो जाएगी नैश्ट क्योशन है जो आपका डिमांड करव है मांग वकर है वो यह दर्शाता है कि जब किसी वस्तू की कीमत बढ़ती है वैसे ही उस वस्तू की मांग में कमी आजाएगी जब किसी वस्तू की कीमत बढ़ेगी तो उसकी मांग में कमी हो जाएगी यह आपका डिमांड कर जो एक पूरी तरह से प्रतिस्परदा फ्रम का सामना कर रहा है तो यह आपका हो जाव है पूरी तरह से लुचदार है परफेक्टली लास्टिक है मांग बक्र आर्थिक संतुलन यानि एकोनोमिक एक्विल वीरियम यह आपके इसमें होता है मांग आपूर्ति के बराबर होती है आर्थिक संतुलन में मांग है या आपूर्ति के बराबर हो जाएगी और अगला है यह दि ए और बी वस्तुएं इस्थानापन की जाती है तो वस्तुबी की कीमत में होने वाली कमी क्या होगी तो वस्तुएं के लिए मांग में कमी हो जाएगी डिक्रीजेज डिमांड ओफ गुड ए नैस्ट क्योशन अंधीमान वक्र इन डिफ्रेंस जो करू है आपका उसमें सभी बिंदूओं का वह बिंदूपत है जो उन बंदलों को परदर्शित करते हैं जिसके बीच उपभोगता तटस्त है अगला क्योशन है ऐसी रेखा जिसमें सभी बंदल सामिल हो और जिसकी कीमत उपभोगता की आई के बिलकुल बराबर हो वह रेखा आपके कैलाईगी बजट कैलाईगी नैस्ट क्योशन जिस बिंदूपर बजट रेखा तो ये हो जाएगा आपके इन डिफरेंस वकर को इसपर्श करती हैं वही उपभोगता का आपके कंजीूमर ओप्टीमम हो जाएगा वही इश्टतम होगा नैस्ट क्योशन है भारत में राजकोश ये नीती कौन ते करता है वित मंत्राले के दोरा भारत में राजकोशी नीती तैक की जाती हैं किसी हित्बद गुट यानि जो आपका important function of interest group तो हित्बद गुट का सबसे महतपुन कारे क्या होता है तो अपनी पसंद के अनुसार सरकारी नीतियों में प्रिवर्तन भारत में वित्य नीती का प्रमुकुद्रिश्य कौन सा नहीं है तो वहाँ पर आपके option में था अर्थ व्यवस्ता में त्रलता बढ़ाना ये वित्य नीती का प्रमुकुद्रिश्य नहीं है वर्ट इस मुद्रा तो मुद्रा क्या है दोस्तों मुद्रा है विकास और पुन्र वित एजेंसी डवलप्मेंट एंड रेफाइंस एजेंसी है मुद्रा परधान मंत्री मुद्रा योजना ये नरंदर मोदी के नतरतों में गोशना की गई थी परधान मंत्री जंधन योजना क्या है देश में वित्य समावेश को बढ़ावा देना और नैस्ट क्योशन है ओक्ट्रोई ओक क्या असर होगा जो सरकार है बजट घारते के वित पोशन के लिए उधार ले रहे हैं तो इसका असर होगा ब्याज दरौपर उपर की और दबाव डाला जाएगा अगला क्योशन निमल्लिकट मेंसे कौन सा उपाई एक राष्ट की समपती में वर्दी नहीं करेगा तो शब सीडी के रूप में करोगा पुन्र वित्रन करके यह वर्दी नहीं करेगा राष्ट की समपती में अगला क्योशन है ग्रोस फिशिकल डिप्सिट है ये किसके एकवल हो जाएगा ये शकल राजकोशी गाटा है बराबर हो जाएगा कोलर वे जो टोटल आपका एक्सपेंडिचर है उसमें से आपको माइनिस करना है राजसो प्राप्तिया प्लस गैर रेंड से सरजित पुंजीकत प्राप्तिया इन दोनों का योग करके आपको कोल वे मैसे माइनिस करना होगा जो कि आपके शकल राजकोशी गाटे के एकवल हो होती डिस एप्रूवल औफ पोलिशी कट और नेस्ट के उसने कि भारत में निमन में से कौन सा कर राजी सरकार दोरा वश्रुला जाता है तो एक्साइज ड्यूटी ओन लिक्योर जो सराव पर आपका री टेक्स है वो राजी सरकार दोरा वश्रुला जाता है और नेस्ट है अब आप ऐसी क्या पढ़नाली को क्या कहेंगे जो टेक्स सिस्टम है जिसमें निर्धन वरक पर धनी वरक की अपेक्सा अधीक कर लगया जाता है तो यह आपके हो जाएगी रीग्रेसिव टेक्स यह आपके पश्व गामी कर हो जाएगा जिसमें निर्धन वरक पर जो धनी वरक के आपक्सा ज्यादा टेक्स वसुला जाता है और अगला है कि कौन सा कर केवल राजी सरकार दोरा लगया जाता है तो एंटर्टैन्मेंट टेक्स है कि वह राजी सरकार लगाती है पैत्रक संपती पर जो कर लगया जाता है उसे कहते हैं जाइदाद कर जो एस्टेट ड्यूटी होती है तो आपकी पैत्रक संपती पर लगया जाता है सेन्वेट किस से संबंदित है तो एक्साइज ड्यूटी उत्पास सुलक से संब तो प्रागामी जो कर प्रणाली है तो वो भारत में आर्थिक विश्रम्ता को कम करने में नाइश्ट क्योसन है अँड़ेक्ष कर का मुख्यरूप से प्रभाव संसरे पर परता है तो असा और कम क्योसन है कि करौ का समुझे कैंधिरीय सरकार से शम्मंद में है तो उत्पात कर शीमा सुलक आए कर ये सबी आपके Central Government से सम्मंद इते शीमा सुलक निमले के सरकार की नीतियों में से किसका एक शाधन है तो शीमा सुलक आपके राजकोश ये इसका शाधन हो जाएगा कौन सा कर के अंदर दोरा लगया जाता है और राज्यों के साथ नहीं बाटा जाता है तो ये आपके निगम कर है Next question है In India, all of the following are sources for government revenue expected तो anti-dumping duty को छोड़ कर बाकि सभी sources government को revenue प्राप्त होता है जो कि option में था आपके anti-dumping duty अगला कि उसने which of the following is a direct tax जो की आपका wealth tax है एक प्रकार से प्रत्यक्ष कर का उधारन है Next कि उसने मुल्य वर्दित कर को किस पर लागू किया जाता है तो ये मुल्य पर लागू किया जाता है निमलिक्त में से कौन सा statement आपके correct है तो यहाँ पर आपका एक statement था कि परती कई कर लगाने पर फरम की पूर्ती वक्रबाई और shift हो जाता है Next कि उसने भारती रिजरू बैंक का राष्ट्री करण किस वर्ष किया गया था तो आर्बियाई का राष्ट्री करण हुआ था आपके 1969 में बैंक किस पर ब्याज अर्जित करते हैं तो यह लौन पर ब्याज अर्जित करते हैं बैंक्स और next question है मुद्रा बैंक किसकी सहायता के लिए शुरू की गई है लगू कारोबार इस आपके small business के लिए मुद्रा बैंक शुरू की गई है विच अप दिज इस नॉट एन इंडियन बैंक तो आपका यहाँ पे एक बैंक था एज एश बीसी बैंक है जो कि आपका भारती बैंक नहीं है वानी जी बैंक निमलिकित में से किस प्रात्मिकता छेतर को रिंड देते हैं तो जो आपके कमर्शिल बैंक है वो कर्षी लगू द्योग और कमजोर तबके के लिए लौन देते हैं अगला क्योंसने सेडियूल्ड बैंक एजे बैंक विच जो आपके सेडियूल्ड बैंक होते हैं भारतिय रिजरू बैंक की दूसरी अनुसुची में सामिल होते हैं इंक्लूडेड इन दा सेडियूल आप आर्बियाई नैस्ट के उसने भारतिय रिजरू बैंक वानिजिक बैंकों को जिस पर अलपकालिक रिन देता है उसे कहते है रेपो रेट जो आर्बियाई दोरा अन्य बैंकों को रिन दिया जाता है अलपकालिक उसे रेपो रेट के आधार पर दिया जाता है आर्बियाई का मुख्याले आपके मुंबई में है और next question ने कि बैंक में ओमडश मैन की क्या भूमिका होती है तो बैंक में ओमडश मैन की जो भूमिका होती है वो ग्रहकों की शिकायतों का उतकरष्ट तोर पर दृत निवारण करना होता है और next question ने कि NBFI जो Non-Banking Financial Institute है में कौन निम लिखते नहीं है तो बैंक आप जो आपका इंडिया है वो नहीं है BUI और अगला question है छहात्त क्शेत्रिय ग्रामिन विकास मैंक किसके दौरा प्रयोजित होते है तो यह आपके राष्टी क्रत वानिजिक मैंक है इनके दौरा प्रयोजित होते है जो भीक्षेत्रिय ग्रामिन बैंक होते है next question है भारती मुद्रा का नया पर्तिक चिन किसने डिजाइन किया था तो भारती जो मुद्रा का नया पर्तिक चिन है वो उद्रिक कुमार ने डिजाइन किया था काफी important question है अगला question है आईटी में outgoing acknowledgement को अइस्ताई रूप से देर से भेजने की तकनिक को कहा जाता है पिगई बैंकिंग और अगला क्योशन है कि SLR का फुल फॉर्म क्या होता है जो कि आपका SLR का निर्दारन भारती रिजरु बैंक के दोरा किया जाता है इसकी फुल फॉर्म होती है इस्टेज्वरी लिक्विडिटी रेशियो और नेक्स्ट क्योशन यहां पे कौन सी संस्ता भारत में अंतिम उधार दाता के उपाई यानि लेंडर ओफ दर लास्ट रिसॉर्ट के रूप में कारे करती है तो वह आपके संस्ता हो जाएगी यहां पे भारती रिजरु बैंक न और बैंक जमा की रूप में धारितमद्रा के रेशियो को क्याहका जाता है तो यहां पर पूछा गया है तो यहां पर प्लिक डिपोजिट ऑप धर आक़ा जो case register होता है case register अनुपात के अनुसार बैंकों को अपनी जमारासी का एक अंसर register बैंक के पास रखना होता है next question है व्यवशाइक बैंक का अपनी कुल जमा का जो अनुपात आरक्षित निद्यों के रूप में रखते हैं उसे कौन सा अनुपात का जाता है तो यह आपका case register कालाता है आरक्षित नकद next question है एक ऐसी अवदी जब अर्थ व्यवश्ता की कीमतों में बढ़ोतरी होती है और उसके साथ अर्थ व्यवश्ता की गती वीदियों में कमी आती है तो यह आपका हो जाएगा stage inflation हो जाएगा मुद्रा इस्पिती जनित मंदी कहलाती है next question है मोद्रिक नीती का मुख्य उधिश्य क्या है तो मोद्रिक नीती का मुख्य उधिश्य है मुल्य इस्तिर्था के साथ आर्थिक विकास को प्रोतरशाहित करना अगला question है stock exchange पर इन में से क्या होता है तो stock exchange पर आपका हो जाएगा परती भूतियां खरीदी और बेची ज कारेवाई से क्या ताप्रे है open market operation refer to तो भारतिय रिजुर बैंक दोरा सरकारी परतिभूतियों की खरीद और बिक्री हो जाएगा खुला बाजार कारेवाई से ताप्रे अगला question है यदि नक्ती जमा का अनुपात घटता है तो करजे का निर्मान आपके बढ़ जाएगा य और next question है वित्य नीती नहीं है तो खुला बाजार operation यह एक वित्य नीती नहीं है एक मंदी के दोरान वाच्छमता से कम उप्योग होगा और कौन सा नियम यह कहता है कि बुरा पैशा संचरण में अच्छा पैशा बराबर करता है तो यहाँ पर दिया गया है कि bad money drives good money out of circulation तो use its currency यदि कोई देश अपनी मुद्रा का अव मुल्यन करती है तो उसके निरियात शस्ता तथा आयात है वो महंगा हो जाता है नैस्ट कि उसने भारत में निमलिक्त में से कौन बीमा कारोबार को निंत्रित करता है तो आई आर लिये है यह आपके insurance business को कंट्रोल करता है और अ संबंद में मुद्रा के मुल्य के घटाव को का जाता है अव मुल्यन जो आपकी मुद्रा के मुल्य के घटाव है उसको अव मुल्यन बोला जाता है जो कि विदेशी संद्र मुद्रा के संबंद में मुद्रा के मुल्य के घटाव को का जाता है next question है सन 2015 में एक देश में ब्याज की जो आपके मामूली दर होती है वो 5.5% है तो ये जो आपकी nominal rate of interest है 5.5% है और उस समय मुद्रा स्पिती की दर थी वो आपकी inflation rate थी 2.5% तो 2015 में अश्ली ब्याज दर आपको पूचा है तो real rate of interest हो जाएगी आपके एक तो यहाँ पर nominal rate of interest में से आपको minus करना होगा जो inflation rate of interest है 2.5% है तो ये हो जाएगी आपके 3.0% next question है कौन सा वक्र बेरोजगारी और मुद्रा स्पिती दर के सम्मन्द को परतिलोमित करता है तो जो inverse relationship होता है मुद्रा स्पिती दर का वह आपका वक्र होता है फिलिप्श कर वह काफी important question है next question है मुद्रा स्पिती कब होती है तो शमे के साथ उत्पादन में जो सामने वर्दी होती है उस case में आपके मुद्रा स्पिती होती है और नाम मातर पैसे की आपूर्थी के विकास दर में हुई वर्दी का परिणाम है मुद्रा स्पिती की कम दर okay next question है यदि पैसे की आपूर्थी की वरदी वास्पिक GDP विकास दर की तुलना में तेज है तो इसका परिणाम हो जाएगा आपके मुद्रा SPT हो जाएगा इसका प्रिणाम और अगला क्योसर ने इसमें दिया गया है कि वर्ष 2015 में एक देश में ब्याज की जो रियल रेट थी वो आपके 6 परतिशत थी और उस समय आपके जो मुद्रा SPT की दर 3 परतिशत है तो नोमिनल रेट क्या होगी 2015 में तो इससे पहले बाले एक योसर में मैंने आपको बताया था जो आपके रियल रेट होती है वो बराबर किसके होती है वो यहाँ पे एकवल होती है आपके nominal rate माइनस आपके मुद्रा SPT के inflation के बराबर होती हैं तो यहाँ पर आपको nominal rate पूछा है तो real rate प्लस आपके मुद्रा SPT हो जाएगा इदर जाएगा तो यह प्लस हो जाएगा माइनस तो real कितनी एच्छा परतिशत और मुद्रा SPT तो 9% आपके हो जाएगी nominal rate और अगला क्योशन है की पैसे की आप पूर्ती की दर में एक परतिशत की वर्दी से लंबे समय में मेहगाई दर में कितनी वर्दी होगी तो वो भी आपके एक परतिशत होगी मुद्रा SPT जनित मंदी और समय मुझूद होती है जब मुल्य सूचकांग में वर्दी लेकिन उत्पादन कम हो जाता है दोस्तों उपर कुछ क्योशन स्कीप किये गए हैं जो कि आपके कैलकुलेटिव वैसिस पे थे अगला क्योशन है कि किसका कमोडिटिव आजार में वैपारत नहीं किया जाएगा मुद्रा का और एक वस्तों समय इस्थित आपके संतुलन में होगी उस समय वस्तों की स्थति जब वह एक समान विएक से चलती रही आंत्रिक वैपार किससे संबंदित है टो यह शेर मारकेट से संबंदित है इंसीडर ट्रेडिंग नेश्ट क्योसन है कि कौन सी योजना वर्तमान सरकार है जो NDA की उसकी नहीं है तो ये आयूश योजना है प्रधार मंद्री की उजुला योजना किस से समंदित है तो शामाजिक रूप छे जो पिछड़े वरग है उनको LPG गैस का वितरन करना आपकी उजुला योजना है अगला क्योसने संकल्प प्रियोजना किस प्रियोजन से आरम की गई थी तो संकल्प जो योजना है यह आपके एड से समाप्त करने के लिए प्रारम की गई थी नेश्ट है स्वन जैनती रोजगार योजना का मुख्य उधिश ये किस प्रकार के रोजगार के प्रस्तावित किया था तो यहां पर आपका सईजवाब हो जाएगा राज कृष्णा ने किया था हिंदू रेट उप ग्रॉथ शब्त का पर्ती जो प्रस्तावित किया था अगला है किश राज की सरकार ने ग्रामों में सारुजनिक सुईधावं में सुधार लाने के उद्देशे से स्मार्ट विलेज प्रोंग्रम को शुरू किया है तो Image गुज़राज सुरू किया गया है मन्द्रेगा के अंत्रिकत किशी ग्रामिन निर्धन वैक्ति को अधिक्तम कितने दिन का रोजगार मिल सकता है तो शौ दिन का रोजगार है यहाँ पर भारत में मिशन इंद्र धनूश अभ्यान किसे से जुड़ा हुआ है तो बच्चों के टीका कान से जुड़ा हुआ यह अभ्यान है बारवी पंच वर्षी योजना का कारेकाल क्या है तो 2012 से 2017 है बारवी पंच वर्षी योजना का कारेकाल किसी भारती राजे की जीडीपी सबसे अधीक है तो कौन से भारती राजे की GDP अधीक है, महाराष्टर की GDP अधीक है यापर, स्वन्ट जैनती, ग्राम, सरोजगार, योजना, पुन्दर, गटी तोकर, अब क्या हो गई है, अब ये हो गई है दोस्तों, राष्टी ग्रामीन, आजीवी का मिशन, नेश्ट क्यों सने भारत में पर्थम, पंच वर्षी योजना का प्रारम कब हुआ था, अगला क्योंस ने, BSE, सेंसेक्स का गठन कमपनियों से मिलकर हुआ है, तो BSE, सेंसेक्स का गठन हुआ है, तीस कमपनियों से मिलकर, और नेश्ट है कि भारत में लिंगान उपात की गणना कैसे की जाती है, तो पर भारत में जन संक्या वर्दी की क्या विशेष्टा है तो जनम दर वर्दी किन्तु मर्तिव दर में कमी है यही आपकी जन संक्या वर्दी की विशेष्टा है और नेश्ट क्यों सने निमनलेकित राजियों में से किसकी साखसरता दर है वो सबसे अधीक है तो वैसे दोस्तों option में मेजुरम था बागी कैरला और लक्षदीप नहीं थे इसके अक्रोडिंग वो करेक्ट था लेकिन मैं पीडिएप में इसको करेक्ट कर दोगा और सबसे कम यहां पिस अक्षरता दर्वाला राज्य की बात करें तो बियार में है 74.04 परसंटेज जो कि सबसे कम है इंडिया है तो जो आपके मलतुषियन थियोरी है एस एसोचिटेट टेंट वीच वीच ऊनदा फॉलोविंग तो यह समझाए जन संक्या से मलतूषिया का सिध्धन्त से समझाख सिध्धन्त से समंदित हैं मलतूषियन के जनко सिध्धन्त के अनुशार इनक्रिज्ज इन जियोमेट्रिक रेशियो और फूर्ड शप्लाई इंक्रिजेज इन अर्थमेटिक रेशियो है यह आपके बताता है मल्थूशियन का जनसंक्या शिधन्त और नेक्स्ट क्योसन है कि निम्नांकित मैंसे किसको विशो बैंक भी कहा जाता है तो IBRD अंतराष्टि पुन्दर नि विशो का संक्टन है जो कि आपके उत्पादन शंक का एक्जांपल है विशेश अहरन अधिकार किसने बनाए थे तो इस्पेशल ड्रोइंग राइट्स वर्क रिटेट बाई आई एम एफ यानि अंतराष्टि मुद्राकोश के द्वरा नेक्स्ट के उसने कौन सी संस्ता को विशो बैंक के सुलब करज विंडो शौप्ट लॉन विंडो और वर्ल्ड बैंक तो वो शंस्ता आपके आई डी ए को विशो बैंक के सौप्ट लॉन विंडो के नाम से जाना जाता है नेक्स्ट क्योशन है और कौन सा देश जी एड का सदिशिय नहीं है तो यहाँ पर रशिया नहीं है दोस्तो जी ट्वेंटी जो विशो के में सबसे बड़ी अर्थ व्यास्ता का एक शमू है जी ट्वेंटी जिसका परति निदित्व किसके दोरा किया जाता है तो इसका परति निदित्व किया जाता है वित मंत्रियों तथा कैंदरिये बैंक के गवर्नर द्वारा अगला है कि जो आपका HDI है यानि होमन इंडेक्स जोरी डवलप्मेंट इंडेक्स है यह किसके दोरा तयार किया जाता है तो इसे त्यार करता है शुक्त राष्टर वि से जानी जाती है विश्रो वैपार संग्ठन जो अब गयट के इस्तान पर है तो यह इसका मुख्याले कहां पर है तो विश्रो वैपार की जाती है इसके बाद रसिया इंडियाज टराइना और शायुट अपरिका और निम्नांकित में से जी एडबल टी गैट का सई विश्दित रूप कौन सा है तो जनरल एग्रिमेंट ओन ट्रेड एंड टेरिफे गैट का सई फुल फॉर्म और नेस्ट क्योंसन की बात करें तो वॉल इस्टिट में सायरों के मुल्य अत्यादिक गिर जाने से क्या प्रभाव पड़ता है वॉ प्रवर्तनसिद्ध किसने प्रतिपादित कया था दा इन्योवेशन थेयोरी और प्रोफिट्वास प्रोपोजट बाई सुंपीटर जो इन्योवेशन शेन ने कि छेतर में नोबल पुरुषकार जीता था तो अमर्तिय शेन ने आपके वेल फेर एकोनोमिक्स में नोबल पुरुषकार जीता था ग्रीन बैंकिंग का क्या आर्थ है तो पर्यावर्ण स्रक्षित पर्योजनाव का विद्पोशन करने वाले बैंक को ग्रीन बैंकिं है नेक्स्ट क्योशन ने एक बोक्स का नाम दिया गया है ग्लोबलाइजेस्टन डेमोक्रेटिजेस्टन एंड डिस्टिब्यूटिव जस्टिस हैस बीन ओथरट बाई तो इन पुस्त के लेकक हैं मुल चंद शर्मा है काफी इंपोर्टेंट क्योशन है यह मुल्ले की दस्ट ताइल उसके बाद इंजिनरिंग गुड्स होता है जो कि शब्सिका में इसके एकोरडिंग आपको अवरुही करम में बताना है यहां पर आपका सबसे ज़्यदा किसमें हो जाता है रत्न और आभुशन में अगला क्योशन है सामान ये किन स्वादी मोडल में साम्या वस्ता की विशिष्टा किसकी समानता दोरा बताई गई है तो यहां पर उपलब्द बच्चत और उपलब्द निवेश की समानता के दोरा बताई गई है और मुल्य की दस्टी से सकल विश्व वेपार में भारती शेयर कितना है दो परसंटेज से अधीक है और कौन बैलेंस सीट का एक गटक नहीं है तो यहां पर हो जाएगा कमपनी के उत्पादों को विक्री से प्राप्थ हुई आई ये आपका फेक्टर नहीं है अगला क्योशन है परधान मंत्री मुद्रा योजना के तैत कोशल केंदर का उद्गाटन के सहर में किया गया है तो नोईडा में किया गया है परधान मंत्री मुद्रा योजना के तैत कोशल केंदर का उद्गाटन नेश्ट क्योशन भारत के सबसे पुराने Credit Information Bureau का नाम क्या है तो इसका नाम है शिबिल जो कि भारत का सबसे पुराना Credit Information Bureau है नाम है शिबिल नेश्ट क्योशन क्योशन है कि नास्ट यहाँ पर आप देख सकते हो नेश्ट यहाँ अगला कि उसने निमलिक सरकार के विकास खर्चे में किसी गिंती नहीं की जाती है तो विकास के खर्चे में Defense Expenditure की गिंती नहीं की जाती है और ब्रिक्ष इन तो यहाँ पर पूछा गया है पांच पर्मुक उबरती राष्टिय अर्थ व्यास्ताओं के शंक के लिए शंक्सित रूप थे तो ब्रिक्ष की यहाँ पर फुल फॉर्म आपके ब्राजिल, रशिया, भारत, चाइना और एक और छोड़ दिया गया है रिक्तिस्तान जो की S के इस्तान पर वो आपका शाहूत है अफरीका हो जाएगा निमले कित मैसे सनैप डील के संस्तापक कौन है तो सनैप डील के संस्तापक है कुनाल बहाल है सनैप डील के संस्तापक काफ़ इंपोर्टेंट क्योसने एब आपके कुछ साइन्स के क्योशन हैं यहां पर जो प्रिज़ा एकज़ाम में पूछे गए है différentesOneS come ख़ online exams में सबसे पहले बात कर लेते हैं आपकी यहां पर कि साइंस की अभी एक क्योशन है कि आवाज की माप की मातरा क्या है तो आवाज की माप की मातरा आपकी decibel है और next क्योशन है कौन सा European यहां पर कुछ Island नहीं था अगला क्योशने की पार्शैक किसकी मापन इकाई है तो पार्शैक ये ये खगोली दूरी की मापक इकाई है काफ़ important क्योशने और धाउनी तरंगों से कौन सा सब्द जुडा हुआ नहीं है तो केंडेला शब्द हैं ये धाउनी तरंगों से जुडा हुआ का शब्द नहीं है कि जो आपकी जोती त्योरता है उसका है मात्रक नैस्ट किसने भूतिक मात्रा चुम्ब की प्रभाव की एकाई है तो वेबर हैं चुम्ब की प्रभाव की एकाई क्या है वेबर हो जाएगी भूतिक मात्रा जरक की इकाई है तो जरख है जो आपके इसकी इकाई है मेटर परती शेकेंड घन मेटर परती शेकेंड का क्यूब करना होगा यह आपर बहुतिक मात्रा प्रेख्ट तो जो आपका इंड़क्टेंस से उसकी यूनिट हो जाएगी हैंडरी काफी इंपोर्टेंट के उसने यह भी बहुतिक मात्रा चम्ब की परवा घनत्व जो मैगनेटिक फ्लक्ष डेंसिटी है उसकी यहां पे यूनिट हो जाएगी आपके ट्यस्टला तो ट्यस्टला किसकी इकाई है तो यह है चम्ब की छैथर ये यहां फिर आप बोल शकते हों चमब की परवा घनत्व अगरा के उस stress प्रतिबल है या फिर दाब है वो एक होता है तो इसकी月 कहीं आपके पासकल होती है जो प्रतिबल दाव होता है बराबर बलबटा छैतरपल भोतिक मात्रा धारीता के इकई क्या है धारीता जो आपके धारीता नहीं यानि कैपेसिटेंस यह इसकी फेराडे है और उश्मा सम्ता की एकाई की बात करें तो जूल पर कैल्विन है उश्मा सम्ता है इसकी एकाई हो जाएगी आपके जूल पर कैल्विन हीट कैपेसिटी और प्रतिबादा की एकाई की है इसकी इकाय के बेकिरल हो जाएगी विझुत परतिरोद की कि क्या है तो विझुत परतिरोद की काय है आपके ओम क्रेक्ट है next के उसने भूतिक मात्रा शमे की इकाय क्या है तो深की वैसे फॉरमुला आपको पता होगा जो आपका momentum होता है पी बराबर म वी होता है लेकिन यहाँ पे आपकी यूनिट निकल के आएगी किलोग्राम मेटर पर सेकेंड आप्शन में यदि यह नहीं हो तो आपके माली जी न्यूटन सेकेंड कैसे आया वो देखते हैं तो न्यूटन आपके बलकी कई है तो F आएगा देखियां पे P बराबर M V होता है और आपका F कैसे आएगा? F क्या होता? M A होता है तो माली जी A का उपर भी गुणा करू और नीचे भी गुणा करू फिर यहाँ पे आपको इस A को यहाँ पर गाइब करना है तो इसके लिए A होता क्या? वेग में परिवर्तन की दर V अपॉन आपके T उपर चला जाएगा V से भी कैंसल हो जाएगा M में आपका F बन जाएगा जिसकी यूनिट न्यूटन होती है और जो T रह जाएगा यहाँ पर जो सेकेंड होती इसकी यूनिट तो न्यूटन सेकेंड हो जाएगी और रेडियू गतिविदी की आपके बेकेरल हो चुकी है विदुत मातरा विदुत चालकता की इकाई क्या है तो आपके इलेक्टिकल कंडक्टेंस की यूनिट है सिमेंस है विदुत चालकता की यूनिट नैस्ट बात करें तो आपके जोती यहाँ पर पूछा गया है कि जोती है जो इसकी इकाई क्या है बहुतिक मातरा ज्योति की इकाई क्या है फिजिकल क्वान्टिटी इलूमिनेंस इसकी इकाई है आपके लक्ष आपक्षिक घरत्यों की इकाई कोई नहीं होती है जो आपके relative density है काफी बार competitive exam में पूछावा क्यों सने इसकी कोई भी unit नहीं होती है तो एक क्योसन है कि आपके एक नैनोमिटर है वन नैनोमिटर किसके एक्वल होता है तो यह होता है 10 to the power minus 9 के एक्वल होता है एक नैनोमिटर किसी पदार्थ के मातरा की मोलिक इकाई क्या होती है कोई भी पदार्थ है उसकी मातरा की यहां पे पूछी गई है कि मोलिक एकाई क्या होती तो मोल होती है पदार्थ के मात्रा की कितना पदार्थ है उस पदार्थ में मोल कितने है वो उसकी मोलिक यूनिट हो जाएगी next question है मोहोश scale used जो मोहोश पैमाना है उसका उप्यूक किसलिए कहां पर किया जाता है तो यह हो जाएगा खनीजों की कठोर्था को मापने के लिए जो मोहोश scale है उसका प्रियूक किया जाता है धावनी की तेउर्था की SI1 वोट परती वरग मिटर है धावनी तेउर्था की SI1 यूनिट क्या है वोट परती स्कौर मिटर कौनसी दूरी की एक एक नहीं है तो यह पे एक option था आपके भूतिक मातरा की एक पाश्कल तो जरत्तक अगुण की एक पाश्कल नहीं है नाइस्ट क्योंसने फिजिकल क्वांटिटीज विच है वो आपके एक तो मैगनिटूड यानि परिमान ओनली एंड नो डारेक्शन आर कॉल्ड इसकेलर क्वांटिटीज तो यहां पर बात हो रही है आपके अधिश की तो अधिश राष्य कौन सी होती है जिनका परिमान होता है लेकिन दिशा नहीं होती है वो अधिश होती है बाकि जिसमें परिमान और दिशा दोलन होती है वो आपके वेक्टर हो जाएगी कौन सी एक अधिश राष्य नहीं है तो कारे आपके एक अधिश राष्य है नेक्स्ट के उसने पिर्थ्वी की सतर्षे फायर कीएगे प्रेक्षेपे की गति के दोरान उसका कौन सा वेग का गटक है यहां पे इस्तिर रहता है तो वह वेग का आपका जो 36 गटक है वेग का वह यहां पे कॉस्टेंट रहेगा नेक्स्ट के उसने निम्नांकित में से कौन सी एक शदिश भोतिक राशी है तो आपका एंगूलर मॉमेंटम जो कौन यह शवेग है वह आपके शदिश है एक वस्तू को एक निचित उंचाई से मुक्त रूप से गराने पर वह एक सेकेंड में जमीन तक पहुंचती है तो जम निच गया है, टी की बात के रैंट तो आपको एक सेकेंड दे रहा है तो गति का पर्थम नियम कहता है यहां पर आपको फाइंड आट करना है वी तो यहां पे यह कितना दे रहा दोस्तों, यह आपको दे रहा है कुछ नहीं है जीरो है, प्ल conference AT, यह यहां पे आपका गुर 9.8 म्य पर 2 इसकी अंतिम वे हो जाएगा। अगला क्योंस ने प्रेक्ष्पे की प्त को अूछ का प्रेक्षेपे प्त यूप प्रोजेक्टाइस गॉलड यहां पे ट्रेजेक्टरी हो जाएगाँ प्रेक्षेपे प्तुमiste जब किसी कण को उद्रादर ऊपर की और फैका जाता है जब सब से उंचे बिंदों तक पहुंच जाता है तो उसका तुर्ण नीचे की और हो जाएगा हाइस्ट पॉइंट पर पहुंचने पर अंतिम वेग आपका शुन्य हो जाएगा और फिर उसका एसलरेशन है वो डाउन वाड हो जाएगा नीचे की तरफ हो आएगा एक प्रक्षेपे गती में 36 के साथ एक बड़ा कौन पैदा करता है तो यह हो जाएगा हाई ट्रेजेक्ट को छोड़ रहे हो इदियां पर एंगल बड़ा बंद्रा जितना ही उसके एकोर्डिंग वह उतना ही उचाई पर जाएगा उतना ही उचा उसका प्रक्षेपे पत बनेगा प्रक्षेपे गती जो इस परकार की गती होती है जहां पर एदिया आप किसी भी बोल से हिट करते हो चक्के वगेरा लगाते हो तो वहाँ पर गती आपके प्रक्षे पे गती होती है तो प्रक्षे पे गती में कुल उडान समय होता है तो अधिक्तम उचाई तक पहुशने के लिए लगने वाले शमेशे दोगुना होता है कुल उडान शमय नेक्स्ट के उसने यदि एक गेंद ऊपर फैकी जाती है तो निम्नांकित में से क्या परिवर्थित नहीं होगा उसका तुरन है वो आपका शैम रहेगा अगला के उसने एक कैनन बॉल इस फाइट दा मोशन ओफ दिस बॉल इस एन एक्जमपल ओफ एक टॉप का गोला दागा जाता है तो वो कौन सी गति का एक्जमपल है तो यह आपके प्रोजेक्टाइल है मोशन जो प्रक्षेपे गति है यह एक्जमपल है प्रक्षेपे गति क एक प्रक्षेपे गती में प्राप्त की गए 36 सीमा एक समान होती है चाहे वस्तु को थीटा और 90 डिगरी पर प्रक्षेपे किया जाए और नैश्ट के उसने किरिया की परते किरिया के उसके तुल्ले और एक विपरित परती किरिया होती है ये न्यूटन की गती का आपके तेर लुट जाती हैं उसमें उसका आंतिम वेग आपके वी ब्राबर शुन्ने हो जाएगा और निव्टन का पहला नियम आपके जिलतों का नियम है जो बताता है कि जब कोई वस्तो इस्तिर है तो इस्तिरावस्ता में रहना चाहती है या फिर गतिसी लावस्ता में है तो वह अपने गतिसी लावस्ता में बना रहना चाहती है जब तक आप उस पर कोई external बाहिये बल नहीं लगाए और अगला है कि why does a cannon recoil after firing? एक तो firing के बाद पीछे क्यों हरती है तो वहाँ पर आपका Newton के गतिक आप तीस्ता नियम रगता है जब आप बंदूक से fire करते हो गोली दागते हो तब बंदूक आपने पीछे कंदे की तरफ एक जटका देगी जो Newton की गति के थर्ड लोग पे बैसी से हैं जितनी किया आगे की तरफ जारी है गोली उसके according उतना ही force आपको पीछे की और लगेगा next के उसने किये गए कारी की दर तो rate of work done is called आपके power होती है शक्ती बराबर कारे करने की दर होती है गति जूर्जा किस पर निर्भर करती है तो गति जूर्जा आपके होती है काइनेटिक एंडर्जी बराबर हाप mv square यानि mass और आपके वेग पर दोनों factor पर आपके एक तो बहुत mass and velocity गति शिल्पेंड के वेग और भाग पर depend करती है शवेग में परिवर्तन की दर क्या कहलाती है तो शेबल कहेंगे force बराबर होता है आपके शवेग में परिवर्तन की दर और next question है किसी body के वहार को इस सूतर द्वरा बताया जा सकता है तो body का वहार आपका weight of anybody बराबर हो जा बहा जाता है frictional force होता है वो आपका घर्षन बल होता है हम बिना फिशले पिरत्वी पर चलने में शक्षम है क्योंकि इसका कार्ण है frictional force आपकी घर्षन बल के कार्ण ही हम चल पाते हैं वस्तू का धरिमान होता है यह आपके सब जगह एक श्रमान रहता है जो mass of any object remains same everywhere okay next question है next question इस्तिर गती से गोलाकार मार्ग पर घूमने वाले जो बोडी में होता है वो आपका इस्तिर त्वर्ण होता है यदि कोई वस्तू एक वरती गती में एक समान वेग से चल रही है तो इसका वेग एक समान होगा its velocity is uniform next question है कि अब केंदरी बल द्वारा सुन्य कारे किया जा ये मारग में चल रही है तो उसकी और गती क्या होगी यदि वह एक सेकेंड में एक चक्र पूरा करती है तो उसकी और गती दोस्तो जीरो होगी अगला question सरल आवरत गती करने वाले किशी कान की स्थती जूर्जा क्या होगी जांके इस्तिरांग के x विस्तापन है तो आपके स्थती जूर्जा हो जाएगी हाप के x square नैश्ट क्योसने अभी केंद्री त्वर्ण और इस पर श्रेखा त्वर्ण के बीच में जो कौन होता है वो कितने अंसका होता है तो 90 डिगिल का ये कौन होता है अगला क्योसने पृत्वी केंदर से 2R की उंचाई पर इस्तित वेक वस्तों की जोड़ी पर any pair of bodies है वहाँ पर आपका गुर्त्वाकर्षन का नियम लागू हो जाएगा किसी वस्तों का अधिक्तम भार के सिस्तिती में होगा तो पिर्थ्यू के धुरों पर कोई भी वस्तो है उसका भार maximum होगा बाकि center of earth में भार सुनने होता है न्यूटन के गुर्त्वाकर्षन के नियम के अनुशार दो वस्तों के बीच का बल आपके उनकी दर्यमान के गुणज के शमानुपाती होता है और बीच की दोरी के वरग के वित कर्मानुपाती होता है क्या होगा ये दिवस्तों के उंचाई से नीचे ग्रह जाया और वहाँ हवा का प् यहाँ प्रत्व की तर्जेया कम हो जाती है और उसका दर्यमान इष्थि रहता है तो गुर्तवकुंस्ट के कारन त्वरण का मान अधीं और वी कामद्स दो जायेगा नेश्ट कीस्ट से पहले आपको गुर्तक स्टिरांрос हैं सारोभोमिक गुर्ट्वाकर्षन इस्तिरांग कैपिटल जी इसका मुलिक इसने निर्धारित किया था तो लॉर्ड केवंडिस ने इसकी वैल्यू दी थी अगला क्यूसने गुर्ट्वाकर्षन के कारण त्वर्ण कम हो जाता है तो यहां पर ग्रह की शतर से उंचाई में वर्दी या गहराई में वर्दी आप डेप्ट में जाएंगी या फिर आप हाइट में जाएंगी तो दोनों इस्तितियों में आपका जो जी है गुर्ट्वाकर्षन के संद्रम में कैपिटल जी को क्या हाक आ जाता है तो यह आपके ग्रेविटेशनल कॉंस्टेंट है और पिर्थ्वी के केंदर में गुर्ट्वाकर्षन के कान्ट्वाकर्षन का मान आपके सुनने होता है सेंटर ओप अर्थ में नेक्स्ट को सने आपके सामने पिर्थ्वी के सतर से 2R की दूरी पर गुर्ट्वाकर्षन जी के कान्ट्वा उनका मान वहाँ पे G by 9 होता है जहाँ पर R उसकी रेडियस है और next question है कि आपका चरम वेग है वो इस्तिर होता है जो ट्रमिनल वेलोसिटी है वो आपे सापके constant रहेगी अधीक उंचाई पर उड़ने वाले होईजास से जो आपका fountain पहन है वो लीक हो जाता है क्योंकि पहन के बार आपके कम वायू मंडल दबाव के काण ऐसा होता है जब अंत्रिक्ष यान से प्रत्वी का प्रिक्रमण किया जाता है तो भार हिंता क्यों मैसूस की जाती है क्योंकि वहाँ पे जीरो ग्रेविटी होती है पानी का कौतना उंचाई पर कम क्यों हो जाता है कम वायू जड़तों क्या है तो वर्तमान इस्तिती में होने वाले परिवर्थन का पृतिरोद करना ही जड़तों है अगला क्योंसने गुरुनन करने वाले वस्तू पर लगाये गई एक बड़े बल का परिनाम बड़े बल आगुरुन में होता है नेस्ट के उसने आगुरून भोजा जो आपके moment आम है वो बल के अनुप्रियू के बिंदू और rotation की दुरू के बीच की दूरी को कहा जाता है बलागुरून की दिशा क्या होती है तो प्रियूक्त बल की दिशा के लंबवत होती है आपके बलागुरून की दिशा नेस्ट के उसने यदि कोई वस्तू विच्छुद रूपशे गूमने वाली गती में चलती है तो उसका प्रतेग गटक कंड एक वरत में चलता है जिसका कैंदर एक रेखा पर इस्तित होता है जिसे कहते हैं तो उसे गुरूनन की दूरी कहते हैं दोस्तों और बलागुन की SI unit होती है, आपके Newton meter काफी important question है, एक घुर्णनद वस्तू पर तो यहाँ पर हो जाएगा आपके कौन ये वेग हर बिंदू पर एक शमान रहता है, यदि पिर्ष्ट्व के घुर्णनद की गती बढ़ जाती है, तो आपके सरीर का वजन है, वो घट जाएगा जब net talk शोन्य है तब आपका कौन ये वेग इस्तिर हो जाएगा, घुर्णनद गती के दो परकार होते हैं, एक तो आपके spin होती हैं, दूसरे आपके orbital होती हैं, दो परकार की घुर्णनद गती होती हैं, यदि गती में रहते हुए घुर्णनद की धुरी किसी वस्तू में स होकर गुजरती हैं, तो उस गती को कहा जाता है spin motion, और अगला कि उसने कमानी तुला के सिधान पर काम करती हैं, तो कमानी तुला आपके होक के नियम पर कारे करती हैं, जलत्व आगुन, टौक और कौनी तौन के भी इच सही सम्मंद कौन सा हैं, तो कौनी तौन आपके बरा जलत्व आगुन की किसी वस्तों में उत्पन हुआ विकरती उस पर लागू कि एगे दबाव के सीधे समानुपाती होता है यह आपके होक का नियम है और किसी आदर्श दरव की श्यानता कितनी होती है तो वेलुस आपकी विसको सीटी ओफ एन आईडियल फ्लूड आपके जो स शुनने होगी और यदि बंद पत्त जो आपका पातर है तो बंद पातर में कुछ गैस निकाल कर दाब कम कर दिया जाए तो गैस अनों के मध्य मुक्त पत्त क्या होगा तो वह आपके इंक्रीज हो जाएगा अनों के मध्य मुक्त पत्त है जो आपका फिरी पत्त है मीन फिर पर प्रेशर अगर आकर्षन शक्ति ना हो तो निमले कितमे से कौन सा तरल पदार्थ के लिए लागू नहीं होगा तो अपवार्ड थ्रश्ट है वो आपके तरल पदार्थों के लिए लागू नहीं होगा नाइक्स्ट क्योसन है जब बरब पानी के उपर तेरती है तो इसका कितना हिश्टा पानी के बाहर रहता है तो उसका 1 बाई 10 हिश्टा है यदि टोटल बरब के 10 हिश्टे है तो बरब पानी में तेर रही तो 10 में से 1 हिश्टा उसका पानी के बाहर रहेगा यहीं 0.1 आप कह स सकते हो निमलिक्त मेंसे कौन सा सबसे अच्छा अधीशोशक है तो वह हो जाएगा आपके एक्टिवेटेड कोकोनेट चारकोल है सबसे अच्छा आपका एड्सॉर्बेंट है और श्यानता के बारे में निमलिक्त मेंसे अर्शत्ति हैं तो दबाव में वर्दी के साथ द्रव भी चैंजेज नहीं होगा उस बर्तन में कांच की एक पलेट पर पाने की बूंद फैल कर एक पतली प्रत बन जाती है जबकि पारे की बूंद गोलाकार बनी रहती है क्योंकि दोस्तों कांच के साथ पारे की सम्मंदता इसकी अनुशक्ति से अधीक होती है नेक्स्ट अतना अंग पानी से कम होता है मर्दा दोरा जल के आउसोशन से सम्मंदित सिद्धान्त है यह आपका केसी कात्व है कैपिलरी एक्षन है मर्दा दोरा जल के आउसोशन से सम्मंदित सिद्धान्त है केसी कात्व और नैस्ट क्योंसे पानी का घनत्व कौन से तापमान पर अ तो अधीक होता है बुरादे से ढकी होई बरफ जल्दी से क्यों नहीं पिगल थी क्योंकि बुरादा उश्मा का कूझ चलक है उश्मा के आधान परदान करने में वो एक परतिरोध की तरह काम करेगा नेक्स्ट के उसने परवतिय छेत्रों में जल्द का कौतनांग किया होगा तो जितना समुदर तर्ट पर है उससे कम होगा परवतिय छेत्रों पर जल्द का कौतनांग next question है एक ताजे अंडे को नमक के पानी में डालने पर क्या होगा तो वो उस पर तेरेगा ताजे अंडा और super cooling का विप्रा है तरल के किस बिंदू पर सीतलता से हैं तो below freezing point है आपका हिमांग के नीचे हो जाएगा ये और तरल पदार्थ के कवतनांग पर तापमान नीत रहेगा at boiling point of liquids its temperature remains constant next question है परमशुन्य ताप वह इस्तती हैं जिस पर आपके गैसों में आणवी गती गटने लगती है अगला question है कि उश्मा गतीकी के पर्थम नियम के according आंत्रिक उर्जा अवस्ता का एक कारे हैं और आंत्रिक उर्जा में हुई वर्दी प्रणाली को आपूर्ती की गई उश्मा और प्रणाली दोरा किये गए कारे के योग के बराबर है और अगला question है कि आपका 0 degree centigrade है कितने Kelvin के एकवल हो जाएगा 0 degree आपका Kelvin है सोरी ये कितने centigrade के एकवल हो जाएगा तो माइनिस करना पड़ेगा आपको 273 ये आपका centigrade निकल के आएगा Kelvin से अगला question है परम सुन्य को किस परकार परिभाशित किया जाता है तो the temperature at which all molecular motion चीज यानि वह ताप्मान जिसमें सभी आणवी गतियां बंध हो जाती है वो आपका परम सुन्य होगा किस परकार के आणवी गति का आंत्री कूर्जा में कोई योगदान नहीं है तो यहाँ पर option में नहीं था इन में से कोई नहीं सुर्यास्त के बाद भी पृत्वी की सत्य के निकल निकट वायू किस कान उश्मा प्राप करती है तो यहाँ पर आपके हो जाएगा इस्थलिये विक्रिन के कान उश्मा प्राप करती हैं सूर्यास्त के बाद भी पृत्विकी सत्य है वो इस्थलिये विक्रिन के कान उश्मा प्राप करती है ज़र बरब बनती हैं तो जल की एंट्रोपी घट जाती है जल की जो entropy है वो आपके घट जाएगी उसकी entropy का मतलब अव्यवस्तता बरब पेगले की तो जल के अनुपास में आ जाएगी और उतनी वापे entropy जल के बिंदूओं के अनुओं की वापे अव्यवस्तता नहीं रहेगी अगला क्योंसने की किसी पदार्त में ताप परिवर्तन के दोरां संभावित उश्मा उर्जा किस रूप में संग्रहित रहती है तो ये आपके kinetic energy के रूप में संग्रहित रहती है नैस्टेक कौन सी एक उश्मा ग्रही अभिक्रिया है तो पशीना निकलना एक उश्मा ग्रही अभिक्रिया है जब तरल और उनके आसपास के बीच का तापमान अंतर दुगुना हो जाता है तो उश्मा की हानी की दर कितनी हो जाएगी तो ये भी आपके दुगुनी हो जाएगी उश्मा गतिकी की उस प्रक्रिया को क्या का जाता है जिसके दोरान इस प्रक्रिया के तहएत आने वाले समर्थ तंत्र का आयतन इस्तिर रहता है तो ये आपके सम आयतनिक प्रक्रिया कहलाएगी नेश्ट है कि आपके cryogenics H.J. branch of physics that's deal with जो आपके cryogenics branch है physics की वो सम्मंद किस से उसका तो very low temperature अत्यनत नीचे तापमान से भोतिकी की एक शाका है cryogenics उसका सम्मंद है दरपन कारों की headlight में परियोग किया जाता है तो आउतल कौन के वो mirror का परियोग किया जाता है दरपन कारों की headlight के अंदर नैश्ट क्योसने की परकास की दिशा में होने वाले परिवर्तन की घटना जब वो एक माध्यम से अन्य माध्यम में होकर गुजरती है क्या कहलाती है तो वो आपका अपवर्तन है तो उसमें कोई भी प्रकाशी केरण एक माध्यम से अन्य माध्यम में जाएगी तो वो अपने पत से विजलित हो जाएगी प्रकास में सबसे तेज गती से यात्रा करता है तो प्रकास से वो सबसे तेज गती से वैक्यूम में यात्रा करता है बिजली के बलब का फिलामेंट किस से मिलकर बना होता है तो यह आपके टंगस्टन का बना होता है परकास का अलग-अलग रंगों में होने वाले बंटवारे को कहा जाता है डिस्प्रेशन अगला क्योषन है कि तो पॉर क्या होता पर यह आपकी फोकस दूरी के विट्करमान उपाती होती है लेंस की सक्ति मातरक डायोप्टर होता है तो यहाँ प्रक्योषन में दे रखा है आपके परतीबिम दूरी दे रखी है 20 cm और विम दूरी दे रखी है 25 cm तो सबसे पहले आपको formula पता होना चाहिए कि focus दूरी विम दूरी और परतिविम दूरी की मद्दे क्या relation है तो lens में हो जाएगा 1 by f बराबर 1 upon v minus 1 upon u होता है यहाँ यहाँ पर दरपन होता है तो plus करना आपको अब यहाँ पर देख लेते हैं कौन सी value दे रखी है वी की बात करें तो यह परतिविम दूरी होती है जो कि इसमें 20 cm दे रखा है और चिने परिपार्टी की बात करें यहाँ परतिविम दूरी जो उत्तर lens है उसमें आपके positive में बनेगा परतिविम इस देखा से आ रही है परकास किरन तो सैम देखा में जो भी आपकी value होगी वो positive ली जाती है तो V बराबर 20 cm यह positive हो जाएगा U की बात करें तो यह परतिविम दूरी होती है जो कि आपके विपरी देखा में होगी जिस देखा से परकास किरना रही है तो यह सभी आपके परकासी के अंदर से लिजा रही है दूरिया तो इस देखा में आपके minus लेना पड़ेगा U बराबर minus 25 cm आपके हो जाएगा तो यहां से आपको value put करनी है एक बटा 20 और minus और minus यहां पर प्लस हो गए एक बटा 25 तो एक बटा 20 और एक बटा 25 की जो आपके यहां पर मान निकल के आएगा वो हो जाएगा 9 बटा 100 हो जाएगा तो 1 by F बराबर आपका निकल के आगया है यहां पर 1 by F बराबर 9 बटा 100 लेकिन यहां पर एक विशेश बात का ध्यान में रखना है कि आपका answer आ रहा है no diopter यहीं आपके विकल्प में दे रखा था diopter diopter के ऐसा आपके ऐसा unit है और यहां पर centimeter की कौन सी unit है यह तो आपके ऐसा unit नहीं है तो आपके ऐसा unit क्या होती है दूरी की वो meter होती है सबसे पहले इसको meter में connect करना पड़ेगा जो भी आपके focus दूरी आई है तो 9 बटा 100 है यह आपके क्या centimeter है meter में बदलने के लिए क्या करते हैं यहां पर एप आप निकाल सकते हो one second एप बराबर आपके है 100 by no centimeter है इसको meter में बदलने के लिए 1 बटा 100 करेंगे तो 100 से 100 cancel F बराबर आपका एक बटा No आगया तो चली यहां पर F बराबर एक बटा No आगया लेकिन आपको पूच्च है की सकती क्या होगी तो P बराबर क्या होता 1 by F होता है तो F को 1 by F करेंगे तो आपका Ultra हो जाएक 해서 no difference यहां पी बराबर 1 बटा 10 जाता है तो दोस्तों यहाँ पर आपके टोटल 3600 क्योशन थे इस पीडियो फाइल में जहाँ पर 1600 क्योशन कंप्लीट हो चुके हैं पीछे आपके 2000 क्योशन बच चुके हैं तो उनको मैं कोशिज करूँगा एक जल्दी आपको दो तीन दिनों में एक नेक्स्ट वीडियो मि मिल सकें बाकि यह पूरी पीडियो फाइल आप 3600 क्योशन की डाउनलोड अभी कर सकते हो डैस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी आपको लिंक मिल जाएगी इसके अलावा ग्रूब डी की आर्प्यप की सारी पीडियो फाइल आपके लिए बहुत ही इंपोर्टेंट शाबित ह और नीचे कमेंट करके आप बता सकते हो और डैस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरी जीमेल आईडी है वहां से आप डाय्रेक्टली कॉंटेक्ट कर सकते हो तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत भहुत धन्यवाद मिलते हैं ऐसे ही किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ तब